चैप्टर शिक्स जिसका नाम है ट्राइंगल ए अन जी अल ई इसे बोलते हैं तिर्भूज देखो तिर्भूज होता क्या है जी हनमान परसाद अगरहरी जी गुड मानिंग बच्चा अंकिता सिंग गुड मानिंग प्रियंका मिस्रा जी गुड मानिंग अब बात आती है कि तिर्भूज किसे कहते हैं तिर्भूज किसे कहते हैं देखिए आपने अक्सर देखा होगा ऐसे कोई एक आकरती देखे हो जिसको तिर्भूज कहते हैं इसकी definition क्या होती परिभास होती आप ध्यान से सुन लो तीन भूजाओं से गिरी वी और बंद आकरती तिरभूज कालाती है जैसे इसमें P Q 1 भूजा है, Q R 2 भूजा है और P R 3 भूजा है समझ गये न तिरभूज किकसे कहते हैं बच्चा तीन बुजाओं से गिरी हुई बंद आकृति तिर्भूज कहलाती है इसके बाद इसमें हम लोग दो चीज पढ़ते हैं एक पढ़ते हैं सरवांगसम तिर्भूज और इसमें एक चीज और पढ़ते हैं जिसे बोलते हैं समरूप तिर्भूज तो देखो ये कौन सी मुसीबत है भाईया सरवांगसम और समरूप एक नया नाम है ध्यान दो पहले जैसे मैंने कहा कि तिर्भूज किसे कहते हैं तीन बुजाओं से गिरी हुई बंद आकृति तिर्भूज कहलाती है सरवांगसम समरूप बहुत ही प्रेक्टिकली मैं आपको दिखाऊंगा बिल्कुल आप टेंसन मत लेना जैसे अगर मैंने दो तिर्भूज बनाया ए बी सी और बच्चा मैं एक तिर्भूज और यहां पर अगर बना दूं आप जरा गौर्द करना हां यहां पर बना दूं देखो ध्यान दो इभी सी ने टो यहदी किई यदी हैँ एबी भूजा फीक्रावर के बराबर हसे क्या है एबी पिक्रावर है क्यूर मुजा आसी के बराबर और है देखते जाओ है कि ठीक है अरेसे भी구요 प्र वहीं बात हुई यह इसको प्यार लिखना था थोड़ा से हां पर मिस्टेख है आप इसे सही करो पहले AC बराबर PR ठीक है मतलब ये भूजा AC वाली इसके बराबर है देखो तब ये दोनों तिरभूज क्या होंगे सरवांग सम होंगे मतलब आपने क्या समझा कि जब तो कोई दो तिरभूज जिनकी आकरती और आकार आपस में बराबर हो shape and size दोनों इक्वल हो वो kangurians कहलाते है सरवांग सम कहलाते है ठीक है इन्हें क्या बोलते हैं इन्हें क्या बोलते हैं R-U-E-N-C-E इन्हें क्या बोलते हैं symmetry बोलते है symmetry ऐसे होती spelling आप देख ले न spelling मुझे कुछ गड़बड लग रही है क्योंकि मैं हिंदी में ही पढ़ाता हूं अकसर इंगलिस में नहीं लेकिन आपको बता देता हूं क्योंकि आप लोगों को समझ में जाता आता है symmetry ठीक है ओके तो यह क्या हो गया symmetry and congruence सब इस्कूल जा रहे हैं बता है दो फार दो बज़े भी class चलेगी आप बता है तो यह सम रूप और सरबांग समझो अच्छे से जिनको जाना है ठीक है जाओ आप लोग जब स्कूल से आओगे तब भी पढ़ सकते हो चैनल सब्सक्राइब करके रखो बेल आइकन आन करके रखना घंटी की बटन दबा के जरूर याद रखना आपको नोटिफिकेशन जाएगा यूटूब से जब आना नोटिफिकेशन में जाके खोच के देख लेना कलास को कलास तो रहेगी न चलो तो अब हम एक-एक आपको डिफाइन करेंगे जी बिल्कुल आनू पियादो जी आपका कमेंटार आ रहा है कोई बात नहीं सीवानी परजापती आ रहा समझ में न चलो ठीक है अब देखो द्यान दो हम बात करते हैं सरबांगसम की प्रेक्टिकली मैंने फिकर तो बना दिया अब बच्चा प्रेटिक हो जा यह दोनों क्या एक तिरभूज हैं सरबांगसम का मतलब यह होता है जब इनको एक दूसरे के ऊपर चढ़ाया जाया ऐसे तो यह एक दूसरे को पूरा-पूरा धंक लें हलका भी दिखाई ना पड़े दूसरा देखो अभी दिख रहा है ना इसको बराबर करेंगे अभी भी हलका दिख रहा है ना यह अब नहीं दिख रहा है ना मतलब यह एक दूसरे को पूरा-पूरा धंक ले रहे हैं प्राफ़र कहीं दिख रहा है दूसरा वाइट वाला दिख रहा है नहीं ना यह देखो मैंने मोड़ा नहीं इसको ऐसे फेलाया यह दोनों बराबर ह तो देखोगे तो बलेक नहीं दिखे गा इधर से देखोगे तो गैल नहीं दिखेगा इस तरह की जो ट्राइंगल होते हैं या फिर कोई भी आकृति वस्तु जो इस तरह की होती कि उनको एक दूसरे के उपर रखने से एक दूसरे को पूरा पूरा कवर कर लें वह कंगुरेस कहलाते हैं शेक हतिक जी आरा समझ में ना यह कंगुरेस्ट है हाँ बाकि अगर हम समरूप की बात करें तो बेटा देखो समरूप का मतलब होता है इनके रूप एक समान हो बस क्या हो इनके रूप एक समान हो जैसे देखो पहले प्रेटिकली देख लो इनके रूप एक समान है दोनों गोरे-गोरे हैं काला कोई नहीं है दोनों तिरभूच कि आकार के हैं लेकिन यह चुटा है बेचारा यह बड़ा है यह क्या है सम रूप है इनके रूप एक समान है लेकिन सरवंग सम नहीं है क्योंकि इनके अंग छोटे बड़े हैं ठीक है जैसे एक और भी आपको किताबी बात सा पढ़ा दूँ इधर साइड में देखो ध्यान से कोशिस करो समझने की भाई साहब चलो जैसे दो सरकल आपने बना लिया या दो बृत बना बना जैसे बोलते हैं कु यह नहीं जरूरी कि आप वही बनाओ क्या बोलते हैं जो तिर्भूजी है हम आपको सर्भांग सम पढ़ा रहे हैं ना कि सर्भांग सम तिर्भूज सर्भांग सम सब कुछ पढ़ लो जो भी चीजे होती जैसे देखो यह सरकल है और एक यह भी सरकल है यह दोनों बृत एक जैसे हैं तो यह समेट्री है कि आदि में आप हिंदी समरीव है क्योंकि दोनों पर एक आयसे तिर्भूज बना दूं और मैं आप से पूँछूं कि भाया क्या ये बृत और ये तिर्भूज दोनों समरूफ है बोलो ये दोनों समरूफ है कुझ भिहारी आदो जी आरा समझ में तो ये दोनों समरूफ नहीं है क्या ये ये दोनों समरूफ कता ही नहीं है मतल बात समझ में आई ना तो यह सरबांगसम और समरूप था अब कान बनाने के लिए हमें बहुत सारी सिश्टम की विवस्था करने पड़ती है ना उसी तरह से हमें क्या करना होता है क्लास कोई भी चैप्टर सुरू करने के पहले उनके जो कंसेप्ट होते हैं हमें उनको सीखना होता है क्योंकि बिना कांसेप्ट के भईया सवाल नहीं आएगा ना उसी तरह जैसे अगर आपको घर बनाना है तो इंटा सेमेंड मोरंग लोहा लखड रखोगे तभी बनेगा ना तो हम क्या करेंगे तिरभूज तो पढ़ना है उससे जुड़े हुए सवाल करने हैं लेक कोईश्चा नेक नहीं कर पाओगे यह सारी चीज अगर आप नहीं जानों भे समझ में आ रहा ना सोफिया सायद जी है आज हम सभी पढ़ेंगे जो एकदम पूरा कांसेप्ट वाला चीज पढ़ेंगे आप लोग मुझे यह बताओ आप लोग मुझे यह बताओ क्या आप इसमें से यह सारी चीज जानते हो की नहीं जो जो आपके काम की है मैं उनको बताओगा जैसे संगत कोड संगत कोड सुने हो एक आंतर कोड यह चीजें आपको आनी चाहिए ठीक ना बिल्कुल आनी चाहिए यह चोटे चोटे बाते हैं अंतर कोड वाह कोड यह कांसेप्ट मैं आपको पढ़ा के उसके बाद फिर मैं आपको आगे की चीजें बताओगा ठीक है चले आगे चले चलो यह हो गया अंतर एक अंतर और इसमें बहुत सारी चीजें हैं जो आप पढ़ोगे जैसे तिर्बूज के तीनों कोड़ों का योगफल तो सभी जानते हैं बहुत चोटा सा यह इसको इंगलीज में क्या बोलते हैं आप लोग बताओ और जिनको इसमें से जिसके बारे में भी पता है फटा फट सब के बारे में बता दो सभी का डेफिनिशन बताओ आप लोग चलो फटा फट जल्दी करिए आप लोग जल्दी से बताईए उसके बाद फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं ठीक है यह सारी चीजें कलास सेबंथ में तुम लोगों ने देखा होगा अगर पढ़ा है तो भाई है ना चलिए आगे बढ़ें सर्बांग समता की सर्थे तो मैंने पढ़ा दिया था आप लोगों ने पढ़ लिया था इसमें तो कुछ बढ़ा था नहीं और इसमें क्या-क्या पढ़ना था बाई कुछ चीजें मैंने यहां पर आपके लिए रखा था लेकिन आप लोगों ने सायद इसके पहले वाली कलास देखा ही नहीं था कि करस्पॉन्डिंग को संगत कौन बोलते हैं दिपांसु की बिल्कुल अल्टरनेट मतलब एक अंतर होता इसको इन्टीर DR इसको एक्स्टीर यरे इंगल बोलते है तो मुझे ये बता आओ इसंहे ये पता मुझे चलो वह इसमें ये बताव भाई साहब इसका मानलो नाम है बीता, BTA लेकिन तुम लोग टाइप नहीं कर पाऊगे बीता नहीं टाइप कर पाऊगे, ना मानलो इसका कौन का नाम C है और ये कौन क्या है, A है, और ये P है, ये Q है, ये R है, ये Yes है मुझे इसमें से आप लोग एक काम करो जल्दी से सभी इसमें अंता और वाह कौन बताओ बहुत ही आसान है आज सिर्फ कांसेप्ट का लाइश्ट दिन है कल से कुश्चन होंगे याद रखना कल से कुश्चन होंगे और ये कलास सुबा चल जाती है आठ बजे से आप इसे बाद में चाहे जब देखो चैनल सब्सक् जी राधे राधे अकिल अलीजी बिल्कुल मैं आपका कमेंट देख रहा हूं चलो सभी बच्चे बताओ फटाफट बताओ पूरी बात जल्दी लिखो फटाफट और जल्दी से देखो इसके पहले आप लोगों ने बहुत कुछ पढ़ा था मैं वही सोच रहा हूं कि आपको एक बार फिर से दिखा दूँ क्योंकि कलास सेबंथ में आपने वह चीजें पढ़ा था और वह चीजें आप लोगों के नहां पर भी आनी चाहिए तो इसलिए मैं वही चीजें आपको दिखाने की कोर्सिस करूंगा ठीक है चलो फिर तो हां जो चीजें हैं आपके लिए सीखने वाली वो मैं एक बार फिर से रिवाइज कर रहा हूं ऐसे कहीं पाओगे नहीं दुबारा क्योंकि क्लास में लोग चोटी चोटी बाते लोग नहीं करवाते हैं और यह चोटी बाते नहीं सीखो गए तो बड़ी बाते कुछ नहीं आएंगी बच्चा ठीक है इसको बोलते हैं करस्वांडिंग अल्टरनेट इक्स्टीरियर ओ इसको इंटीर इसको एक्स्टीरियर देखो यह है वाइकोंड क जैसे जो पूरी आकृती है देखो यहां से यहां तक jeste पड़ा देया गया है तब ऐसा जो कॉन बनता है वह कला नाता है ठीक जैसे एक वायकॉन और भी होग़ता है अग उम्हार झाल है को तिर बने होगे है हैं सोचो कितने हो सकते हैं वैंक्ष एक यह हो गया है हैं बच्चा अगर तुम चाहो तो इसको भी आगे बढ़ा सकते हो इसको भी बढ़ा सकते हो तो कितने होंगे देखो किते हो जाएंगे बहुत सारे हो जाएंगे यार इसमें तो फिर है ना गिन लो जोड लो फिर बताओ मुझे ठीक है आगे चले हाँ चलिए ओके गुड छे हो जाएंगे छे अब इसमें अंदर वाला मत लेना कि यह यह बाइकोन है यह नहीं होगा छे होगा ओनली एक यह यह भुजा आगे बढ़ाने पे यह बस दो इधर वाला मत लेना क्योंकि यह जो है बाइकोन नहीं है यह कुछ नहीं है क्योंकि यह उल्टा बन रहा है यह है यह है ठीक है कितने बाइकोन होंगे छे बिल्कुल बहुत अच्छे नूटन, नूटन या दो, वहीं नूटन फिर से आगे का तो ये बाएकोण हो गए, अन्ता कोण की बात करें, तो जिते भी कोण इसके अंदर में बने हो अन्ता कोण है जैसा यह कोण जो ए यह आनता कोन है अगर कोण यहां पर दिक दों तो यह भी अनता है यहां पर दी लिख दिया देवी क्या है अनता कोन है यह सभी अनता कोन है इसके बाद बच्चों एक आता है Kampli किमेंट्री एंगल देखो जो इंपॉर्टेंट कांसेप्ट है मैं सिर्फ उतना ही बता रहा हूं अर्चना खनवार जी गुड मॉनिंग सोफिय सायद गुड मॉनिंग सभी को गुड मॉनिंग इसके बाद क्या बच्चा लिखो आप लोग पूर कोड यह सारी चीजिए अगर ट्रेंगल और भी कुछ कंसेप्ट कर मैंने सिखाये थे लाइब होती है लेकिन पीवीर स्टेडी चैनल नंबर तीन पर होती है जिसकी लिंक आप देखो डिस्क्रेप्शन में हो जाएगा या फिर अभी मैंने नाम लिखा था देखा होगा चलो अगला है पूरा कोड पूर जल्दी से लिखो स्पेलिंग क्या होगी कंपली में टृड एंटे इस लिखते है न सहीं है न आ है ये कंपली में ट्रेंगल अप लोगों को पता है क्या है कंपली मेंट्री अंगल गौरोच अंडेल जी गुड मॉनिंग अच्छा गुड मॉनिंग चलो देखो कम्प्लिमेंटरी एंगल क्या है वाट इज कम्प्लिमेंटरी एंगल पूरा कोण क्या है देखो जैसे मैंने अगर कहा कि एक कोण का मान किता है पचास डिगरी है कि यह किसी एक कोण के लिए ही होता है वैसे अपने में पूरा कॉन नहीं होता कुछ की हां एंग दो पूरा कोंड कि करcemake 80 का होता है उद्शा नहीं उगिए बेंसले लुड़ है अगर मैं बोलूं कि पूरक इसका पूरक क्या होगा मतलब यह अधूरा है यह पूरक कभ होगा तो इसमें क्या करते हैं मानलो कि हम ए जोड़ दें तो यह पूरक हो जाएगा पूरक कमा नब्बे होता है यह बात हाँ याद रखना चाहिसा हम कौन बोलो या फिर पूरक कौन भी कह सकते हैं तो यहां से अगर मैं बोलूं कि पचास हंस का पूरक क्या होगा बच्चा तो नब्बे माइनस पचास करोगे तो आपको मिलेगा कौन चालिस हंस यानि पचास डिCKरी का जो पूरक है कितना है 40 डिगरी कोल मिला कि यह जान लो कि पूरा कोण वो होता है जैसे किसी भी कोण में चाहे कोई भी परकार का एंगल हो उसमें हम क्या करें कितना जोड़ दें कि 90 हो जाए यहीं तुम लोग को देखना है जैसे मैं दूसरा एक्जमपल अगर दूँ ध्यान दो जैसे मैंने कहा कि 30 डिगरी का पूरा कोण क्या होगा चलो सभी बच्चे बताएंगे बीके यादव जी गुड मॉनिंग अंकित अक्की जी बहुत-बहुत धन्यवाद सर आपको भी और आनुज परताब सिंग जी बिलकुल मैं आपका कमेंट देख रहा हूँ मिश्टर कल्लू मामा है आप चालो अच्छी बात है बताएं एक सवाल मैंने पूछा जिसका जबाब देखो सबसे पहले कौन दिया है बहुत अच्छे बाईया सोफिय सयद अंकित जी ने भी बता दिया दूसरे नंबर पर बिक्की मलहोतरा आमिर खान देशी पहलवानी कन अच्छी नाया राम बिक्की कुमार एक स्टूडेंट सिर्फ एक ही बार कमेंट करेंगे यह नहीं कि तुम डंडा कर दो एकदम से हां मैंने क्वेश्चन पूछा आप एक बार बता दो बस हो गया इसका यह मतला थोड़ी कि तुमी आठ बार करो आठ बार करो तो फिर बला हो जाएगा यक्स बराबर निकालोगे 90-30 बराबर 60 60 हंस आएगा कितना आएगा 60 डिग्री यह था पूर अकॉर्ड मैं एक बार फिर से याद दिला दूँ हम पढ़ रहे हैं कच्छा 10 की एंसी आर्टी गड़े चैटर 6 लेकिन अभी हम चैटर सुरू करने के पहले उसकी त पहले से तभी आप पढ़ पाओगे तो आपको चैटर के कुष्ट्यन नहीं समझ में आएंगे इतना आथान नहीं है ठीक है हमने इसमें और क्या पढ़ा पूरक कोण और एक है सम पूरक कोण इसी का बड़ा भाई है सम पूरक कोण जानते हो क्या होता है कि सप्ली मेंटरी एंगल वाटी सप्ली मेंटरी एंगल चलो आप लोग बताओ सप्ली मेंटरी एंगल क्या है बच्चा क्या है यह सप्ली मेंटरी एंगल अगरे पेज में है अनुज परताब तुमको बलाग कर दें का बच्चा है यह चाहते हो ना बलाग कर दें सप्लिमेंटरी की बाद आप क्या पढ़ोगे इससे जूड़ेंगे कुछ एक जामपल पढ़ोगे फिर मैं आपको संगत एकांतर यह सब बताऊंगा उपर वाले ठीक है चलो अब क्या पढ़ोगे सप्प्लीमेंटरी सप्लीमेंटरी एंगल देखिए जब दो कोण को अगर जोड़ा जा 1956 हो जाता है तो वह पूरक कर लाता है जिससे कमपलीमेंटरी बोलते है supplementary में क्या है जब दो कोण को जोड़ा जाए जैसे मानलों ये कोण मैंने ले लिया 60 degree का इसका supplementary मतलब होता है कि दोनों को जोड़के 180 आजाए कितना आजाए 180 आजाए तो ये मानलों ये अक्स मैंने जोड़ा तो 180 होना चाहिए आपको आगया होगा कितना अंसर आएगा यानि अगर आपसे कोई पूछे कि 60 degree का supplementary यानि संपूरक क्या होगा बच्चा तो 60 degree का संपूरक होगा ये ठीक है मतलब 120 समझ में आया ना कितना होगा 120 बिलकुल बहुत अच्छे चलो आगे किसी का कोई सवाल इसमें नहीं न अब देखो इसमें कुछ सवाल बनते हैं जो कि तुम लोग को आने चाहिए बहुत ही important fact है वसे तो ये कच्छा साथ का concept है लेकिन कच्छा 10 में अगर ये नहीं आएगा बच्चा तो चैप्टर नहीं आएगा तुम को याद रखना हां देखो ध्यान दो अब बहुत जादा इसको करवाने से मतलब नहीं है फिलहाल नहीं तो मैं सोच रहा था कि इसके आगे भी कुछ करवा देता इसके बाद क्या पढ़ोगे असन्य कोण असन्य कोण तो तुम लोग को बड़ा ही कठीन लगेगा यह हां एड़ जैसेंट एंगल देखो आसन्य कोण देख लो यहां पर मैंने नहीं लिखा न उसको भी मैं लिख दे रहा हूं उसके बाद मैं यह बताओंगा जो जो मैंने नहीं बता इदर साइड में मैं वो सारी चीजें बताओंगा ठीक है देखो यह मैंने बता दिया अंता बता दिया वाह बता दिया संपूरग बता दिया कि इतना गुड़ है ना अब देखो इसके बाद संगत एक आंतर मैं बताऊंगा लेकिन उसके पहले आप यह देखो क्या है आसन्य कोण इदर साइड में लिख तो रहा है ना उदर साइड में भी तो दिख रहा है यार इदर देख लो में का आसन्य कोंड दिख रहांना इदर इदा बते हैं क्या होता है अदर देख सेन्य के बता और वाट ये अटि इटेसंट आंकल आप लोह बता हो आसन्य कोंड क्या होता है देखो देहान दो इधर साइड में चलो देहान दो या क्या नाम था इनका आजया परताप सिंग अब तुमको बिट्टा मैं 5 मिनट के लिए शुला दिया हुआ ठीक है या 5 मिनट तुम आराम करो क्योंकि तुम नाम बुलाने के लिए आया हो तो बाई नाम तो यहां बुलाना बड़ा गड़वड़ है देखो इधर जैसे मैंने एक कोण ऐसे खीचा ध्यान दो इधर साइड में और इसमें से एक लाइन ऐसे गई पहले पूरा मतलब समझो मारकर में थोड़ा इंक डाल रहे हैं वह सही दिख रहा है ना कुछ नालायक टाइप के आ जाते हैं इनकी वज़ा से कभी कभी हैरानी करने पड़ती है चलो ठीक है पांच मिनट के लिए अराम करो फिर भी आना चलो तो यह क्या बन रहा है इसे ध्यान से देखो मानलो यहां पर कोण ए बन रहा है और य आन से देखो समझने की कोशिष करना हम पढ रहे क्या आशन कोण इडियसेंट एंगल ठीक ना बच्चा है तो यहांपर आज़ा क्याट में इडियसेनट एंगल कहा जाता है इंगली बेलो только निगहा था लेकिन मैं समझा रहा हूं पहले देखो adjacent angle ठीक है अब तुम लोग समझोगे कैसे अगर कहीं कुछ और भी गडबड रहा तो कैसे समझोगे कि आसन ने कौन क्या है कैसे समझोगे देखो इसके लिए चीजें क्या आपको समझनी है common side होना चाहिए and common vertex होना चाहिए समझने की कोशिस करो अगर हम बात करें इस कोण की ए वाले की तो हमें ए वाला कोण बनाने के लिए ये भुजा चाहिए मालो इसका नाम ने लिख दिया चलो PQ इसका R and इसका S ध्यान से समझे लो नहीं तो confusion एक नहीं आएगा PQ चाहिए ना PQ साइड चाहिए और ये QR चाहिए किसके लिए कोण A बनाने के लिए भाई कोण A के लिए हमें ये चाहिए ना सिर्फ यही तो चाहिए लेकिन ध्यान दो कोण B के लिए क्या क्या चाहिए कोण B बनाने के लिए क्या क्या चाहिए द्यान दो कोण B बनानेंगे तो बच्चा हमें ये QS चाहिए ये कोण B और ये QR भी चाहिए तुम लोग को का समझ में आ रहा इसमें क्या समझ में आया हमें कोण A बनाने के लिए भी QR चाहिए और कॉन भी बनाने के लिए भी क्या चाहिए? क्यू वार चाहिए? दोनों कोणों के लिए एक बुजा कॉमन है कॉमन को हिंदी में उभै निष्ट बोलते है अब जो हिंदी मीडियम वाले गदहे टाइप के कुछ बच्चे होंगे जैसे मैं भी हिंदी मीडियम में हूँ तो वो लोग क्या करेंगे अगर मैं कॉमन बोलूँगा तो कहेंगे हिंदी बताओ हर चीज की हिंदी नहीं समझ पाओगे कामन को उभै निष्ट बोलते हैं तो ये भुजा क्या है? क्या बार कामन है? ठीक है? एक चीज और कामन है वो क्या? ये सारे भुजाएं आके इसी कॉन्णा पे मिल रही न बच्चा? इसी पे मिल रही न? तो दो चीजें कॉमन होना चाहिए यहां पे लिखो कॉमन साइड होना चाहिए साइड मतलब भुजा एक भूजा common होनी चाहिए आसन्य कोण के लिए ये condition है याद रखना, दूसरा क्या होना चाहिए common vertex ठीक है common vertex मतलब बच्चा common क्या है ये सीर्स, vertex को सीर्स बोलते है, कौन न जान लो जहां पर आके मिल रहा है, ये क्या होना चाहिए common होना चाहिए, ठीक है सज्जन राजपूर जी, good morning वच्चा राहुल एदुवनसी जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी, चलिए याद राम यादू जी, good morning समझ में आया समझ में, आसन्य कोण क्या होता है आसन्य कोण क्या होता है जब कोई जी, दो कोण ऐसे बने हो जिनका सीर्स common हो उसमें एक भुजा भी common हो तब वो आसन्य कोण कहलाते है क्या कहलाते है, आसन्य कोण कहलाते है, लेकिन ये आसन्य कोण कब नहीं होते है ये कब आसन्य कोण नहीं होते है वो चीज भी हम तुम लोग को दिखाएंगे बच्चा इधर एं साइड में इदर देखना थोड़ा सा कामरा इदर करता हूं चुक्कि हमें क्या करना इधर आसोन ने अल्यान दिखाना है यह लो चलो है आधा वह साइड हो जायार इदर से अगर कोई कॉन ऐसे बना है देखो बच्चा ध्यान दो आगर ऐसे बना है एक कोड़े में आग चिपक जाता है उपपर से हां अब तुम ध्यान दो इसका नाम A, B, C and D है तो मुझे यह बताओ कि कोड़ P और Q क्या आसन्य कोड़ है जल्दी से यास या अआग पी एंड क्यू इज अड़ेसेंड इंगल इंग्लिस में थोड़ा गरवड बोलना ऐसे बोलेंगी इज अंगल ke Q adjacent हम ने गाओ हमने काँ के लिए मुझा नहीं चाहिए नहींड है कि अ क्यू बनाने के लिए भी अलमभी बूला पी बनाने के लिए वुझा चाहिए प्रमन है दूसरा किन्दीशन मैंने का था था वर्ट आई कामन होना चाहिए मतलब जहां से वो निकले हैं, वो भी common होना चाहिए, देखो यहां पर यह सब यहीं से निकले हैं क्यों से न, एक इधर को चला गया, एक इधर को चला गया, एक इधर को चला गया, यह भी एक ही जगा से निकलने चाहिए, लेकिन यहां यह condition नहीं follow होती है, यह बच्चा ही अ आएंगे बच्चा वो कच्छा दस की मैथे का चैप्टर जो 6.1, 6.2, 6.3 जो भी यह सब कर ले जाएंगे खुद से कर ले जाओगे चुटकियों में जैसे मैंने पहले कहा ना कि घर बनाने के लिए सेमिंड, मोरंग, लोहा, लंखड, मिस्तरी, लेवर की जरूरत पड़ती है बीना उसके नहीं होता है, तो ऐसे क्या करोगे तुम लोग, जब तक यह सारी चीजे नहीं सीखोगे, तब तक आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है, तब तक चैप्टर नहीं समझ में आएगा, नमबर एक बारा और कौन सा नमबर, अब वीडियो पीछे करके देखो है, फिर स्क्रीन साट ले लो, मैं सामने से हट गया हूँ, स्क्रीन साट ले लो बच्चा लो, ठीक है, ठीक है, हो गया न, हाँ, इसके बाद अब हम क्या बात करने वाले हैं, वो देखना बड़ा ही खतरनाक चीज है, मैं आपके लिए यहाँ से कोच के रखा था यार, पता की देर से लिखा हूं उसको भी मैं आपको बताई देता हूं चलो ध्यान दो आप लोग जो मैंने लिखा है अल्टरनेट एंगल ना कि इसको मिटा दूँ कि जिनको दुबारा देखना है वीडियो हलका वैक करके देख लो भाई हाँ आप लोग को पता है कि नहीं पता है कि यह कलास कितना बजय होती है सभी बच्चे बताओ जल्दी से चलो अहेडिंग भी डालो साथ साथ में अल्टरनेट एंगल हिंदी मीडियो माले साथ ही लोग लिखेंगे एक आंतर कोन क्या लिखोगे एक आंतर कोन चलो लिखो जल दी से एक अंतर कोण क्या लिखोगे एक अंतर कोण कि देखो इसमें कुछ अंता होंगे कुछ वाह होंगे ठीक है इसमें बहुत सारे कोणा वैसे आपके लिए दिये हैं को में मैं हिशन से घयरल दीये क्या एक आंतर कोण एक आंतर कोण के बाद हम लोगम पढ़ेंगे संगत कोण और सन्लेकॉड हम लोगों ने पढ़ लिया है इसको एड़ी जेंट एंगल बोलते एंगल इंगल इतन और अ फाइनली एक आंतर कोण क्या होता बच्चा इसके लिए एक जामपल बना लो लंबा सा जैसे माल लो यह रेखा है और एक रेखा यह है यह बना लिए ना तुम लोगों ने शही दिखना ना भाई? इनको एक रेखा ऐसे पती छीदित कर रही है का कर रही है इनके उपर फे चड़ के चली जा रही है अब देखो आइसी स्थिति में इसमें ड्ह vowel सारे कोंण बनते हैं और इसी में एक आंतर कोंण भी बनता है ठीक है? क्या होता है इसी में एक आंतर कोंड भी आपका आता है चलो जल्दी देखो मारकर में देख लूँ थोड़ा गड़ बड़ा रहा है सुख गया ना मारकर में थोड़ा इंक डालूंगा जिससे कुछ बेहतर चले हाँ सिंगर रंजीत जी शिंगर रंजीत और जो भी और बच्चे जुड़े हैं यह कलास हर दिन सुबह 8 बजे होती है लेकिन इस चनल पे रेगुलर नहीं होती PBR study 3.0 चनल पर होती है कहां होती बच्चा PBR study 3.0 चनल पर होती सुबह 8 बजे आप लोगों में से जो उसे अभी subscribe ने किया जल्दी से PBR study 3.0 सब्सक्राइब करके आजाओ फिर चलो जल्दी से आओ सब्सक्राइब करके आजाओ एक मिनट में इस वीडियो पर अरे उपर सर्च कर लो यह नीचे चला जाएगा नीचे प्ले होता रहेगा यह कटेगा नहीं यूटूब का ना फीचर है अगर अपडेट है तो ठीक है नहीं तो मैं लाश्ट में नंबर दे दूंगा आप लोग क आप वाट्सअब ग्रूप में भी जूड़ सकते हो ठीक है वाट्सअब ग्रूप में कलास की लिंक भेजी जाती है तो रेगुलर यह कलास होती है अब में मारकर में खुब भरदू से आई खुब कोई कि गिन पाया कि तब उन से आई बारा इसमें अगर तुम लोग यहीं नहीं गिन पाया तो फिर का होगा भई अगर चलो अब का करेंगे भाई हाँ अब हम इसमें कोड बनाएंगे मालो की यह रेखा इधर साइड से तो हमें ज्यादा मतलब है नहीं या फिल लिखी लो चलो यह रेखा मानलो यमयन है और यह रेखा का बच्चा इनको लिख लो पी क्यू है और यह बच्ची भी एवी है यह सभी क्या इनके नाम है अब देखो यहां पर बहुत सारे एंगल यह कौन वन हो गया मानले यह कौन टू हो गया क्लियर दिख रहा है ना इसमें कोई जंजड़ जोई ना वन टू तो भाई साहब यह तीन हो जाएंगे और यह वाई साहब चार हो जाएंगे इसी करम में यहां बढ़ोगे तो चार के बाद यह पाँठ हो हुएंगे और यह था हो जाएंगे यह साथ हो जाएंगे यह आठ हो जाएंग्ण को इसके नंदारिंग मैं कोई जैरूरी कि कौन क्या हो जाएगा आप कुछ भी लिक लो मैं कि ध्यान दो अब क्या होने वाला है इसमें अगर हम बात करें है अल्टर्णेस की तो बाद में पहले आप अन्तरकत अन्ता कॉन आक kव को नहीं से देख़ो थीन चार-पांच है थिक एक बात यह समझ लो बच्चा कि चाहे अंतह कोड बोलो या अंतह एक आंतर कोड बोलो इसमें मतलब एक ही होगा थीक है जो यह कंडीसन यहां पे है जैसे देखो यहाँपर अगर मात करें anta kon की या फिर अंतह एक आंतर कोड देखिए कभी कभी क्या होता है अंता कोणों का यूगम देखा जाता है तो यूगमों वाले में जो है थोड़ा सा अलग होता है अंता कोण मतलब जो इसमें अंदर की तरफ बने हैं अंदर की तरफ जैसे तीन चार पांच है जैसे देखो ये कोण तीन चार ना ये कहां बना ह इधर लाइन गए उपर इसके नीचे बना है यह लाइन है इधर से यह लाइन है मतलब यह चारो तरफ से घीरा है बोलो घीरा है ना भई अरे तीम चार यहां बना है इधर से यह लाइन इसको घेर रहे इधर से यह घेर रहे मतलब बीच में बना है तो अंता कौन कौन है कौन और छे यह सब क्या है अंता कोण है जिसको इंगलिस में इंटीरियर एंगर बोलते हैं क्या बोलते हैं इंटीरियर एंगर बोलते हैं तो यह क्या होगे अंता कोण हो गए जो अंदर में हैं इसी तरह से अगर वाह कोण की बात करें तो चार कोण जो है वो बाहर की तरफ आजा हैं यासे दोन है यह थर नहímचा था भाग जा है जाने दो इचांव करन के लिए बंढ के लिए हे लाई है इंगल वहां टू एंब्स एसे बनेट क AG क्या है कि क्या है यह иты ठीक है अभे यहीं अगर बात करें अंता एक रबारियो में अन्ता एक आंतर कोण का यूगम की अगर बात करें बच्चा तो ध्यान दो आप लोग ये कख्छा 10 की NCRT गड़ी था जिसमें हम चैप्टर नंबर 6 के लिए रेडी कर रहें आपको अब ध्यान दो क्या क्या देखना हमें अन्ता एक आंतर कोण का यूगम देखो यह सभी एक परकार से एक आंतर कोण भी है कि नहीं क्या है यह एक आंतर कोण अकले मुझे कुछ नहीं होता है उसका यूगम होता है एक जोड़ा होता है तभी तो ना उसका सिस्टम होता है ना एक आंतर कोण बराबर होते हैं सुने हो कि नहीं यहीं होता है ना लिखो एकांतर अंथा कॉल एकांतर अंथा कॉल इसको इंग्लिस मीटियम वाले लिखेंगे क्या लिखेंगे alternate interior angle alternate interior angle का जो pair होगा बच्चा हो क्या होगा ये तीन है ना कोर्ट तीन इसके नीचे वाला नहीं इसके side का दूसरे वाला मतलब बीच में जो बारडर है उस बारडर के करास वाला थीक है तो युखम 3 और 6 कौन कौन है कौन 3 और कौन 6 थीक है इसी तरह से आपका दूसरा पेर होगा ये पहला एक युखम हो गया दूसरा पेर होगा बच्चा 4 और 5 हुआ ठीक है यह क्या है कि समझ में आ रहा कि नहीं 3 और चैश चार और 5 तो क्या एक है दो ही पेर है हाँ दो ही पेर बाकि यह और अन्ता एक आंतर नहीं है वह है बाहर साइड में ठीक है अब लिखो अगर वाह है एक आंतर बाएकोंड यानि exterior एल्टरनेट एंगल तो एक्स्टीडियर में अगर पर देखेंगे बच्चा तो वन है और वन का है एट होगा न ठीक है तो एडिंग डाल दो एक आंतर वाह कोण कोण एक और कोण आठ ठीक है और दो और साथ एंगल दो एंड एंगल साथ कि यह क्या है एक अंतर वाह कोण है बच्चा याद रखना भाई है यह दूजी तो बहुत धन्यवाद आप जो आ गए आप तो मुक्य मंत्री बन रहे थे बिहार क्यार पढ़ने भी लगे का आज कल हमारे नेता मंत्री लोग पढ़ाई कहां करते हैं पढ़ाई का उनको कामी लगता है बस लड़ाई जगड़ा करना सिखाओ इंदू मुस्लिम है तो है ना गरीब अमीर किसान विरोजगार मुद्दा उठाओ जीतो मजे लो बस है ना यह हो गया है कि समझ गया आप यह आपने क्या क्या सीखा एक अंतर कोण में अंता है कांतर वाह कांतर अंता कोण इसको बोलते हैं क्या संगत को करस्पॉंडिंग अंगल बोलते हैं मैंने इसको भी नहीं बताया करस्पॉंडिंग अंगल का वई चलो आप लोग ट्राई करके मुझे बताओ 6.1 या फिर प्रशनावली 6.1 कहरा कि कोईश्थक में दिये सब्दों में से सही सब्द का परियोग करते हुए रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए यानि हमें खाली अस्थान भरना है ब्लेंक इस पेस फिल करना है फिलिन्दा ब्लेंक्स ओके कोईश्थक में दिये गए सब्देहां लिखना ठीक है नहीं तो मैं सिर्फ सब्दों को लिखता हूं आप लोग उसमें से चिन्हा लगा लेना देखो सरवांगसम या समरूप ऐसा दिया गया है क्या दिया है सरवांगसम या समरूप अब पहले आप सवाल सुनना और फिर आप डिसाइड करना कि सरवांगसम या समरूप में से क्या भरोगे ध्यान से सुनू कुश्चन क्या कहता है कहरा कि सभी बृत मैं लिख देता हूं कुश्चन नीचे जबी चलो लिख लो सभी बृत क्या होते हैं बताओ सर्भांगसं यह सम्रूप बताइए भाई चलो फटफट एक्सरसाइज 6.1 है बच्चा यह आपका कच्छा 10 की अंसी आर्टी गडित है प्रसना वली 6 अम लो एक जिनके पास मनोहर सुबाघ्ड, जब फृक्राण। की बुख है उनको घबराना नहीं है यह उनके सिलेबस सेicon स्वाल से मिल रहे हैं सीलेबस वह ही है सिर्फ सवाल आगे-पीछे ओगा चrenoकर खीकश्ड, कोई बहुत बड़ा अंत्र नहीं होता है, पहला कह रहा है कि लि機ि परघ्या वश्क् अभुजह भी जाते हों तो सभी बृद्ठ क्या होते हैं चोटा सभी होता है है बड़ा सभी होता है और एकदम छोटा भी होता है तो क्या सभी बृत्त देखों, यहां कोई दो दिया नहीं है मतलब सभी बृत्त के बारे में बोल रहा है आल सरकल क्या होते हैं समेट्री या कंग्रेंस तो अगर हम सभी बृत्त की बात करेंगे तो भाई एक समार रूप के हैं यह यह सम रूप है लेकिन सरवांग सम नहीं है क्योंकि इनके सब के जो अंग है वो अलग-अलग है इनकी परिधी अगर आप देखोगे इनका अगर केंदर आप देखोगे तो यह जादा कम है है ना ज्यादा कम इनकी पर्दी और केंद्र क्या हैं सब ज्यादा ज्यादा है सब अलग अलग चलिए ठीक है तो आप देखो क्या होता है यह आप समझ गए ब्रित्य की साइज अलग-अलग हो सकती है छोटा हो जाता है बड़ा हो जाता है तो सभी ब्रित्य की बात करेंगे तो सर्वांग सब नहीं होंगे समरूप होंगे, ठीक है, चलिए, अब ध्यान से सुनो, इसमें आपका कैसा ही होगा बच्चा, समरूप, यानि आल सरकल क्या हो सकते हैं, समरूप हो सकते हैं, समरूप का मतलब, एक जैसी बनावट है, जो नए बच्चे जुने हैं, उनको एक बार मैं फिर से कलियर कर दूँ, जैसे देखो, अगर मैंने एक आकरती ऐसा बना दिया बच्चा, और एक मैंने ऐसा बना दिया, तो ये दोनों समरूप नहीं हैं, ठीक है, समरूप है ये, नहीं है, क्योंकि ये, इसका आकार अलग तरह से है, इसका रूप अलग है, इसका रूप अलग है, तो ये दोनों सम समरूप नहीं है ठिक है इतना किलियर न बच्चा देखो है दीपक जी जो भी स्कूल जा रहे हैं वह बच्चे क्या करेंगे क्लास अलौड के आएंगे तो आप सकते हैं ठीक है जब भी derived अच्छा-दस में नहीं है वो भी अगर क्लास को पूरा देखेंगे तो उनको मैथमेटिक्स के बहुत सारे आएंगे समझ में अब इसका हम दूसरा पार्ट पर चलते हैं सिकेंड पार्ट आप ध्यान से देखो सिकेंड पार्ट इसमें का क्या कह रहा है बहुत ही ध्यान से देखो ठीक है कहरा कि सभी वर्ग भाई तुम लोग आठ बजे भी स्कूल जाते हो नौ बजे भी तो आठ देख करा कि तिर्भूज समरूप होते हैं अब ध्यान से सुनों तिर्भूज यह अलग है समरूप होते हैं अब इसमें जो आप्शन है आपके वो कौन-कौन है ध्यान से सुनों बहुत ही ध्यान से सुनों कहरा कि सभी फिर देख है तिर्भूज समरूप होते हैं आप्शन में है संदुई बाहू और संबाहू देखो क्या क्या है इसमें आपसर है संदुई बाहू संदुई बाहू मतलब जनते हो जिसके दो बुजाएं बराबर होती है और एक है संबाहू आप लोग इसमें से बताओ कौन सा सही होगा देखो पहले समझो मतलब यहां पर बात सभी क कर रहा आल की किसी एक की तो अलग से कर नहीं रहा है नारायन दुबे जी देख रहा हूं ठीक है किसी एक की बात तो नहीं कर रहा है सभी की बात कर रहा है आल की बात कर रहा है तो अगर सभी तिर्भूच की बात करें तो समरूप कैसे होंगे देखो यह है सम्दुई बाहू, इसको देख लो भाई, यह दोनों बराबर है, यह सम्दुई बाहू है, और मालो मैंने एक सम्दुई बाहू और बना दिया, यह भी क्या है, सम्दुई बाहू है, मतलब समझो दोनों सम्दुई बाहू तिरपूज है, एक छोटा एक बड़ा है, बच्चाई से बनेगा ना ऐसे बनेगा इनकी सभी साइड आपस में एक कॉल होंगी तीनों साइड आपस में एक कॉल होंगी तो हमें मिलेगा क्या भाईया अगर ये सब कुछ बराबर है तो ये संभाव हो गया सिंपल सी बात है ये संभाव तिरभूज हो गया तो सम रूप कैसे होगा सम रूप मतलब एक समान रूप का हो उनकी भुजाएं अलग हो अलग अलग हो एक जैसी नहों अगर सभी एक जैसी है तब तो सम रूप हो जाएगा ओ सर्वांग सम हो जाएगा कांग्रियंस हो है ठीक है हाँ चलो तो बच्चा ये बात आप लोग के क्लियर है चलिए अब ध्यान दीजिए हाँ एक बात आपको और बताने वाले हैं कि आपका एक नया प्लान आया क्लास के बारे में वह मैं आपको दिखाऊंगा ठीक ना बच्चा लोग आप सभी वह प्लान जरूर देख कि अक्की आपको भी आ रहा है ना बच्चा चलो इसमें का तीसरा पार्ट देखो थार्ड पार्ट क्या कह रहा है इसमें आपका सम्दुबाव सही गलत है कच्छा दस की अंसी आर्टी गडित आप देख रहें प्रश्णावली 6.1 ठीक है अब देखो अगला का कह रहा है अगला तो इसमें लगबग हो गया साइद हाँ इसमें और कोई नहीं न कुश्चन नमबर सीकेंड आ गया पहले के सारे पार्ट हो चुके हैं मैंने तीन बता दिये वैसे ही तीन बता दिये न सभी तिर्भूज और सभी वर्ग सभी ब्रित अच्छा वर्ग वाला मने नहीं बताया क्या ओ वर्ग वाला नहीं बताया ठीक है एक और है लिखो कह रहा कि सभी वर्ग वर्ग मतलब होता ही स्क्वायर ये क्या होते हैं ध्यान से देखो सभी वर्ग होते हैं क्या होते हैं होते हैं यह सम रूप है यह सरवांग सम है सरवांग सम तो देखो दुनिया में जितने भी स्कॉयर हैं वो क्या होंगे आप लोग बताओ देखो कोई अभी उत्तर दिया है भूनेश जी भूनेश जी बिलकुल ठीक है बहुत अच्छी बात है अंकी तक की आपका भी सही है देखो बच्ता सभी वर्ग मतलब आली स्कॉयर की बात कर रहा है कोई भी वर्ग यह मैंने क्या क्या एक स्कॉयर बनाया अमान राओं की सब अलग-अलग है नहरा यकजा अगर सब्सक्राइब कसे ह αλλά गोवध inspector यह सब्सक्राइब एक जैसे वंदने हैं अगर ऐसे नहीं या फिर आप यह सब्सक्राइब ये क्जा है समरोफ है लेकिन सरवांगसम नहीं है कैंग्रियनस तब होते हैं जब इनके सब अंग बराबर striking यह भुझा अगर तीन सेंटीमीटर है यह थीन cm है यह 3 है यह 3 है तो इसका जो सरवांगसम होगा भाईया उसकी भी सारी बुजाएं 3 ने 3 होनी चाहिए अब कहो कि ये इसके सर्वांगसम है तो इसकी बुझा तीन होगी का बताओ इसकी तीन होगी अरे यार इतना छोटा सा इसकी तीन तीन है तो ये तीन थोड़ी होगी ये तो ज़्यादा है तो सर्वांगसम में बराबर होना चाहिए ये पांच पांच है तो ये बराबर नहीं है इनकी वुजाएं पांच हैं इनकी तीन है सर्वांग समका मतलब हैं को बताा है जैसे दो टीब कि दोनों सर्वांग समम है लेकिन इनका जो आप देखो कि हाइट मुटाई यह सब अलग अलग है यह क्या है यह सम रूप है सरवांगसम नहीं है इनका रूप एक जैसा है लेकिन अगर मैं कुछ अलग चीज का दिखा दूँ आपको मालो मैंने एक मारकर विखा दिया यह नहीं सम रूप है नहीं सर्वांग्सम है क्योंकि यह कुछ अलग तरह कातीर गाओं यह मीर गोड़ा के साथे बकरी की तुलना करो तो क्या होगा गोड़ा के साथे बकरी की तुलना करोगे तो नो सर्वांग्सम होगा लेकिन अगर गोड़ा के साथे आप गदहा की तुलना करोगे तो वो क्या होगा वो समरूप होगा क्योंकि गोड़ा और गदा बनावाट में लगबग एक जैसे होते हैं है ना लगबग एक जैसे होते हैं तो आप मान सकते हो कि समरूप होते हैं लेकिन सरबांगसम नहीं होते हैं कि गोड़ा और गदा दोनों बराबर कर दो हाँ आप ये कह सकते हो कि सभी घोड़े क्या होते हैं समरूप होते हैं लेकिन सरवांग सम नहीं होते हैं मालो किसी के पास घोड़ा इतना बड़ा है किसी का घोड़ा और बड़ा है तो बराबर नहीं है ना छोटा बड़ा है ना ठीक ना तो ये होता सरवांग सम और समरूप हाँ तो बच्चा नमबर सीकेंड में आगे बढ़ हो पहला कि सारे पार्ट हो चुके हैं देखें जिनके पास मनोहर प्रकासन की बुक है या फिर कोई और है न जिससे लेबस एक ही है उनके में ये सारा कुश्चन है बस अंतर ये है कि इसमें हम उनको 6.1 में पढ़ा रहे हैं NCRT में हो सकता उनके में ये 6A या 6B या 6C में होगा आगे पीछे होगा और NCRT में 6.1, 6.2 इस तरह से ये मैनेज करते हैं जबकि मनोहर प्रकासन या कोई और जो देशी किताबे होती है उनमें 6A, 6B, 6C, A, B, C में एकसरसाइजों को बांटते हैं दूसरी बात जो अन्य किताबे होती हैं उनमें कुछ एकस्ट्रा कुष्चन भी दिये होते हैं जिससे आप अभ्यास कर सकें NCRT में अगर 5 कुष्चन है तो उसमें 15 कुष्चन होता है ठीक है कुष्चन जादा होते हैं यहीं अंतर होता NCRT और सामान निबुकों में बाकी पैटर्न वही देंगे ऐसी बात नहीं कि अगर NCRT में 6 चैप्टर तिरभूज है तो वो लोग तिरभूज नहीं उसमें पराइकता दे देंगे नहीं चैप्टर वही होंगे चैप्टर नहीं बदलेंगे पार्ट वही होंगे कुष्चन बदल सकते हैं तरीका बदल स जब्सित है बाकित सबर रहता है चलो एक दूसरा कुक्श्चन कह रहा है निमनलीखीत यूगमों के दो भिन भिन उदाहरनन दीजिए त्सकीणि डालकलर दीखरा है् निमनलीखीत यूगमों के लालकलर के लाकलन दिख आ है निम्न लिखित युग्म मतलब होता है जोड़ा दो भिन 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 मतलब अलग अलग ठीक है भिन भिन मतलब अलग अलग उदाहरन दीजिये देखो बच्चा क्या करना है युग्म कौन से है पहला है समरूप आकरतिया पहला है कहरा कि समरूप आकृतिया इसके दो अलग अलग उधारण बताओ और वे आकृतिया जो समरूप नहीं है इसके भी दो अलग अलग उधारण बताईए अब आप लोग क्या करोगे सोचोगे चलो ऐसी आकृतिया जो समेट्री नहीं है यानि जो समरूप नहीं है क्या करना इनके अलग अलग उदारन बताने है एक्सरसाइज 6.1 कच्छा 10 की एंसी एर टिकर इताब देख रहे हैं निम्न युगमों के भिन भिन एक्जामपल दीजिए एसी बेसी बोर्ड में ऐसे लिखा होगा गिब दा एक्जामपल आफ फाल्विंग पेयर ऐसे कुछ लि जो आकृतियां सम्रूप हैं उनके अलग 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 उदारन में जैसे देख लो सम्रूप सम्रूप में सबसे बड़ा इंसान लिख सकते हो आप सबसे बड़ा तरीका सम्रूप हमारी कच्छा के बच्चे हमारी कच्छा के लड़के लिखो बच्चे नहीं क्योंकि लड़किया समरूप नहीं होती लड़कों के थुदा बहुत अंतर हो जाता है न तो यह क्या है आपकी कच्छा के सभी बच्चे क्या है समरूप है अब काओगे समरूप कैसे हैं समरूप इसलिए हैं क्योंकि आपके दोस्त के भी दो ही आखोगी एक ही नाक होगा एक ही मुह ह दो ही हाथ पैर होंगे सिर में बाल भी होगा हो सकता ना हो किसी के लेकिन बच्चों के रहता अक्सर आँख के उपर बाल भी होगा जिसे बरावन बोलते हैं भाव ये भी होगा कान भी होगा मतलब सब कुछ एक जैसे है लेकिन एक चीज नहीं होगा कि वो आपके बरावर नहीं होगा जैसे लंबाई में हो सकता है वो छोटा हो या हो सकता है वो बड़ा हो यह हो सकता है ना समझ रहे हो ना तो यह पहला एक्जमपल है कि हमारी कक्छा के सभी लड़के क्या हैं समरूफ हैं क्योंकि वो लंबाई में तो छोटे बड़े हो सकते हैं माल लिजिए उसकी अंगुली जो है यह पांच सेंटीमीटर है हमारी तीने सेंटीमीटर है तो यह आपकी अंगुली छोटी बड़ी हो जाएगी लेकिन ये नहीं होगा कि आपके हाथ में पांच अंगुलिया है तो उसके मदूईये होंगी ऐसे तो नहीं होगा पांच उसके भी होगी यानि सब कुछ एक जैसे होगा सिर्फ बराबर नहीं होगा तो इसको क्या बोलेंगे समरूफ बोलेंगे जैसे एक जेंपस मैं आपको दिखाया था फिर से देखे लो हमारे पास यह है႘ क्रितिया समरूफ है क्योंकि यह एक जैसे डिख रही एक ही जैसे दिख नाँज़ ना नापलवय 谢 यह सम रूफ है यह क्या है in लेकिन अगरा दोनों साब चीज में बरावर हो जाएं तो क्या है यह सरवंक सम्प्राइब यह सरवंसम है क्योंकी इंक भी स्पूर कुछ में वधाम दो आंप से सब्सक्राइब कि सम्रूप आकृतियां हमारी कच्छा के लड़के जो है यह ठीक है कि सम्रूप आकृतियां में आप और क्या लिखोंगे कि सोच की बताओ जल्दी से चलो कि बताओ जल्दी से बताओ झाफे मोहान और उसके मित्र का यह है देख सकते हो मोहान और उसके मित्र का गेंद कर चलो कि कि गेंद भी समह्रूप होते हैं हा वे भुनेश जी समझती शेक है जराक देख recuperation की निन देखेंआ अरे यार कच्छा के लड़की अब लड़कों का चितर बनाए लड़कों का चितर बनाया इसे देखो यह वो यह आपका मित्र है देखो ठीक ना अच्छा लग रहा है न अब देखो यह आपका मित्र भी कैसे होगा यह भी आईसे मू बनाया होगा बहुत अच्छा बन गया यार है ना यह क्या है समरूफ है अलेकिन इसी साथ एक जानवर बना दो मानलो कोई भी तो क्या होगा वो समरूफ होगा नहीं होगा ना ऐसे ही चित्र बनता है ठीक है समझ गे न आप लोग चलो आदेखो गेंद गेंद हमेशा गोल गोल होती है देखे हो ना बॉल चाहे जो भी मतलब गेंद हो वो क्या होगी बाई गोल ही होगी चाहे माहेंगी होगी सस्ती होगी पलस्टिक क्या होगा रबड का होगा किसी भी परकार का गेंद होगा लेकिन वो क्या होगा क्या होगा वो, बताईए, गोलय होगा न, तो वो क्या है दो एकजामपल है, अगर आप किताब में ले लो भाया जैसे मैंने दो एकजामपल यह तो बता दिया, आप कुछ लोग बता रहें कि जैसे देखो बुनेश जी की वर्ग और आयत का चितर बना के बताईए, तो बच् लिख लो ब्रित और आयत क्या होते हैं यह अलग अलग एक जाम पाल है नंबर एक ब्रित नंबर दो आयत क्या होती है समरूप होती है ठीक है क्या होती है समरूप होती है क्योंकि आप इतना बड़ा भी बना सकते हो बच्चा और इतना बड़ा भी बना सकते हो ठीक है इसी तर प्राक्र्तिया नहीं है स faint всем लिए नंबर लिखो आयत और कामा भृत अ आयत का ममा भृत cryptocurrencies यह दोनहों क्या हैं समरूप कि क्योंकि आया तो च्छ muddy वने गोला बनेगा अ भिक क्रसेट कर आगे मसेठी मुक्त में बावफरिंग कर ना था कुछ जैसे मान लो लिख लो तिरभूज तिरभूज के साथ है में लिख लो वर्ग तिरभूज और वर्ग कभी क्या होंगे ये दोनों समरूप नहीं होंगे क्योंकि तिरभूज में तीन बुजाएं होती है वर्ग में चार बुजाएं होती है सब अलग-अलग होते हैं ठीक है ये इसका एक्जामपल देख लिए इसका एक्जामपल भी दिखा दे रहा हूं बच्चा देखो समझ गए ना आप वीडियो को पीछे कर लो तो एक बार फिर से आपको दिख जाएगा दोबारा से दिख जाएगा वीडियो को थोड़ा सा बैक कर लो ठीक है वीडियो को आगे पीछे कर लो सब दिख जाएगा जो भी धर उधर हो रहा है सब दिख जाएगा ये class हर दिन सुबा आठ बजे से लाइब होती बच्चा लेकिन PBR study channel number 3 पे लाइब होती याद रखना इस बात को कहां पे होती है PBR study channel number 3 पे ये हर दिन लाइब होती class daily होती है ये channel याद रखना इसको जाके अभी तुरं सब्सक्राइब कर लेना PBR study 3.0 क्या सर्ज करोगे PBR study इस पे हर दिन सुबा आठ लाइब होती है लेकिन जहां देख रहे हो इस पे हर दिन लाइब नहीं होती है ये है आयत और व्रित व्रित गोला होता है ये सम रूप नहीं है दोनों अलग अलग है ठीक है तिरभूज ऐसे होता है वर्ग ऐसे होता है ये दोनों आकृतियां क्या है सम रूप नहीं है क्योंकि इनके रूप अलग अलग है समझ गए ना बच्चा तो ये आपका 6.1 का 2 questions हो गया ठीग है six part one का 12 question हो गया तासरा question एक बहुत ही simple way में दिया है ठीक है बहुत ही simple way में दिया है बच्चा वो क्या कहरा ध्यान से समझे लो यह दो question हो गया तीसरा ountain कहईरा बताईये निमलिकी चतरभूच समरूप है या नहीं है JEFF दो चतुर्भुज दिये गए हैं उनको कह रहा कि बताओ यह समरूप है या नहीं है अब देखो मैं उन चतुर्भुज को आपके सामने दिखाऊंगा एक्सरसाइज 6.1 कलाइश 10 की एंसी एरिटी मैथमेटिक्स आप देख रहे हैं इस समय लाइब सुभा आठ वजए से पीवियर स्टडी के इलहाबाद चैनल पर आप चलिए बच्चा एक आकरती ऐसे दी गई है लेकिन ये सीधा नहीं है हाँ ये सीधा है ठीक है ध्यान से देखो ये एक फिगर दिया गया है ऐसे ऐसे दिया गया है ये ऐसे दिया गया ऐसे बना है एक फिगर दिया बाबू ऐसे दिया है ऐसे मतलब जैसे मैं खीच रहा हूं ऐसे ध साम रूप है यास या नो बोलो यह दोनों साम रूप है कि सेमेट्री है यास या नो देखो बिल्कुल भूनेश जी का उत्तर आ गया बहुत अच्छी बात है अंकिता सिंह प्रियंका सुधान्सू स्वेता यादो बहुत अच्छे बेरी गूड सभी का सही है भाई अभी- एक स्टूडेंट आया जिनका नाम है बिद्यानंद गुपता और जीयो बाटा पीवीर स्टडी भाई ये तुंतुरों जी नामें बदलते रहते हो बच्चा देखो यह सम रूप नहीं है क्यों क्योंकि इनकी जो भुजाएं देखो यह हलका सा तिर्चा है यह तिर्चा हल यह आइसे होता बले छोटा होता यह एसे होता तो यह सम रूप होता यह इस सम रूप होता अगर इससे लेकिन हलका से इक तिर्चा है मतलब एक समान रूप कर नहीं है समझ रहो ना एक समान रूप कर नहीं है, जैसे एक सिंपल इंसान की एक दिब्यांग परसंद से अगर आप तुलना करिए, तो वो समरूप नहीं होते हैं, माल लिजिए कोई दिब्यांग है जिसके एक हाथ नहीं है, या एक पैर नहीं है, तो वो समान परसंद के समरूप नहीं है, ठीक है सरवंग सम भी नहीं है वो अलग है फिर लिकिन वैसे अगर सामाने लोगों की देखा जाए तो सामाने लोग सभी क्या होते हैं समरूफ होते हैं सामान लोग क्या होते हैं समरूफ होते हैं तो उसी तरह से इसमें है question number पहला पढ़ते हैं आप लोग पढ़िए ध्यान से अपने इपनी किताब में क्या कहता है 6.2 6.2 का पहला question कहरा कि आकरती 6.17 1st और 2nd में DE समानतर है VC के DE समानतर है VC के मदलब parallel है 1st में EC AD और 2nd में AD गयाद कीजिए तो देखो भाई पहले तो दोनों figure बनाना है आप सभी बच्चे बना लेंगे मैं भी इधरे side बना लेता हूँ पहला figure मैं इधरे side बना सकता हूँ यहाँ तक यहाँ तक कफी दूर तक बना सकता हूँ ठीक है No problem चलो तो पहले हम figure बनाएंगे ठीक है क्या करेंगे figure बनाएंगे इधर side आप लोग बच्चे figure बनाओ चलो पहला figure यह ऐसा जाता है यह ऐसे है यह बड़ा वाला figure है बच्चा और यह ऐसे है सभी बच्चे जल्दी से figure बनाओ फट फट यह एक दिर्भूज़ जिसका नाम है ABC इसमें BC के समांतर यानि परलल एक लाइन है इस लाइन का नाम है बच्चा DE ठीक है यह पहला figure बन गया जो भी कह रहा था मैंने पहला बना लिया इसमें देखो और क्या करने को कह रहा है और इसमें कह रहा है कि जो BD है यह 7.2 cm है तो बच्चा इसे लिख लो AE जो है यह 1.8 cm है वहीं EC जो है वो 5.4 cm है अब ध्यान से देखो हमें करना क्या है यह हमारा अकृति 6.17 का second number figure है और first number मैं इधर side नीचे बना लूँगा चुकि मेरे में जगा इधर है यह लो यह लो मैंने बना लिया पहला एक समकोंड तिर्भूज है जिसका नाम है A, B, C BC के समांतर एक line है इस line का नाम है बच्चा D, E जिनके पास एक किताबे होंगी उनको सब अच्छे से पता होगा ऐसे आपके book में दिया है आप देखो क्या करोगे simple सा है यार यह figure number 1 है question देखो मैं यहां पे चाहे लिख दूँ क्या निकालना हमें इधर side दिख रहा है न हल देखो हमें ग्यानत क्या करना है पहले तो यह चीज आप समझ लो मैं question यहां लिख देता हूँ देखो figure तो मैंने बना दिया है मैं यहां पे पहले question लिख दूँगा तब फिर आप लोग को आगे बताऊंगा ठीक है तो बच्चे चलो question लिखो बहुत ही छोटा सा है ज्यादा बड़ा नहीं है question क्या कहता है करा कि आक्रती 6.17 में 1st और 2nd में ठीक है आक्रती 6.17 5 और 2nd में D E parallel B C ठीक ना बच्चा दिया है न यह भाई साहब यह D E जो है यह B C के समानता है दोनों में ऐसे है तो कह रहा है कि 5 में E C और 2nd में 2nd में कि पोच्चर रहा है भई A D ग्याद कीजिए कोई बात नहीं है सिंपल सा है कर लेंगे हम लोग देखो करना क्या है कुश्चन हो गया खतम इसका काम खतम हो गया इसको यहीं पर रख दो दो फिकर दीए गये है दोनों फिकर में अलग अलग चीज़ें आपको दी गई है हाँ इसमें इनकी कुछ लंबाई अगर दीवी की बात करें तो यह तीन सेंटी मीटर है यह हमें टोटल दिया है ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं देखो कुश्चन समझने में ही टाइम लगता है इसको हल करने में समय नहीं लगता है सिर्फ कुश्चन समझने में ज्यादा टाइम लगता है अब लिखो दिया है इंगलिस मीटियम आले लिखेंगे गिवेन क्या दिया बच्चा डी ई पारलल है बी सी के आपने वो आधार बूत परमिये बढ़ा होगा क्या बोलते है उसे आधार बूत परमिये जो कहती है कि यदि किसी तिर्भुज के यदि किसी तिर्भुज के समांतर मतलब ये भाई तिर्भुज है एक इसके समांतर किसी भी मतलब एक भुजा के समांतर अगर कोई एक रेखा खीची जाए तो वो तिर्भुज की अन्न दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती है ये क्या है अधार भूत पर्मीये है पर्मीये हाँ अप्राफ लगाओगे ठीक है क्या कहती है वह यह पर्मीये कि थी किसी तर्वुझ के समांतर एक अन्न रेखा की जी जाए तो वह तिर्वुज के अन्य दो गुजाओं को बराबर अनुपात में विभाजित करती है तो उसके recording आपका हो जाएगा AD upon अरे ये पहले वाले figure में हम हल कर रहे हैं AD upon DB ठीक है? और ये किस के बराबर होगा? भईया AD upon DB जो है बच्चा ये AE upon EC के बराबर होगा ठीक है? तो AD upon DB आप लिखो इक्वल उधर साइड वाला AE upon EC ठीक है? बच सभी के मान रखतो मान रखके फटफट हल कर लो हो गया कम खतम हो गया कितना सिंपल था ना ये? बच्चा लो AD कमान देखो भाई AD कमान 9.5 दिया है और DB कमान 3 दिया है तो सभी को हम रख देंगे ये 1.5 और ये 3 इक्वल AE वहाँ से अगर देखो तो 1 दिया बच्चा ये EC हमें निकालना है क्रास मल्टिपल करेंगे हम क्या करेंगे? तिरशा गुड़ा कर लेंगे क्रास मल्टिपल में हमें मिल जाएगा EC भया EC का गुड़ा 1.5 में इसका इसमें करोगे मैं थोड़ा विश्टार से बता दे रहा हूँ चुकि आपको समझना है तो 3 का 1 में करोगे बच्चा ऐसे हो जाएगा यहां से EC निकालोगे बाबू तो यह 3 upon 1.5 आएगा चुकि आपको यह भी पता है आपको यह भी पता है वो का पता है कि नीचे वह एक अंक पर दसमलोगा है EC बराबर नीचे से दसमलोगे उपर सुनने बढ़ जाएगा यह 15 आजाएगा बराबर 2 आजाएगा आपका है सकते हो EC बराबर 2 सेंटी मीटर आएगा क्योंकि सभी मातरक सभी बुजाएं सेंटी मीटर में दी गई है ठीक है इतना सभी को समझ में आ गया यह मैं कमेंट देख रहा हूँ इसमें बहुत से बच्चों के कमेंट आ रहे हैं जैसा कि देखो अभी अभी जूड़े हैं कुछ बच्चे नए नए जूड़े हैं कुछ पुराने जूड़े हैं तो ठीक है बच्चे कोई बात नहीं बहुत अच्छी बात है आप लो काफी मेहनत कर रहे हैं लिख लो जल्दी से रोहित जी जल्दी स्क्रीन साट ले लो गोविंद आमन प्रियंका पंकज नीलेश और कौन है सुरेश सभी स्क्रीन साट ले लो जल्दी जल्दी ठीक है टेकनो जी तुम भाग जाओ यहां से कुछ मत करो बिल्कुल ना करो तुम को सब्सक्राइब आ चलो हो गया इतना चलिए अब सिंट नमब्र फिगर में हम लोग चलेंगे वाई कुंज फिगर से मैंने कर लिया अब सिकेंड फिगर से ठीक है अब सिकेंड फिगर से करेंगे हम लोग चितर नंबर दो से यह चितर नंबर फाइस्ट हो गया फिगर नंबर फाइस्ट हो गया देखो हमने दो फिगर यहां पर बनाये थे ना पहले का सलूसन मैंने कर दिया अब इसमे दूसरे का पूछ रहा है तो दूसरे कभी आप लोग करोगे इसको मिटा दो इससे कोई मतलब नहीं है यह पहला हो गया अब सिकेंड वाले पर चलो दूसरा वाला क्या कहता है ध्यान से समझो दूसरे में हमें क्या निकालना है भाईया एडी क्या निकालना बच्चा एडी निकालना बाबु दूसरे में क्या निकालना है एडी निकालना है वही परमिये एक समान फिर से क्या करेंगे एफलाई करेंगे ठीक है वही पर में क्या करेंगे एफलाई करेंगे ठीक है चलिए अब ध्यान दो आप सभी क्या करना है इध मैंने लिख दिया क्या दिया वई जो उसमें दिया था वह इसमें भी दिया है डिए समांतर वी सी लिखो डिए समांतर वी सी यह दिया है अभी अभी मैंने बताया कि यह दिकिसी तिर्भूज की आधार भूद परमिय लगाओ गया जो आप परमिय जानते हो वह सिंपल सी पात इसको मैंने बहुत बार पढ़ाया है यदि किसी तिर्भुज को यदि किसी तिर्भुज को यदि किसी तिर्भुज की किसी भुजा के समांतर कोई अन्य रेखा उस पर खिंच दी जाए तो वो रेखा उस तिर्भुज की उन दो भुजाओं को मतलब जिसके समांतर रेखा नह तो यह परम्य कहती है यह टी किसी तर भूजद के किसी एक बूजा के समांतर को रेखा करें तो तो और लए ay तो अब क्या करोगे अब आसे इसमें बहुता ही कर लोगे लिखो A, D थोड़ा ये कम चल रहा है न ठीक है लिखो क्या लिखोगे लिखो A, D अपान अरे यह यार जो उसमें करें थे A, D, अपान D, B A, D, अपान D, B इकोल उधर साइड से A, E, अपान A, C, चित्र हमने कौन बनाया था फैले दूसरा ही बनाया था न ठीक है, ओके, गुड कोई दिक्कत नहीं है E, C, लिखो E, C A, E, अपान E, C यार, कुछ मिश्टेक हो रहा है देखो, मैं आपको यहां से क्लिर कर दूँ, देखो यह भुजा, A, D बटे में, D, B और यह A, E, बटे में, E, C ऐसे होता है यही है अधारबूत परमिये जो भी आप सिख्यो सभी के मान रखतो बस मान आ जाएगा A, D का, चलो रखतो फटा-फट जो भी है फटा-फट सभी के मान रखतो बच्चा चलो ठीक है, रखतो A, D का मान वहाँ क्या दिया है कुछ नहीं दिया है, तो A, D ऐसे लिखतो गे D, B का मान वहाँ पर आप देखो तो बच्चा कितना दिया है, 7.2 दिया है क्या दिया भाई, 7.2 दिया है सेंटिमीटर अभी नहीं लगाओगे लाइस्ट में लिख देना अंसर में A, E अगर वहाँ से आप देखो तो 1.8 दिया है और E सी देख लो भाई, तो 5.4 दिया भाबू ठीक है, इतना क्लियर है अब हम इधर हल करेंगे नेक्स्ट पर, हम में पता है क्रास मल्टिपल करते हैं तो A, D का गुड़ा करेंगे किस में 5.4 में और 1.8 का गुड़ा 7.2 में करेंगे तो 1.8 इंटू 7.2 ठीक है ना विश्टर पंकाजी समझ में आ रहा है गोबिंद, अर्पित्र पाठी अमन सभी को आ रहा है ना, चलो अब देखो क्या करोगे यहां से A, D वराबर निकालोगे तो 1.8 इंटू 7.2 अपान 5.4 आएगा ठीक है आप एक काम कर सकते हो थोड़ा सा साटकर्ट के लिए मैं आपको बता दूँ यहां पे एक अंग पर दसमलो है यहां पे एक अंग पर है तो आप किसी भी एक संख्या से आप की आप के लिए एक पर दसमलो था इसलिए एक पर दसमलो भी हो जाएगा तो A, D इकल 2.4 सेंटीमेटर इना कितना असान कि आप कुज़िशन देखो कियवार की जाओं पीकिवार पर करमसा बिंदू ईभाइ अव इस्थीत है जैसे कहरा वयसे हम कर लेंगे ठीक है देखो जैसे कहरा वैसे हम कर लेंगे इढर यहां तक दिखना है ना हाँ ठीक है good कहरा तिर्भुज P Q R तो एक triangle हम ड्रा करेंगे ऐसे जिसका नाम होगा P Q R ठीक है इसमें किसी को कोई मुसीबत तो नहीं ना कोई मुसीबत नहीं ना इसमें चलो आप क्या करोगे देखो जिनका इंटरनेट सही नहीं इंटरनेट सही कर लो बच्चा इंटरनेट ठीक कर लो मैं देख रहा हूं देख रहा हूं आप थोड़ा सा रूख जाओ मैं देख रहा हूं हाँ सब कुछ ठीक है गुड है मारकर में थोड़ा सा और इंक डाल लेता हूं ठीक है बिल्कुल टेंसर मतलो चलो मारकर मैं थोड़ा सा और स्याही डाल लेता हूं तब फिर उपर नंबर दिया गया बच्चा जिनको जो भी पूछना महां पर इंक्वारी करो बाबू ठीक है दया संकर जी मैं यहां पर आपको कोई बात नहीं रिपलाई कर सकता हूं सिर्फ यहां पर कलास देख लो बस मैं ब चलो अब देखो ध्यान दो द्यान दो और बढ़िक चलो क्विश्चन क्या कहता है ध्यान दीजीए कहरा कि किसी तिर्बूपूच की जाओं पीकी और पियार पर क्रमसा विंदूin-e-y-a-f इस्थित है हमने क्या बनाया पीकी वार एक तिर्बूच बना लिए अब क्या करोंगे इसके बाद ध्यान दो इसका नाम करण कर दो PQR हमने क्या किया PQR इसका नाम करण कर दिया कह रहा कि बिंदू PQ और PR पर क्रमसा बिंदू EYF इस्तित है यानि जो बिंदू PQ है उस पे E है ये इस पे क्या है बिंदू E है और जो PR है उस पे बिंदू F इस्तित है मतलब यह ऐसे है ठीक है इतना clear है आगे कहता है निमनलिखित में से परते की स्थिती के लिए बताइये कि किया ef qr के समानतर है अब ध्यान देना जो यह लाइन है ef और यह क्योर यह दोनों parallel है या नहीं है यह हमें क्या करना है ग्यात करना है बताना है कैसे करेंगे देखो कल बीपीटी ठेयोरम देखे थे आधार भूत समानता परमिये उन्होंने देखा था ना देखा था ना कि यदि कोई तिर्भूज है जिस पर किसी एक भूजा के समानतर किसी एक भूजा के समानतर अगर कोई कोई दूसरी रेखा खींच दी जाती है तो जो अकृती बंती उसमें क्या होता पता है यह पी इबटा एक्यू एक्वल पी अफ़ापान ई यह एफ आर होता है होता है यह होती है बी पीटी थिओरम डिस्क्रेप्शन में लिंक दी गई अगर उसे नहीं देखे हो तो देख ल हो गए तो समझ में आ जाएगा राभिया जी इंटरनेट की क्वालिटी चेंज होती यह ठीक है यार तुम लोग पागल हो गया एकदम से एकदम से पागल हो गया यह देखो दिख रहा है कि नहीं पहले यह बताओ इसमें दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है ना इंटरनेट नहीं चल रहा आप लोग का, स्क्रीन पर ऐसे टच करो एक बार, टच करोगे, उपर एकदम किनारे तीन डाट बिंदू आएगा, उस पर तुम एक बार जब फिर से टच करोगे नवर्च चत्वा ऐसे आपसन खुलेगा, जहां लिखा होगा, रिपोर्ट, क्वाल लेकिन तुमारा वीडियो रुक रुक के चलेगा, क्यों, क्योंकि तुमारा इंटरनेट नहीं चल रहा है, ठीक है, इंटरनेट तुमारा नहीं चल रहा है, इसलिए तुमें किलियर तो दिखेगा, लेकिन वीडियो तुमारा रुक रुक के चलेगा, तो चिलाना मत, ठीक ह है अब समझ गए ना और दीखने को एकदम क्लियर दिख रहा फूल एचीटी में दिख रहा है यह मैं खुद देख रहा हूं चलो अब मत बोलना कि नहीं दिख रहा है नहीं तो ब्लॉक कर देंगे भाग जाएंसे चलो मैंने सारी बात बता दिया ठीक है हाँ तो भाई चलो अब हम लोग क्या करेंगे इसको हल करेंगे कैसे करेंगे ध्यान दो बाबु लोग सब लोग ध्यान दो बहुत इमांदारी से देखो प्यार से मैंने बात बता दिया जिनको बच्चा को क्लियर नहीं वो क्लियर कर लें ठीक है चलो अब हम क्या करेंगे जो पास NCRT book है वो लोग क्या करेंगे अपना किताब से देखना शुरू कर दे ठीक है चलो किताब से देखना शुरू कर दो अब चलो देखो क्या होता है आगे देखो ध्यान से अब मतलब समझो जो हमारी BPT theorem कहती है वो क्या कहती है BPT theorem आधार भूत समांता परिमिय हमारी कहती है कि इस तरह से अगर मतलब आकृति बनी है ठीक है इस तरह perché बनी है मतलब कोई तरव दिया गया है जिसमें किसी एक भुजा के समांतर कोई दूसरी डेखा अगर हम खींगे देते हैं तो जो आकृति बनंती है उनकी जो बुजाएं है PE upon EQ वो बराबर होती है PF upon FRK तो क्या होती है ये दोनों लाइने समानतर होती है तो हम इसी पे इसको चेक करेंगे ठीक है इसी पे हम लोग क्या करेंगे इसको चेक करेंगे कि समानतर है कि नहीं है इसके लिए हम निकालेंगे क्या आप यहां लिखो हल, हल लिखो, लिखो P E upon E Q, भाई BPT theorem वही लिख रहा हूँ मैं बस, E Q, जो बच्चे BPT theorem नहीं जानते हैं, डिस्क्रेप्शन में लिंक है, देख लो, आगे देखो, फिर बराबर E, ये सोरी, P F upon F R, क्या हो जाएगा, P F upon F R, ठीक है, बस सभी का मान रख दो, सभी का मान रखने के बाद, हल करोगे तुम, अगर दोनों बराबर आजाएगा, तो लिख देना, आता है, पहली स्थिती के लिए E F parallel to Q R, मतलब पहली स्थिती के लिए E F, जो है Q R के क्या है, समानतर है, समझ गए ना बच्चा, क्या है, समानतर है, ठ आप कोई सवाल है, तो बोलो जल दी से, फटा फट बोलो, ठीक है न, आप कोई दिक्कत नहीं न, चलो, चैप्टर नंबर 6 है, चैप्टर नंबर 6 है, चलो, आधार बूद समानता परमियर डिस्क्रेप्शन में लिंक दी गई बच्चा, जाके देख लो, जिनको नहीं 3.9 दिया है, हम यहाँ पर रख देंगे PE की जगा पर 3.9, EQ, EQ 3 cm दिया है, equal, अब देखो PF, PF और FR, सब रख दो, PF 3.6 और FR 2.4, यानि ये 3.6 है, ये 2.4 है, हल कर लो दोनों को, देखो दोनों बराबर आते हैं कि नहीं आते हैं, अगर बराबर आएंगे तो तुम लिख दोगे, कि हाँ, ये QR समांतर है, EF के, और अगर बराबर नहीं आएगा तो लिख देना, ये समांतर नहीं है, चलो लिखो, हल करो, हमें पता है, आप लोग हल करना जानते हो, कल्कुलेशन करना जानते हो भाई, उपर से दसमलों हट आओगे, तो ये 39 बन जाएगा, नीचे एक 0 बढ़ जाएगा, अगर इसमें देखें, तो एक एक अंक पर दसमलों है, 11 डिजिट पर क्या बाबू पॉइंट है, तो एक एक अंक पर है, तो दसमलों आप हटा दोगे, चुकि दसमलों जो है, बराबर अंक पर है, आप हटा स पर ये कितना आएगा, दो से काट लो इनको, नहीं, तीन, बारा से काटो, तो बारा तियां 36, बारा दूना 24, आप ये देख रहे हो, दोनों बराबर आ रहा है कि नहीं, जल्दी बोलो, इक उल है, नहीं बराबर है ना, नहीं बराबर है ना, तो तुम क्या लिखोगे कि नीचे भी दिख रहा है मैं एक लाइन नीचे भी लिख सकता हूं न हाँ एक लाइन में नीचे भी लिख सकता हूं यह लो मैं घेर के लिख दे रहा हूं थोड़ा सा यह उतना करने के बार तुम इसको लिखोगे ऐसे सभी हाँ क्या लिखोगे लिखोगे यहां हाँ इसको पहले यहां एक काम करो इसके आगे जगा होगी कोईश्टक में लिख लो बीपीटी पर्मिये से बीपीटी पर्मिये से जो लोग चाहें वो हिंदी में लिख ले हिंदी में क्या लिखोगे आधार भूत समानता पर्मिये से ठीक है यह बराबर क्यों हुआ बीपीटी थेयोरम से बीपीटी परमिये यहनी हिंदी में आधार भूत समानता परमिये से यह दोनों क्या था यह बराबर था अब यहां आप लिखोगे यहां से दोनों बराबर नहीं आया ठीक है इसका मतलब यह क्या बराबर नहीं है ठीक है है यह ठीक है अताह है अताह है क्या बोल रहा था हमें करने को भई ne EF Samantar QR ये समांतर नहीं होगा क्योंकि ये बराबर नहीं आया ठीक है न बच्चा इतना क्लियर है जल्दी से लिखलो उतार लो सबी बच्चे बाहि समझ में आरा सेखर आवस्थी आराना समझ में हनुमान परसाद अग्रहरी सरवन सिंग बच्चा देखो एकदम मस्त दिख रहा है कोई दिक्कत नहीं बाबू ठीक है सुसील कुमार तुमको नहीं पढ़ना तो तुम जाओ यार कितना देर चलेगा क्या कैसे फालतू की बकाईती मत करो हां क्योंकि जो बच्चे पढ़ने वाले वो पढ़ेंगे अभी तो कलास शुरू नहीं हुए तुम करो कितना देर चलेगा कायी तो लगी है का लगी है तो जाओ पहले करके आओ चालो लिख से से यह बहुत ही आसान है वेरी सिंपल है बहुत ही सिंपल है सामने आपके लगा है लिख लो उसके बाद फिर हम इसको मिटा के आगे बढ़ेंगे एकदम मस्त दिख रहा है कोई दिक्कत नहीं सबी बच्चे यह जान लें यह क्लास रेगुलर पीब्यारे स्टडी 3.0 चैनल प ब्यारे स्टडी 3.0 चैनल जरूर देखें उस पर हर दिन कलास चलती है तो यह पहले कंडिशन के लिए हो गया भाई अब इसमें और भी कई सवाल दिये गये हैं मैं इनको मिटा दूंगा पहला कुश्चन इसमें का बाकी सारा सवाल वही है इसमें सिकेंड पार्ट है अब ह हम सिकेंड पार्ट पे चलेंगे सभी बच्चे चलेंगे हमारे साथ ठीक है ना बच्चा चलो तो यह चीज तो हमें नहीं मिटाना है यह हमें नहीं मिटाना क्योंकि इसी पर हमें क्या करना सब में ठीक है इसी पर हमें क्या करना है सब को ट्राइक करना है तो हमें वह पर मि यह नहीं मिटाना है वाकि यह सब चीजे मिटा देना है कि मुझे यह बता इसमें कितने पार्ट है जिन बच्चों के पास NCRT की किताब है उनको सब दिख रहा होगा कितने पार्ट है और जिन बच्चों के पास कोई दूसरी प्रकासन है मनोहर प्रकासन है, राजिव प्रकासन है, लक्षमी प्रकासन है, कोई भी उन्हें परेसान नहीं होना है क्योंकि सिलेबस वही है भाई, ठीक है आपका तिर्भुच का चैप्टर चलदा, छठवा चैप्टर आप देखो तो प्रशना वली 1, A, 1, B, 1, C, कहीं न कहीं ये सारे सवाल दिये गए है ठीक ना, तो परेसान नहीं होना बिलकुल भी समझने की कोशिस करना चलो, सवाल नंबर दूसरे पर हम लोग बढ़ते हैं आगे दूसरे में क्या-क्या दिया है ध्यान दो भाई, सुभास यार दो जी, ठीक ठाक हो ना, चलो देखो, सिकन पार्ट में दिया बच्चा, P, E, 4 cm, Q, E, 4, 0, 5 cm, लिखो P, E, 4 cm, उसके बाद और कुछ दिया है Q, E, 4, 5 cm, दिया देना, जो जो दिया है मैं वही लिख रहा हूँ, बाकी कुछ नहीं कर रहा हूँ तुमारी किताब में दिया है, हाँ, चलो, आगे का दिया है, P, F, इसमें P, F भी दिया है, 8 cm, और इतना ही नहीं, इसमें P, F, V दिया है वही, 9 cm, इतना क्लियर है ना बच्चा, यह दिया है, अब ध्यान से देखो आगे क्या होता है, बहुत ही प्यार से देखो, यह दिया है, क्विश्चन एक बार फिर से पढ़ो जो नए बच्ची अभी अभी आए हैं, उनके लिए एक बार सवाल हम फिर से P, R पर बिंदू F इस्थित है, तो हमने क्या क्या इनको बिंदू को इस्थित कर दिया, इतना ठीक है, मैंने एक लाइन खिच दिया, जो कि क्या हो गई, QR के समानतर हो गई, भई वैसे भी हो जाएगी, सिंपल सी जैसे कुश्चन में कह रहा था, तो कह रहा कि निमलिकित म नहीं देखे, जरूर देख लें, क्योंकि बिना BPT theorem, आधार बूद समानता परिमिये कि तुमको ये समझ में पक्का नहीं आएगा, ठीक है, तो उसको जरूर देख लेना, और वो जिस चैनल पे है, उसकी लिंक description में है, दूसरा चैनल है, लेकिन क्या है, बहुत अच्छे स पूछना है तो, चलो, इसको भी try कर लो, देखो PE कमान दिया, 4 cm रख दो, तुम 4 cm, जो भी दिया रख दो, फटा फट, ये लो, इसकी जगा पर हमने लग दिया 4, अब देखो EQ, EQ या QE दिया है न, आपर, आप ध्यान दो, QE या EQ को मतलब वही है, चाहे तो हम इसको ऐसे बोले, EQ या QE बोले, दिया तो वही है, तो ये किता दिया, इसको लिख दो, 4.5 न, जल्दी से सभी बच्छे लगा के बता, मुझे आ रहा बराबर कि नहीं आ रहा है, भाई, EQ या QE, 4.5 नीचे रख दो, बराबर, PF, PF का द दिया है, और, F, R या, R, F, मतलब होई है न, भाई, चाहे, F, R बोलो, चाहे, R, F, बोलो, मतलब होई है, तो ये 9 दिया है, बस इसे हम क्या करेंगे, हल करेंगे, हम देखेंगे, नीचे ये कंग पर दसमलो है, उपर हम एक 0 बढ़ाएंगे, नीचे का दसमलो हटा सकते हैं, कलकुलेशन करना हमने सीखा है, हाँ, इसे काट दो, पांच अठे चालिस, पांच नव पैतालिस, इक्वल अर्ट बटा नव, हमने क्या देखा, हमने ये देखा, कि दोनों बराबर है, LHS इक्वल अरह है, है ना बराबर है, बोलो जल्दी से, बोलो फट से लिखो, ये दोन लिखो, फटा फट लिखो, यहां पर मैं असपस्टी करन लिख वारा हम खाना में, कि इतना करने के बाद उसको लिखना जरूरी है, ठीक है, ये सवाल है, ये इसका सलूचन है, फिर ये क्या है, असपस्टी करन लिखना जरूरी है, क्या लिखोगे, यहां लिखोगे, कि अपान एफ आर कि है भाई देखो यह बराबर है ना यहां पर देखो मैंने अभी पहले वाले बराबर कचिन लगा के काट दिया था मतलब बराबर नहीं थी तो क्या लिखोगे अताहा इसलिए इफ जो है क्यू आर के समानतर होगा क्यू होगा आधार बूद समानता परमिये से बीपीटी थेवरम से डिस्क्रेप्शन में लिंक दी गई मैं फिर से बता रहा हूं जो बच्चे बीपीटी थेवरम नहीं देखे वो जरूर देख ले ठीक है चलो तो यह आपका प् कुछ सिकेंड का टाइम है आप इसका स्क्रीन साट ले लो नोट कर लो उसके बाद फिर हम इसका अगला पार्ट करेंगे ध्यान से देखना बहुत ही प्यार से देखना चलो हो गया ना लिख लिए सभी बच्चे आगे बढ़ें चलिए अब ध्यान दीजी अब क्या होगा यह तो आपका हो गया अब इसको मिटा दो क्रिश्चन मैं यहीं से मिटा रहा हूं चुकि हाँ एक बात और चुकि मैं थेखना नहीं मिटाओंगा हर बार लेकिन आप लोग क्या करोगे पहला प्रूब करने के बाद दूसरा फिर इसको अलग से फिर से लिखो गया ऐसे और अरे बीपीटी मतलब वही बेसिक प्रोफेशनल और पर्मिय यह थेवरं ठीक है थार्ड पार्ट पे हम लोग चलते हैं तीसरा पार्ट देखो ध्यान से जो नए चात्र जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन आन करें नोटिफिकेशन की बटन चलो पीबियारे स्टेडी तीन दसंबलो जीरो चनल पे हर रोज तो भाई इसमें का अगला कौन सा दिया है तीसरा पार्ट देखो का का दिया है लिखो सभी पीक्यू इसमें दिया है तीसरा पार्ट पीक्यू 1.28 सेंटिमीटर इसमें पी आर भी दिया है 2.56 सेंटिमीटर इसमें पी इभी दिया है 0.18 सेंटिमीटर और का दिया है इमें एक चीज़ और दिया है वो का दिया है देखो देहां दो आप लोग पी एफ यह दिया है 0.36 सेंटिमीटर यह इतनी चीज़ें यहाँ पर दी गई है अब हम लोग फिर से बीपीटी थेवरम में इनको रखके क्या करेंगे एक बार फिर फिर फे ट्राई करेंगे ठीक है न कोई समस्या होगी तो निसंग कुछ कमेंट करना बिल्कुल टेंसन मत लेना où ब्वाल्टी करके देंगो एक दम स्त दिखेगा चलो आप क्या करेंगे हम लोग्यान दिखिए का ओँ देखो पी.इ कमान दिया है क्या ह हादी आ 0.18 हम रख देंगे 0.18 उसके बाद देखो EQ कहीं दिया है नहीं दिया है अब हमें EQ तो दिया ही नहीं अब क्या करेंगे अब बड़ी मुसीबत आई देखो समझो EQ मतलब ये वाला जो भुजा है में इसका मान नहीं दिया है दिख रहना आप डट डट दिख रहना भई आप तुम यह सोचो कि अगर PQ दिया है और इसमें से हम PE घटा दें तो यह आ जायेगा न तो हम क्या लिख सकते हैं इसको हम लिख सकते हैं PQ माइनस यह कौन समान है PE ठीक है एक लाइन और आगे बढ़ा लेंगे अब जाने दो PQ माइनस PE ठीक है इसका मान अभी रखेंगे बाद में ठीक है ना भीया कुझ भीहारी जी आ रहा समझ में अब ध्यान दो तीन भी है ठीक है चलो अब देखो हमें PF कमान दिया है PF कमान दिया है 0.36 और देखो FR भी दिया है का या EF दिया ओ RF कहीं दिया है EFR या RF कहीं दिया है बोलो जल्दी बोलो दिया है नहीं दिया है यह कहीं दिया ही नहीं है तो क्या करोगे भाईया यह देखो ये नहीं द्या एफर ये हमें द्या ही नहीं है तो हम क्या करेंगे इसको भी निकालेंगे जैसे उधर निकाले थे यानि हम पूरे में से P R थे अगर हम P F गटा देंगे तो एफर आ जायेगा तो हम लिखेंगे P R wsp P F बस हो गया सब कमान रख दो फटाफट निकाल लो इनके मान पहले से रखे हैं तो हम लिखेंगे 0.18 PQ कमान देखो बच्चा दिया है 1.28 दिया है ये 0.36 ऐसे लिख लोगे PR PR दिया 2.56 इसमें किसी को कोई जंजट नहीं है माइनस का PF PF दिया 0.36 हल कर लो बस अगर दोनों बरावर है तो लिख दो के समानतर है ये ये समानतर है और अगर बरावर नहीं आते हैं तो लिख देना नहीं समानतर है बस हो गया चलो यहां पर देखो बरावर बरावर अंक पर दसंबलों लगे हैं तो हम 10 हमलों को हटा सकते हैं बिना कुछ कर रही यह लोग अगर हम यहाँ पर देखें कि का एक मिनट देखो यहां पी-ी कमान रखना था भाई पी िकमान भी तो रखना था ना बाबू धेखो हमने पी की वाद रख दिया पी पी का कौन रखेगा एक मिनट रुक जो पहले उसको भी कर लो कि दियान से देखो पी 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 0.18 क्या दिया 0.18 इसको थोड़ा इधर साइ माइनस 0.18 ठीक ना इतना ठीक है ना आप कोई दिक्कत नहीं न अब इनको पहले घटा लो तब आगे कुछ करेंगे तो यह 0.18 मतलब पहले इनको ऐसे लिख लो ठीक है इसमें से इसको सब्ट्रेक करो चलो घटा की दिखा देता हूं मैं तुम लोग को यह लो 1.28 पॉइंट के नीचे पॉइंट यह 0 है ना घटा लोगे सिंपल सायर आठ में से आठ गया 0 दो में से गया एक दसमलो एक में से 0 गया एक यानि कुल मिला करके फाइनल में आपका कितना आगे 1.10 ना 1.10 आगया इसके नीचे लिखता होगे 1.1 सुने बराबर इसको भी इसमें से घटा होगे सब्ट्रेक करना आप लोग को आता है लेकिन दासमलो में है सो हम बताई देते हैं देखो 2.56 इसमें से 0.36 क्या करोगे घटा होगे यह लोग 205 से जब 3 जाएगा टू नीट 20 आएगा इसको अम्हें से उतार देंगे ये टू 20 अब जो गया हो प्रवेश्य करके देखो क्या हम वराबर है अपस में अब से इसकरा ना यह दोनो बराबर न है न आएंगे नगे बराबर का करके देखलो और फिर बता ज subscribe बताओ नहीं यह तो बताओं जल्दी बोलो हैं बराबर भाबर है हाँ बिल्दकूल बराबर है यह बराबर है नई बाइ सेखर आवेश्थी जी बच्चा लौड के आ आ इसकूल से कलास उपलब्द रहेंगी कही जाएगी नहीन और हमारी कोशिस होगी चेंज कर दिया जाएगा टाइम ठीक है कोसिस होगी बदल दिया जाएगा लेकिन अभी नहीं चलो हम इसे अगर दो से काटें तो हमें पता है क्या आएगा यह 0.18 आएगा और यह 1.10 आएगा मतलब दोनों बराबर हो जाएंगे इसके आगे चाहे हल करो चाहे नहीं कोई करन फिलहाल हेटिंग में रालोगे नीचे लिख दोगे अताहा इतना करने के बाद ध्यान दो क्या लिखोगे जल्दी देखो इतना करन लेने के बाद आप लिखोगे का लिखोगे नीचे लिखो अब हमारे में नीचे जगा नहीं तो मैं बगल में लिख रहा हूं ठीक है अब आप लिखोगे अतहा पी ए अपान एक्यू इक्वल पी एफ अपान एफ आर ये दोनों बराबर है ना लिखोगे इतना बराबर ये है ये इतना क्या है बराबर है इसलिए इसलिए ये इफ समांतर क्यू आर होगा बस हो गया बस खतम हो गया यही करना था ठीक है कोई डाउट है तो नीच संकुछ आप कमेंट करके बता सकतो भाई मिश्टर अवस्थी आ रहा समझ में ना देखो कुछ सिकेंड का टाइम है आपके सामने आप इसे लिख लो जल्दी से उतार लो नोट कर लो उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं ठीक है जल्दी करो बी-पी-टी थेओरम क्या होता है ध्यान से देखो इसको हिंदी में बोलते हैं बुनियादी समानता परिमिये अर्थात इसका मतलब क्या हुआ इसका अगर हम फुलफाम देखें तो होता है बेसिक प्रोपोर्शनिल्टी थेओरम यानि बी-पी-टी ठीक है इसका फुलफाम है थेओरम का अब देखो पहले इसका मतलब समझे लो एक चुली में होता क्या है हमें सिद्ध क्या करना है जैसे अगर कोई इस तरह का इन दोनों का अनुपाद इसके जो दूसरी अपोजिट साइड है मतलब इसके सम्मुक वुजा इसका जो इस तरह से आधा-धा दिया है यानि एई अपान इसी के बराबर होता यह यह एक थेओरम एक परमिये है जैसे इसको ऐसे समझ सकते हम अगर यह तीन सेंटीमीटर दी गई एडी और भाई साहब यह बीडी पांच सेंटीमीटर दी गई है और आपको एई दो सेंटीमीटर दी गई है यह साथ सेंटीमीटर दी गई है तो आप इसे एडी मीन्स तीन और यह पांच इकल एई मीन्स दो और यह साथ इससे आप कुछ इस तरह से परदर्सित कर सकत हो इस theorem की according ठीक है अक्सर जब हम लोग calculation करते हैं exercise वाले तो हमें ऐसे triangle में situation मिल जाती हैं तो इनको हम इस तरह से कर देते हैं तो आप लोग confuse हो जाते हो कि यह कैसे होता क्यों होता है तो भाई अनुपात वाली उसको आज हम प्रूप करेंगे आपको समझ में यह क्या है पहले इसके बारे में इमांदारी से समझ लो वीडियो को कम से कम 10 मिनट देखना तभी समझ में आएगा चुकि यह थोड़ा तो साइड इंडिक्स्टिंग पॉइंट दा अधर तो साइड आडिवाइड इन दा सेम रेसियो प्रूप इट इसका मतलब यह है कि यह कोई तिर्भुज जैसा दिया गया है और उस तिर्भुज में किसी एक बुजा के समांतर कोई दूसरी रेखा खीच दी जाए मैंने क् तिर्भुज पहले बनाया था जिसका नाम ABC था हमने BC के समांतर इसके पैरलल एक भुजा एक रेखा DE खीच दिया उसके बाद क्या कहता है देखो इसका मतलब यह है कि जो यह लाइन आपने खीचा यह इस भुजा AB और AC को बीच ओ बीच में एक निश्चित बिंदू पर क्या करती है पतिछेद करती है कर रही है ना और अगर ऐसा करती है तो हम इस तिर्भुच के आधे इस पार्ट को जो नीचे है इसको अनुपात में और बराबर करके यह और यह दोनों अनुपात में ऐसे लिख सकते हैं जैसे लिखे हैं यह इस थेवरम का मुख्य मतलब है लेकिन इसको हम कैसे लिख सकते हैं क्यों लिख सकते हैं इसको प्रूब ह में करना है तो क्या करेंगे आप इने नोट कर लो जल्दी से स्क्रीन साट ले लो फिर मैं इसको लिखता हूँ चुकि हमारे पास पेज एक है तो मैं इसको मिटाओंगा ठीक है जल्दी करो लिख लो कोई बच्चा कला छोड़ के मत जाना बहुत ही इमांदारी से समझो गिए तो सब समझ में आएगा बहुत मह Bennett से मैं आपके लिए ये कर रहा हूं चलो कि अब देखो दयान दो हमें कुछ चीजे दी गई हैं और कुछ चीजे निकालनी है उन हमें ध्यान से देखना है पर द देखोगिबैन डिया है क्या-क्या दिया है देख से समझो हिंदी-ंग्लिष दोनों language में बताऊंगा डॉंन तवरी गिबन ट्रेंगल ABC तिर्भूज ABC में देखो क्या क्या दिया समझो इसमें इसमें क्या दिया है भूजा DE क्या यह साइड यह क्या है डी इए भूजा BC के समानता रहे भाईया जो साइड DE है वो BC के parallel है तुमको भी दिख रहा है देखो ये है ना parallel ये दिया है आगे कहरा जो कि AB को बिंदू D और AC को बिंदू E पर काटती है simple सी बात है AB इसको बिंदू D पर ये काट रही है रेखाई DE वाली और AC को बिंदू E पर काट रही है है ये दिया है चित्रमें दिया है सिथे क्या करना है हमें ये प्रूप करना है आप लिखो ग़े इंगली स्वाले प्रूब धैट प्रूब धैट क्या AD upon DB AD upon रचना इसमें भी थोडी सी होगी इस फिगर में उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे जल्दी करो लिख लो या फिर स्क्रीन साट ले लो फिर मैं आपको आगे दिखाता हूँ ठीक है जल्दी करो चुकी जगा थोड़ी सी कम है ना चलो मैं अच्छा वैसे कांस्ट्रेक्शन करवा देता हूं ध्यान दो देखो मैं इसी में करवा दे रहा हूँ कांस्ट्रेक्शन ध्यान तो रचना में क्या क्या करेंगे हमें कुछ चीजी इसमें कांस्ट्रेक्शन करनी होगी तब ही हम प्रूब करवाएंगे लिखो ज Healing BE and CD यहाँ पर लिखो आप कांस्ट्रेक्शन में ज्वाइन करेंगे वसे अगर इसको अलग पेंसे कर देते तो आपके लिए ज्यादा बहतर रहता ना रहता ना एक काम करो इसको डाट से कर लो या रेड से कर लो जिससे आपको कांश्ट्रेक्शन अलग समझ में आए की रचना क्या कियो हो मैंने कलर चेंज कर दिया सो आपको लग रहा होगा जो रेड है वो क्या रचना है इतना ही अभी इसमें और भी करेंगे हम क्या करेंगे आंड रा इयफ लंब बहुत एवी लिखो यहां पर लिखो आंड ड्रा क्या ड्रा करेंगे लिखो एफ पैरलल तो हो गया यह परपेंड परपेंडिकुलर होगी यानी यह यहां पर यह फ ठीक है अब हमने क्या किया एक लाइन ड्रा कर लिए जिसका नाम एफ है वो एवी पर क्या है पर पेंडिकुलर रहे लंब वत है ठीक है और इसके आगे अभी और इसमें करेंगे एंड लिखो एंड डीन डीन परपेंडिकुलर एसी एक लाइन और रहेंगे जिसका नाम डीन होगा वो परपेंडिकुलर होगी एसी पर यह यह नंबर तो मैंने खुद से लिखे थे यहां से कोई मतलब है नहीं हां एसी यहां पर क्या हो गया एसी पर परपेंडिकुलर होगा डीन यहनी इसका ना आजी टिए इन लिख दे रहा हूं और यह लिख दे रहा हूं लिख यह लिख दे रह रहा हूं यह को इस अर्यत पिछ दो यह संग जो हुआं छया कि समझाको जो चलो आऴ मैं solution देखोंगा एक नहीं पेच से बहुत जल्दी करो फटा-फट फाश्ट हो गया ना चलो वीडियो छोड़के मत जाना बच्चा पूरा देखो कि तभी समझ में आएगा बीच में कुछ नहीं पल ले पड़ेगा अब देखो solution में क्या करेंगे ध्यान दो इसमें हमारे बहुत सारे triangle बनें आपको दिख रहे हैं तो हम क्या करेंगे ध्यान दो तिर्भूज A, D, E का चेतरफाल चुकि हमें क्या करना है हमें इनको प्रूब करना है कि A, D upon D, B जो है वो A, E upon E, C के बराबर होता है तो पहले हम इनका एरिया निकालेंगे चेतरफाल निकालेंगे तब हमें इनकी जो मुख्य प्रॉपर्टी है वो मिल जाएगी जैसे हमें इनको प्रूब कर पाएंगे आप देखो क्या करोगे फिर लिखो तिर्भूज A, D, E का चेतरफाल चेतरफाल मी जानते हो अच्छा एरिया ठीक है अपान जैसे वो हो रहा था ना बटे में वैसे ए भी होगा लिखो तिर्भूज B, D, E का चेतरफाल अब ध्यान से समझो A, D, E का चेतरफाल यानि A, A, D, E इस ट्राइंगल का जो एरिया होगा क्या होगा हमें पता है का पता है हमें ये पता है कि एक बटा दो आधार गोड़े उचाई ये सूत्र होता है का बच्चाई तो होता है न एक बटा दो आधार गोड़े उचाई ये क्या होता फर्मूला होता है अब देखते जाओ ध्यान से हम क्या करेंगे एक बटा दो आधार देखो अगर हम यह triangle लेंगे A, D, E तो हम सबसे पहले A, D बोल रहे हैं यह हमारा क्या आधार है, base है ठीक है, यह क्या है, base है अगर इसकी उचाई की बात करें तो जो इससे सीधा गई है सीधा कौन सी गई है, बताओ बैसी इंपल सी बात है, यह आधार A, D है उचाई क्या है, E, F है क्या है यह, E, F है, F ही है जो भी समझो, ठीक है तो आधार क्या है, A, D है उचाई क्या बच्चा, E, F है ठीक है, यह होगा एक बटा दो आधार गुडे, उचाई इसी तरह से हम दूसरे में लेंगे B, D, E में, अब देखो, B, D, E, चुकि हम एक तिर्बुजी ये ले रहे हैं, एक ये ले रहे हैं, इधर वाला इसको छोड़ दे रहे हैं, ये ले रहे हैं बस, ठीक है, तो B, D, E का शेतरफल क्या हो जाएगा बच्चा, इसमें भी हो जाए तो B, D, E में क्या हो जाएगा, भया ये B, D, E जो भी समझो, लिखो, एक बटा दो, और ये भी हो जाएगा, D, V, और ये, अगर उचाई की बात करोगे बाबू, तो उचाई क्या होगा, इसमें भी, E, F होगा ना, उचाई क्या होगा, E, F होगा, अब तुम कहोगे, E, F का इसे हो जाएगा, ये तो बड़ा अत्याचार कर रहे हो, ऐसे कहोगे ना, लेकिन आप ये चीज समझो, अगर मैं आपको एक ट्रेंगल दिखाऊं, ध्यान देना बहुत छोटा पर ट्रेंगल है, यहीं पर मैं कहीं रखा हूँ उसको, वैसे वो इसके आकार का तो नहीं है, लेकिन हाँ फिर भी आप समझ जाओगी चीजों को, देखो, जैसे मैं अगर ऐसे मान लूँ, यह तो मेरा छोटा है इस चित्र से, ऐसे, ट्रेंगल इस रूप का है, तो इस तरह से आपका क्या है, आधार कौन सा बच्चा, आधार तो तुमने इसको लिया इसको, अगर मैं इसको ऐसे ना रखूँ आधार, मैं ऐसे कर दूँ, एक बार फिर समझो, मैं आधार को ऐसे ना रखूँ, ऐसे मैं ऐसे कर दूँ, तो तुम क्या बनाओगी पता है, यह ऐसे कर दूँ गद आए, अगर मैं यहाँ पर रखूँ गद क्या जाएगा यह, वैसे भी हमारा जो तिर्बूज एक आगज का छोटा है तो इसका जो उचाई है सीधा यहां खड़ा होके आजाएगा देखना अगर यह पूरा बड़ा होता इस ट्रेंगल के बराबर तो यहीं आ जाथा ठीक है तो इस कारण से उचाई करो इसके बाद फिर आगे चलते हैं अगला नेक्स्ट ट्राइंगल में और फिर आगे बात करते हैं बहुत जल्दी करो बहुत फास्ट फास्ट लिखो आगे बढ़ें कलाच छोड़के मजना अगर समझना सीखना है तो बच्चा अगर एक्जाम में कुछ नंबर पाने है तो मैं बताऊंगा फिर से बताऊंगा लेकिन कलास मत छोड़ना कि मैं भाग जाऊंगा नहीं पूरा वीडियो देखना बस पांच मिनट और अगला इश्टे भी स्टार्ट होता है यहां से देखो अब हमने क्या क्या कर लिया A, D, E and दूसरा ट्रेंगल हमने लिया था B, D, E यानि उपर का ये इतना मैंने पूरा हल कर लिया नीचे का हमने इतना हल कर लिया भी ये नीचे वाला बचा इतना ना या फिर ऐसे बोले मैंने इसको अगर कर लिया थे इधर वाला बचा है तो हम अभी इसको हल करेंगे तो किसमे किसमें देखेंगे A,D,E में यह उपर वाला जो है A,D,E वो तो रहे गई और नीचे वाला क्या करेंगे इसके साथ में जोडेंगे उसका नाम क्या रहेगा पता है C,E,D, ठीक है C,E,D, ठीक है तो A,D,E यहां पर क्या लिखोगे फट से लिखो C, D, E ठीक है चलो लिखो जल्दी लिखो C, E, D ठीक है इसका छेटरफाल बस यही चेंजिंग करने है बच्चा तो जैसे वहाँ पे लिखे थे वैसे फार्मूला लिख दो एक बटा दो आधार गुडा मुचाई इसमें भी बटा दो आधार गुडा मुचाई भाई फार्मूला तो वही रहेगा कुछ अलग तो होगा नहीं चलो रख दो एक बटा दो एक ट्रीक जान लो जैसे अभी करे थे वैसे ही मैं आपको एक ट्रीक बता दूँ एक पटा दो हमें सिद्ध क्या करना उदर साइट में क्या सिद्ध करना एई सिद्ध करना ना बाबु क्या है एए ना भाई सिम्पल सी बात है करकरे अदि भूय बट्ine अगर हम एडी ही ले रहे हैं एक बर हमने इसको अधार लिया था एक बार इसको अधार लेंगे ङ LA थीक यह जमिंप यह प्सको मानूगे यह दिखधां का इमानधारी से समझो कमेंट करो नहीं आ रहा। कुब कमेंड करो में बताऊँगा वह फिर साथ में revenue है जो लम्ब आपने खीच था उसको लिख दो, लम्ब हमने क्या क्या खीच था, Dn खीच था, यह हो गहे, Dn, हो गह, बस कम ख़तम, दूसरा में एक बटा दो, हमें और क्या सिद्ध करना बाबू, नीचे क्या है, Ec है न, नीचे क्या है, Ec है न, तो यह EC और गुड़ा फिर से क्या वही DN जो मैंने लंब खीचा था यहां पर आपका बच्चा कट जाएगा यह एक बटा दो कट जाएगा फाइनल में AE का बचेगा AE आफ़ान EC बचेगा यह equation number second हो गया देको मैंने अभी एक equation निकाला था एक यह आ गया हो गये equation याद रखना बूलना मत अभी इनका काम लगेगा ठीक है जल्दी करो फटा फटा करो उसके बाद आगे बढ़ते हैं मैं बार बार बोल रहा हूं फिर से बोल रहा हूं कलास को पूरा देखना पूरा देख लेना फिर मुझे बताना कि नहीं समझ में आया जब तक लो तो मैं आगली solution करता हूं next page में आगे चलता हूं जल्दी करो हो गया ना सभी बच्चे लिख लिए इसको मैं मिटा रहा हूं अब यहां पर एक बहुत ही महत्तोप्रूर्ट फैक्त आपको देखना है वह क्या है ध्यान से देखो बहुत ही ध्यान से समझो जो लाइन लि एरिया होंगे इक्वल होंगे अब समझो BDE BDE यानि यह तिर्भूज मैं जहां हाथ रखाओं फिर से देखो PDE यह तिर्भूज और दूसरा करा CDE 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 यानि यह तिर्भूज और यह तिर्भूज करा कि दो समानाधार सिम्पल सी बात है समानाधार है समानाधार क्यों है क् यह तिरभुज अगर हम लेंगे या यह तिरभुज लेंगे इसमें तुम देख रहा हो क्या आधार समान हो रहा है कि नी दोनों में समान है और दूसरी बात यह डी यह बेशी दोनों समानतर लाइन जो है वो डीई और बीची के बीच बन रहा है इस तरह का अगर तरंगल बनता है तो उनके छेतरफल बराबर होते हैं इनको मैं यहां बना दू आठिफीचल तरीके से कैसे समझ लो बच्चा अगर इनके बीच में कोई तिर्भूज बनता जैसे यह बन गया एक्ठी और एक्ठी यह बन गया तो तुम्हारा जो यह तिर्भूज बनेगा बैटा यह जो बनेगा और इधर साइड में अगर तुमको एक्स्प्लें करके दिखाऊं यह ट्राइंगल लिख सकते हैं अब आपको समझ में आ गया ना देखो इस तरह से मैंने क्या किया इन दोनों तिर्भूजू के छेत्रफल को आपस में बराबर कर दिया बी डी ए का जो छेत्रफल होगा वो दूसरे ट्रेंगल सीदी के छेत्रफल के बराबर होगा एक्वैसर नमबर तीन हो हमें जो सिद्र करना हम उसके करीब आ गए उत्तर आ गया देखो कैसे अब लेखेंगे क्या समी करण दो से समी करण दो से समी करण दो अभी अभी मैंने बनाया था आप लोगों ने लिखा था वीडियो बैट करके फिर से देख लो क्या बनाया था लिखो एरिया आफ एडी तिरभूज CED का छेतरफल ठीक है यह तुम क्या करोगे ऐसे लिख लोगे ठीक है अब क्या होगा वह यह इसका जो छेतरफल अभी आया था अभी अभी हमने का जो स्टरफल सी इड के बराबर है किह सकते हैं अब इसमें अवर अलग कंसेप्ट देखो समझों यहां से का से देखो को समीकरण 2 से यह इतना आगया, ठीक है, यह ठीक है, लेकिन समीकरण 3 से हमने एक इसका solution निकाला, वो क्या है, इसका conclusion, देखो, मैंने निकाल लिया है, कि जो area of bde है, यानि कि जो bde का चेतरफल होगा, इस त्रिभुझ का bde, is का चेतरफल जो होगा, cedo के बराबर होगा, कि इसके बराबर ced के, मतलब इसके बराबर होगा, तो बच्चा अगर इसके बराबर होगा, तो हम ced की जगहा पर यह bde तो लिख सकते हैं न, चुकि यह बराबर है नहां से लिख सकते हैं इसमें कोई मुसीबत नहीं है तो ऊपर तो कुछ बदलेगा नहीं ऊपर ऐसे रहेगा तिर्भूज A D E का छेतरफल नीचे कर लिखोगे बाई साहब नीचे आप C E D की जगापे B D E लिख दोगे चुकि दोनों बराबर हैं तो आप लिखोगे तिर्भूज B D A का शरी B D A नहीं B D E ठीक है B D E का छेतरफल अब तुम समझने की कोशिस करो समझने की कोशिस करो A D E इससे अभी क्या कंक्लूजन हम लोगों ने निकाला था क्या निकाला था A E निकाला था ना A E निकाला था ना बच्चा A E अपान क्या हो जाएगा फिर E C हो जाएगा तो नों बराबर भी तो हो गए ना यार तो यह क्या हो जाएगा? Ae upon ec. है ना? यह equation number 4 निकाल दिया आपने. हो गया पूरूब, क्या पूरूब हो गया? उत्तर आ गया. Ae upon ec आ गया ना? और equation number 1 से हमने क्या निकाला था? आपने देखा होगा, sumi karan number 1 से पहले, देखो उसको पलटके क्या निकाला था? चलो जल दी कर और BDE था वो AD और BD के बराबर था ना बच्चा और यही same to same नीचे आके फिर से सिद्ध हो रहा है कि ADE और BDE जो है वो AE इसी के बराबर है कि आज डेहर है चोथा समिक्रण में ब्रकशिक पेला में यह देखर हो जब जबकि यह चीज कि Elon ओनों मैं जक्राइब ले ना आप नीचे आप लिख सकते हो हमारे में जगाण深 इसलिए मैं यहां बीचे लिख दूँगा आप लिख सकते हो अतहा सिद्ध हुआ क्या सिद्ध हुआ कि ad upon ये db या इसे bd लिख लो ठीक है सिद्धा फिदा रहेगा क्या लिखोगे db equal a e upon e c ठीक है ये क्या होगे ये प्रूव होगे बच्छा लिख लो अतहा सिद्ध हुआ हैंस प्रूब्ड ये इसको अकृति 6.20 में करा कि d e o q के समानतर है 6.20 अकृति का मतलब ये फिगर आपके बुक में कुश्चन दिया ऐसे इसलिए मैंने ऐसे लिख दिया ठीक है इस फिगर में कह रहा है कि जो बुझा d e है वो o q के पैरलल है d e कहां है भई ये d यहां बीच म के समानतर है पैरलल है आप समझ रहे हो न और आगे d e जो है वह o r के समोंतर है दिए कि यह जो hea पढ़ा है अरे जी से बोलते हैं क्या बोलते हैं उसे बुनियादी समानता पर्मिया से कुछ होता है न देखो उसका लिंक डिस्क्रेप्शन में मिल जाएगा आप सभी बीपीटी थेओरम जरूर देख लेना तब यह आएगा समझ में नहीं तो समझ नहीं पाऊगे बीपीट मतलब यह दोनों यह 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 बुजा जो है इसके समानता है तो कहरा सिद्ध करो फिर दर्साइए का मतलब होता सिद्ध कीजिए या प्रूब कीजिए क्या प्रूब करना है कि एफ जो है वह ओर के समानता रहे मतलब भाई यह रेखा यह ओर के क्या है पैरलेल इसको हाँ गीबन लिखो या दिया है मतलब एक हुआ चलो जो जो दिया लिख लो डीए हमें यह दिया है कि डीए पैरलल है वो क्योंके इतना ही नहीं हमें यह भी दिया है कि डीए अफ पैरलल है किसके ओ आर के ठीक है यह हमें क्या है दिया है देखो हमने जब बीपीटी थेवरम पढ़ा था इसको इधर हम साइड कर दें थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं कुछ मिनट चुकि वह बहुत ही इंपॉर्टेंट है बीना उसके तुम इसको कर नहीं पाऊगे बीपीटी थिवरम कहती है कि यह दिको यही ऐसे तिरभुज बना है और किसी एक भुजा को आधार मान किये है मालो मैंने इस गपोजा को आधार मान लिए इसका नाम बीसी है ठीक है और इसी के समांतर को एक रेखा इस तिर्बूज में खीच दी जाए यह बीपीटी थेवरम बता रहा हूं ध्यान समझ लो बाकी डीटियल में जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है उस पे जाके आप बीपीटी थेवरम पढ़ो 15 मिनट का वीडियो है इस बीसी को हमने बेस मान लिया और इसी के सम इडिया ओधी अपान डीबी यह बराबर होता है किसके एई अपान सी यह एद्टी के क्या होता बराबर होता है यही कहती है क्या बीपीटीटी के थावरम यह कहती है मतलब वही बेसिक क्या बोलते है इसको मैं देख लेता मुझे हिंदी नहीं समझ में आ रहा है आधार भूत समानुपाति का परिमिय यही होती है जो मैंने यहां पर बताया कि अगर कोई तिर्भूज है उसमें से कोई भूजा को बेसमान लो उसके समानतर को एक रेखा अगर तिर्भूज में खीच दो तो जो तिर्भूज बनता है यह कटा हुआ उसकी यह भूजा दु में डी-अपन बेखा वितकर होती है एई अपान Aub bowl आड़ के यही विपीटी तेओर्वम तो हमें खुलमिल आ कि इसमें बीपीटी तेओर्म ही दिखाना है ना यहीं दिखाना है ना करा कि दिखाओ कि DF समांतर है QR के दिखाना है मतलब कुल्मिला करके हमें यह समांतर दी गए हैं हमें उल्टा जो है बिलोम सिद्ध करना BPT Theorem का तो चलो कर लेते हैं उसके लिए हम क्या करेंगे पता है आपको देखो step by step देखना कोई बच्चा कलाश चोड़ के नहीं जाये गार ठीक है अगर इस्टेप बाई इस्टेप देखो कि सब समझ में आएगा और अगर आप चैनल पर नहीं नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन अन करिए वीडियो को लाइक करिए ठीक है चलो देखो आगे देखो हमें इसको सी ग्रीखने की कोशिस करना इधर साइड दिख रहा है कि साइड में बना देता हूं चुकि यहां पर जगा थोड़ी सी कम पड़ेगी तो मैं साइड में बनाऊंगा करें सब्सक्राइब आगे आप समझो अगर हम इस तिर्भूच को थोड़ा सीधा कर दें जो वहाँ पर देख रहे हैं थोड़ा ऐसे वह पिचक गया नगर हम सीधा कर दें बच्चा तो तुमको ऐसे मिलेगा यह बोलो मिलेगा कि नहीं यह ऐसे नहीं ऐसे नहीं पर बढ़ हो गया ना पूरा जो भीच सीधा कर दूं जो ऐसे पिचका है तो ऐसे मिलेगा ना और आभ ही-अभी मैंने यही आपको बताया था कि यह बीपीटी थेवरम है बताया था ना बताया था ना गई अभी बताया था ना जेश्ट तो उसके अकॉर्डिंग क्या है कि पी एपान एक्यू हो जाएगा और पी ही नहीं करना नहीं तो समझ में नहीं आएगा यह बहुत आसान नहीं सबसे टप चैप्टर है यह क्राफ्ट अंत का अब हम लिखेंगे पी ओ क्यू में तिर्भूज लिखो आप सभी जो इंग्लिस मीडियम वाले बच्चे हो लिखेंगे इन ट्राइंगल पी ओ क्यू इसको इसको लिख लो वैसे दी समानतर जो है या फिर दी समानतर है और आपकू कि यह तो मैंने ऊपर लिखा है सबसे ऊपर लिखा ना ओठीज तो जाने दो लिखो हम डारेक्ट कर देंगे पी आपन एक्यू है लिखो पी ए आपान इक्यू इक्वल समझ में आ रहा ना क्या हो जाएगा p d upon d o हो जाएगा ठीक है समझ में आ रहा ना हां तो यह आप कर ले जाओगे ठीक है उसके बाद अगर इसमें कोई डाउट है तो आप ने संकोच बता दो राज देखो किसका फोन आ रहा है उसी का है क्या पूछने के लिए करी देखो बोलो जा उधर बोलो तो यह समझ गये ना आप लोग देखो आप क्या हो गई यह p d upon d o क्या जाएगा p d upon d o ठीक है इतना हो गया यह हो गया आपका उस थिखरम के अकॉर्डिंग ठीक है अब दे लिखो गया आप कोई स्हटक में लिखोगे bpt theorem से यह समीकराण ऐक बन गया यहां रिजन लिख दो नीच sicë by bpt theorem नहीं तो हिंदी मीडियम वाले लिख लें हिंदी मीडियम वाले का लिखेंगे आधार भूत समानुपाति का समानुपाति का परमे से ठीक है यह समीकरन एक बन गया आधार भूत समानुपाति का परमे से एक स्टेप हमारा पूरा हो गया अब बहुत ही प्यार से समझना बहुत ही सीरिसली इसक इधर P, O, R बन रहा है ना वैसे ही तिरभूज इधर भी बनेगा एक पार्ट देखो जैसे मैंने इधर बनाया था यह देखा बीच्वाली मैं हम अभाइट कर देंगे अभी अभी इसको अभाइट कर देंगे सिफ ट्रेंगल देखेंगे बस हां तो ऐसे उधर साइड का बना दिख जाएगा लिख लो चलो देखो अभी यह P, O, R में देखो P, O, R बनाएंगे तो उधर को टेड़ा हो जाएगा अभी मैंने ट्रेंगल बनाया था अगर उसको तुम ध्यान से देखो बैख करके तो वह इधर को टेड़ा था क्योंकि मैंने P, O, Q बनाया था अभी तक तो इसमें क्या करोगे भाई इसको सीधा करोगे तो यह वैसे बनेगा तो इसमें भी वही पर्मिय लगाओगे बीपीटी थेोरम वाली तो यह हो जाएगा P, E, E, O, ठीक है P, E, E, O, देखो चाहे तो इसको लेकिन यहार E, O कहां से हो गया वही इधर सा Q था इधर O था ना हुआ सोरी उसके लिए पता है क्या है मैंने नाम करण में गल्बड कर दिया इधर देखो गलती कहा हुआ है यह हम इधर वाला तिरभूज ले रहे ना भाई तो यह PD है ना यहां पर DF है और हमने EF लिख दिया था यहां पर D हैना इधर वाले के लिए E है लेकिन इधर वाल इस लिए इस ट्राइंगल को मैंने सीधा करके यहां बना दिया है आपको समझाने के लिए तो यह डी एफ ऐसे हो जाएगा बोलो ऐसे हो जाएगा ना और जो मैंने आपको अधार भूत का पर में बताया था यह पी डी अपान डीयो यह होगा ना यह इधर से अगर हम यह उपार लिख देंगे जहां पे मैंने वहां पे लिखा है चलो यह तो समझाने के लिए मैं नीचे आपके लिए ट्रेंगल फिर से इसको सीधा करके बनाया था Bucky WOMAN हाई आपको बनाना नहीं एक जाउम में मैं आपको समझाने के लिए बनाया हूँ का फायदा है फायदा का हो बताऊंगा देखो फार इक्वल ये पीडी अपां डीयो फायदा यह है कि जो अभी कोईसन नमबर फाइस्ट आया था पहला समीकरण अभी उसको आप बैक करके देखो ये समीकरण दो बन गया उसमें भी बच्चा ये पीडी अपां डीयों आया थ और लिए सिर्फ नहीं लिखोगे उतना ही लिखने के बाद आगे लिखो ये तो मैं आपको दिखाने के लिए लिए अब नीचे आप लिखोंगे समीकरण एक वा दो से देखो भाईया समिकरण एक वा दो को अगर आप compare करोगे बराबर करोगे तो इनका दाहिना पद दोनों में बराबर है ये बराबर है ना और तुम हाई स्कूल में पहुँच गया हो तो इतना जानते भी हो तो अगर दाहिना पद बराबर है तो बाया पद भी बराबर होगा तो इसे हम लिख सकते हैं क्या पहला समिकरण ये है तो हम पहला समिकरण का जो भी है उसकव पहले लिखेंगे तो PE upon EQ पहलाआप पहलाबर होगा PF upon Frk या फिर Rfk और अगर देखो तो हमें सरवांगसम क्या करना है बैया बन गया काम आपने वीपीटी थेवरम पढ़ा था ना अधार भूतिका परमिये वो क्या कहता है कि अगर कोई तिर्भूज ऐसे बना है उसमें किसी भूजा को बेसमान के कोई ऐसे रेखा समांतर खींच देते हो तो य इसका मतलब अगर यह सिद्ध हो जाता है तो आप लिख सकते हो क्या नी चे लिख सकते हो आता यह आज है वह समंतर होगा ऑट तभ यह संबह हो है मिटा यह संबह इन्हीं बनना है ना लिख दो यह हो गया हां अब यहां नीचे लिख दो क्यांए उप्रोक्त इस्तिति वीपीटी यह बीपीटी लिखना थोड़ा आसान होता है वैसे लिखो किया बोलते हैं आधार भूती का आधार बूती समान उपाती की परमिय का बहुत बड़ा हो जाता है न तो भी पीटी थे रहेगा बीपीटी परमिय की है बस हो गया है इस प्रूब्ड लिख दो और ही छाठवा कुश्चन ध्यान से देखना, इंड तक देखना, कहरा कि आकरती 6.2 में, ऐसा आपकी बुक में कुश्चन दिया, इसलिए मैंने लिखा है, यह आपकी आकरती है 6.2 जो भी समझीए, इसमें कहरा है कि करमसा, इसमें करमसा, O-P, O-Q और O-R पर इस्थित बिंद बिंदू, कौन-कौन से है करमसा? देखो बच्चा कह रहा है, करमसा का मतलब यह है, कि O-P पर A, और O-Q पर B, और O-C पर C, ठीक है, देख लो तो ऐसे हैं B, O-P अगर हम बात करें, तो इसपे देखो A है, अगर O-Q की बात करें, इसपे देखो A-B है, और O-C की बात करें, O OC तो इस पे देखो, sorry OC नहीं, OR, इस पे बिंदू C है, यह है न, करा यह बिंदू इस परकार से है, कि AB, PQ के parallel है, समानतर है, यह जो यह बुझा AB है छोटा वाला अंदर में, वो PQ के क्या है, parallel है, इसी तरह से करा जो PR है, उसके समानतर यह दूसरा वाला बीच वाला AC है, तो इसमें कहरा, अगर यह, इसके बराबर समानतर है, और यह, इसके समानतर है, तो फिर तुम, क्या इसको, यानी, QR को, BC के समानतर सिद्र नहीं कर सकते हो, क्या, वहिए तो करना है, चली, करते हैं, कि सलोस questionnaire स्टार्ट होता है यहां से यहां पर लिखोगे हम कि हाल में लिखोगे घिवाइं हिंधी ओर लीखेंगे डिया गिबेन और दिया है क्या दिया है यह हमें दिया है एभी पेशल की इसको आप लिखो एभी एभी ब्लाइफ ब्लाश strategies यह दिया है AC Parallel PR ये भी दिया है AC Parallel PR given ओके यह हमें दिया है अब हम क्या करेंगे देखो हमने पढ़ाया BPT theorem आपको पढ़ाया थैल्स theorem जानते हो न अब हम ये इधर साइड का ये हिस्सा लेंगे कहां से यहां से हम ये पूरा हिस्सा निकाल लेंगे इधर वाला ये BQ वाला ये निकाल लेंगे और उसके बाद क्या करेंगे इनको BPT theorem लगा करके सिद्ध कर देंगे और अगर इनको और इनको इधर लगा देंगे तो ये अपने आप बराबर हो जाएगा देखो कैसे अगर इसमें से बच्चा आप ये तिर्भुज ले लो कौन कौन सा O P Q तो इनका structure कुछ ऐसे बनेगा नीचे साइड में देख लो समझाने के लिए मैं बना रहा हूं बागी आप मिटा सकते हो हां चलो समझाने के लिए मैं बना रहा हूं इनका structure बाभू कुछ ऐसे बनेगा भई हां बोलो ऐसे बनेगा इनका structure कुछ ऐसे बनेगा लेकिन आपको थो यह figure में किया नहीं है यह जो ओ है यहां आर ट कैसे इस हमें यह आई यह is यह जो मारे क्राफ़ एदर यह जी जियह आ मैंन हननी दला है जा सब्सक्रास करने ही क्राणीत करीम है यह ज़яж चीज में ऊद्खास एम जा जा प्रणा देले कणो इस जब सा कर दो तो देखो अब आप इन चित्रों पे ध्यान दो बाकी छीजे छोड़ दो फिगर पे ध्यान दो हम तिर्भूज लेंगे बिटा देखो क्या क्या तिर्भूज लेंगे ध्यान देना où फुक्रात मतलब कॉंसा क्ञ जडी चpticत्म एन फ्रीच का छाओज मजने अगव क्या देखो अब 2 यश्जी में काट के इतरकर र्क या जो मैने बॉलें हैं तुमको कम समझ में रहा है वहныхकाइद हला दिखात तिया जैसे इसमें से निकालों मैं इसको कटकिन-क एसमें हाला ठीक है लेकिन इसमें तो बड़ा बड़ा लग रहा है समझ नहीं पा रहे हो यह आईसे उल्टा का है यह उल्टा है ना मैंने O P Q O P Q यहां से लिया O P Q इसको काटके हां रख दिया अब इसमें अगर मैं लगाओंगा B P T थोरण तुम कन्फ्यूज हो जाओगे कहो कहीं से कहीं से हो गया इसको मैंने क्या किया ऐसे पकड़ किसको सीधा कर दिया है सीधा करेंगे तो ऐसे बन जाए गई है समझो जो भुजा यह P Q वाली है लंबि यह देको पैरलल है ना यह नीचे हो जाएगा आपको थेर्फ हर लगर अगर नहीं देखिए और नगरनी देखिए गामन्ट समय आएगा mover मैं आपको दिखा दूंगर आप चलो आगी कहानीद क्या होता है दियान दो बहुत ही प्यार से देखो तदैको में बच्छा तिर्भूज आप लिखो यहां पर तिर्भूज आप लिखो तिर्भूज ओ पी क्यू में ओ पी क्यू में ठीक है इसमें क्या लिख दो बीपी टी पर में से इसमें अगर पर में लगाएंगे तो जैसा कि हमने पढ़ा था कि अगर कोई तिर्भूज में किसी भी एक रेखा के सा मंतर को रेखा की दी जाए तो जो बीच वाली खींचिवी रेखा है वह उस तिर्भूज को इधर की जो बुजाएं हैं उधर की बुजाओं के अनुपात में बाटती ह तो यह हो जाएगा बच्चा ओए अपान एपी इसके करणिंग और अपान एपी इक वल यह दूसरी तरफ की साइडों के अनुपात के बराबर होगा यानि ओवी अपान भी क्यू हो जाएगा ओबी अपान भी क्यू आप कमेंट करोगे तो आपको बीपीटी थिवर्म का ल इसी तरह, जैसे मैंने इधर से लिया था विसे इतने से तो काम चलने वाला नहीं है यह भी और भी चीजें कह रहा था ABPQ के समांतर है इनकी सारी कहान है मनें निप्टा दिया लेकिन अभी यह कह रहा ACPR के समांतर है जैसे इधर BYPQ के समांतर था वैसे इधर वाला ACPR के समांतर है तो बच्चा इसको भी काट के निकालोगे ऐसे अलग करोगे ठीक है? जैसे मैंने इसको किया है तो अब मैं इसको तो बता दिया इतना डीटील में उसको मैं इतना डीटील में नहीं बताऊँगा उसको तुम लोग समझ सकते हो है न? लिखो तिर्भूज O-P-R में लिखो इसी परकार तिर्भूज O-P-R में बीपीटी पर में से देखो O-P-R का मतलब समझो यह तिर्भूज यहां से O-P-R यनि अगर इसको तुम काटोगे फिर बना के दिखाऊं O-P-R इसको काटोगे तो इसका यह पर्ट ऐसे निकल के अलग हो जाएगा तो इसमें भी वही हो जाएगा O-C upon O-R ऐसे तो कुछ बनेगा न? बना के देखो क्या बनेगा? इधर साइड से बनाओगे O-A upon A-P बनेगा और इधर साइड वाला वही O-C upon O-R बनेगा तो लिखो इधर से बनाओ न? O-A upon A-P जल्द लिखो O-A upon A-P जो बच्चे इसके पीछे के वीडियो नहीं देखे हैं कमेंट करके बताएंगे वो पीछे वाले पार्ट देख लेंगे उनको यह सब चीज़ें क्लियर हो जाएंगी ठीक है तो एक सीडियल से सारे वीडियो देखो भाई PBRS Study लाहबाद चैनल और PBRS Study 3.0 चैनल पे सारे वीडियो है यह हो गए यह O-C upon O-R के बराबर होंगी O-C upon O-R जैसे माने उसको इक्स्प्लें किया था जैसे चित्र को बाल बांट बांट के अलग अलग ना यह लिख लो यह आपके इक्वेशन नमर सिकेंड हो गए यह क्या होगे बच्चा इक्वेशन अंगर सिकेंड यहां पे अगर आप एक चीज़ देखो तो आपके एक पद बराबर हो रहे है बोलो हो रहे की नहीं हो रहे बच्चा और ना कौन ओ आप अपने दोनों में आप तो नीचे लिखोगे समी करण समी कर बांस एक्वान सिकेंड से अगर हमारे यह लफ्ट साइड एक्वल है तो राइट साइड भीकल होँगे तो इनको लिख सकते हैं OB upon BQ दिख सकते हैं न OB upon BQ इनको equal कर सकते हैं OC upon OR की अब यहां से अगर आप ध्यान दो जो भी हमारी यहां पर कहानी लिखी गई इनको ध्यान दो अगर OB यह OB और BQ यह बराबर है OC और OR के बराबर है बच्चा तो क्या हुआ फिर यह OR नहीं यह CR होगा यहां पर कुछ मैंने गड़वड किया था क्या यह OR नहीं यह CR होगा देखो कैसे यह OC upon यह CR होगा OR तो फिर गड़वड हो जाएगा यह CR है भई ठीक है यह CR है तो देखो हम सबी थेल्स थेयोरम जानते हैं अगर इनकी जो भुजाओं का अनुपात है उधर के बराबर है तो यह भुजाएं समातर होगी तो अब नीचे लिख सकते हो क्या आता BC इसके नीचे मैं अगर कहा जायतों क्योंकि उपरोक्त परीमिय उपरोक्त इस्तिति वीपीट से अती है प्रेशन क्या कहता है परियोग करते हुए सिद्ध कीजिए प्रूब कीजिए कि किसी तिर्बूच की किनी दो बुजाओं के मद्धबिंदू को मिलाने वाली तीसरी रेखा स्वरी तीसरी जो है भुजा के समानतर होती है मतलब समझो कुल मिला के करना क्या है इनका कहने का यह मतलब है कि जैसे मानलो ABC एक ट्राइंगल है तो इसमें मद्ध बिंदू को मिलाने वाली किनी दो भुजाओं के मद्ध बिंदू को मिलाने वाली रेखा यानि A B और A C के मद्ध बिंदू ये इनको मिला रही नहीं रेखा इसका मद्ध बिंदू D है AB का और AC का मदबिंदू E है इनको मिलाने वाले जो रेखा है कहरा कि तीसरी बुजा के समांतर होती है अर्थाद DE समांतर होगी BC के यह हमें प्रूब करना है यह हमने BPT थेवरम में किया है इसमें और लिखा है आगे ब्रेकट में याद कीजिए आप कागच्छा 9 में इसको कर चुके है है ना क्लिए चलो अब देखते हैं क्या होगा इसमें समझने की कोशिस करो आप लोगा देखो बच्चा इसमें बहुत सारी चीजें हमें पता है वो क्या पता है अगर यह जैसे कंडिसन बता रहा है तो BPT थेवरम से अगर हम देखे तो इसमें हमें बहुत सारी चीजें दी गई है वो क्या दी गई है यह AD यह DB के बराबर है बराबर क्यों है क्योंकि कहरा यह मदधबिंदू को मिलाने वाली देखा यानि यह पहले कहरा कुश्चन में चीपा है कि AB का जो मदधबिंदू है वो D है है न तो AB का अगर मदधबिंदू D है बच्चा तो AD और BD आपस में बराबर होंगी तो आप इन्हें क्या लिख सकते हो इधर साइड में आगे लिखो फटा फट जल्दी से लिखो यहाँ पे हम लिख सकते है AD equal DB इतने में कोई प्राबलम नहीं न AD यह DB के बराबर है तो इसमें तुम एक काम कर सकते हो बच्चा वो यह है कि चाहे को AD को DB के बराबर करो और चाहे तुम इसमें एक काम कर लो AD upon DB equal to 1 कर लो ठीक है यह भी हो सकता है इसको इक question number first मान लो ठीक है इसमें कोई दिक्कत नहीं न आप समझे मैंने इधर साइड का हिसाब किया AD DB के बराबर किया तो मैंने question number first बनाया अब इधर भी ऐसे चलो तो AE AE EC के बराबर होगी क्योंकि अगर E मद्ध बिंदू है AC का तो यह आधा आधा पार्ट में बांट रही है तो इसे आप लिख सकते हो AE बराबर EC लिखो EC परकार EC परकार AE बराबर EC यानि AE बराबर EC बराबर 1 ठीक है 1 का है यार 1 तो उपर हुए ना 2 हो जाएगा ओ सारी हाँ हाँ ये तो ठीक है 1 हो जाएगा ये ठीक है इसमें कोई लफडा नहीं न ना बच्चा आप देखो समझो ये समी करण 2 हो गया अब समझने की आप लोग कोसिस करो अगर आप EC परकार EC परकार देखो तो इसमें LHS इक्वल है इधर 1 है दोनों में तो अगर LHS इक्वल है तो हम लिख सकते हैं कि इसका RHS भी इक्वल होगा समी करण 1 वा 2 से देखो समझने की कोसिस करो equation number 5 टाइड सीकेंड से हम लिख सकते हैं AD अपान DV लिखो बच्चा AD अपान DV इक्वल AE समझने की कोसिस करो आप प्यार से हां देखो लिखो AE अपान कौन सा EC ठीक है नो प्राब्लम EC यह हो जाएंगे आपके बराबर और अगर यह बराबर हो गए तो तो फिर क्या अगर यह बराबर हो गए आपने BPT theorem पढ़ा होगा अब नीचे आप लिख सकते हो इसलिए यह आता हाँ आता हाँ DE DE Parallel BC ठीक है Parallel BC breakout में लिख दो BPT पर्मिये से ठीक है BPT पर्मिये से BPT पर्मिये मैंने पढ़ाया description में देखो link दी गई होगी नहीं समझ में आता यूटूब पर सार्च कर ले न BPT थे और मिल जाएगा इसका क्या मतलब होता समझ जाओगे तो यह प्रूब होगे जो भी करना था है ना कितना आसान कोई confusion नहीं न अगर किसी को कोई doubt है तो आपनी संग कुछ कमेंट करके पूछ सकते हो तो बच्चा इसमें देखो क्या क्या कहे रहा है question में ध्यान दो पहले आप कहे रहा कि एक चतुरभूज मतलब quadratoral जिसका नाम है ABCD ठीक है कहे रहा कि बिकर्ड यानि चतुरभूज के जो बिकर्ड है diagonal परस पर बिंदू ओपर इस परकार पर्तिच्च्च्च्च्च करते हैं पर्तिच्च्च्च्च्च का मतलब होता intersect करते हैं B-sect नहीं intersect करते हैं तो हाँ पर बिंदू O पर इस परकार से इनको प्रतिछेदित कर रहे हैं ये बिस्यक्ट कर रहे हैं और स्वारी बिस्यक्ट ने इंटर्सेक्ट कर रहे हैं कि AO अपान BO है AO अपान BO है ये कहरा है ऐसे प्रतिछेदित करते हैं कि AO BO के बराबर है CO DO के बराबर है यानि ये CO जो है वो D O के बराबर है यह कुछ इस तरह से बन रहा है कुछ समझ में आपको नहीं, देखो अभी सब समझ में आएगा ठीक है A O B O के बराबर है, यह इसके बराबर है इसका मतलब कहने का यह है कि यह दोनों जो यह तिर्भुज बन रहे हैं अब यहां से कुछ नहीं समझ में आएगा लेकिन अभी जो आगे लिखोंगा वो समझ में आएगा यहां पे लिखो दिया है हमें गिवन है A O आपान B O अभी देखो आपको समझ में आएगा C O आपान D O यह दिया ना बच्चा यह दिया है हाँ आप गयस करो अगर इनका आप क्रास मलटीपल करोगे तो यह A O इंतु B D O और B O इंतु C O हो जाएगा यहीजिए इसके माध्यम से तुम क्या लिख सकते हो इसके माध्यम से A O C O को नीचे उपन लिख सकते हो यहीजिए हम लिख सकते हैं A O upon C O बोलो लिख सकते हैं कि नहीं भाई क्रास मल्टिपल करोगे तुम आ जायागा ना उसके बाद इसको क्या लिख सकते हो फिर इस हिसाब से अगर इधर इसका क्रास मल्टिपल करोगे इसका इधर करोगे तो वो भी उधर जाएगा बटे में हो जाएगा यानि वो B O upon D O कर सकते हैं इसको यह लो B O upon D O हो गया अब लेकिन इसे में बहुत चीज़ें मिल रहा है वो क्या मिल रहा है अगर A O upon C O हो जाता है और यह B O upon D O हो जाता है तब यहाँ पर चांसेज बढ़ जाते हैं आपके लिए पता है क्या बढ़ते हैं लिखो ब्रेकर्ट में यह हो सकता है इसमें मैंने कुछ किया नहीं हो सकता है मैंने केवल सीडियल चैंज किये बस ठीक है चलो अब देखो क्या करोगे आप इसमें हमें सिद्ध क्या करना है यह तो दिया है लिखो सिद्ध करना है इंग्लिस में लिखेंगे to prove to prove क्या इंग्लिस में लिखेंगे ABCDE जा ट्रेपवेजियम हिंती में लिखेंगे ABCD मतलब यह जो दिया गया है ABCD वो एक समलंब है यहाँ पे देखो यह दिखाना है दरसाई यह मतलब prove कीजिए लिखो सिद्ध करना है ABCD एक समलंब है समलंब है मतलब trypigium है ओके चलो इतना कर लिए बच्चा देखो अब एक काम करोगे आप एक काम आप यह करोगे यहाँ पर ABCD के समानतर है ABCD के समानतर है बाई ट्रेपवेजियम है तो ऐसे भी या वैसे दिख भी रहा आपको इसमें कुछ कहना नहीं है आप यहाँ पर नीचे लिख सकते हो AB Parallel CD ठीक है आप देखो एक काम आप कर सकते हो इसमें आप construction करोगे थोड़ी सी आप इसमें रचना करोगे रचना क्या करोगे पता है आप रचना यह करोगे बच्चा कि यहां से ऐसे इसको प्रतिच्चेदित करता हुआ आप एक बिंदू खींचोगे जो कि लगबख बीच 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 पर काटेगा यह माल लो इसका मद्ध बिंदू होगा वस तुम इतना माल लो ठीक है यह समझ लेकिन यह तो छोड़ो अब एभी एफ के समांतर होगी और सीडी के समांतर होगी तो नीचे हम लिख सकते हैं यहां पर पहले लिखो रचना यह का इंस्ट्रक्शन लिखो ठीक है लिख लिए हो गया लिख लो चाहिए इसमें एडी के मद्ध बिंदू को बीसी के मद्ध ब लगा ठीक है उसके बाद आगे आप लिख सकते हो एबी समांतर इफ समांतर सीडी ठीक है यह फिर एफ समांतर सीडी कर दो मतलब एक हुआ ठीक है अब चलो देखो अब हमारे पास कई सारी संभावना यहां पर हो गई चित्र मैं थोड़ा सही कर लेता हूं फिकर थोड़ा चलिए रचना कांश्ट्रक्शन के बाद आगे देखिए मैंने फिकर को सुरात दिया है इसमें देखो एडी कमदबिंदू ए दिखना चाहिए इसमें बी सी कमदबिंदू यह आफ दिखना चाहिए जो की दिख रहा है अब देखो आगे कैसे करोग इतना हो गए ठीक है अब नीचे आप लिखो प्रूफ यह पिर मतलब जो भी सिद्ध करना है ठीक है वह हम करने चलता है उपत्ती जैसे लिखते हैं फिर हिंदी में इंग्लिस में लिख ठीक है चलो अब प्रूफ में क्या करोगा बच्चा आप लिखो तिर्भूज यहां पर प्रूफ लिख ल फोगे तो इसमें चीज आपको मिलरा है अगर को अलग कर कि आपको दिखा दूँ तो हमने यहां लगता बहतर्य को समझ में ना अलग कर दूँ देखो समझने के लिए मैं इधर साइड में अलग कर Cash लें के लिए आप देख लो इनको यह कुछ ऐसे बनेंगे जब तुम इसको अलग करोगे यह ऐसे बनेंगे और इसमें ऐसे यह भी जा रहा है रेखा यहाँ पर O है क्योंकि मुझे इतना ही निकालना है A, C और D यह अलग करूँगो तो मैं ऐसे निकलेगा इसका इतना निकल गया ठीक है मतलब नहीं हमें इतना लेना है इसमें अगर हम देखें तो देखो E, O, D, C के समांतर है है ना और एक परकार्सिस की जो सिच्वेशन बन रही वो B, P, T, Theorem के अकार्डिंग बन रही है बन रही है कि एक भुजा के समांतर को एक दूसरी रेखा है तो तुम क्या लिखोगे यहापे लिखो A, C, D में O, E, समांतर, C, D लिखो O, E, समांतर, C, D लिखो O, E, Parallel, C, D ओके इतना लिख लो चुकि नीचे जगा मुझे कम लग रही है अभी जगा है काफी न ठीक है इतना लिख लिया चलो, गुड अभ आप एक काम करोगे आप एक काम क्या करोगे लिखो A, E, अपान B, D A, E, आपान B, D नीचे लिखो नीचे दिख रहा है A, E, अपान B, D Equal A, O, A, O, C A, O, A, O, C कुछ लोगों को समाज में नहीं आ more लिखे लो By B, P, T, Theorem यानि भीभिटी पर्मिये से ठीक है भीभिटी पर्मिये से यह इतना हो गया हिजो तो कमेंट करके बताना आपको लिंक में जाएगी ऺिदिओ । यह हो गये आपके अंगल से नमबर हैस बाशत कर सकते हो या आपके समः करighter नर ह Penet वैसे इसमें से यह निकालें वैसे इसमें से एक त्रिभूज और निकालेंगी और फिर उसमें भी करेंगे दो बन जाएंगे फिर इसको पूरूब कर सकते आसानी से इसको लिख लीजिए चुकि मुझे मिटाना पड़ेगा लग रहा है इसको एरेज करना पड़ेगा तो मैंने मिटाया अभी मैं दिखाऊंगा आप लोग तो कौंपी में लिके होगे न ठीक है तो अब लेगो BCD BCD अगर आप ट्रेंगल होगे तो कुछ इस तरह फे दिखेगा आपको इंटरफेस इफिले मैं इसमें से निकाल के इधर आपको यह समझने के लिए दिखाया इसको आपको नहीं बनाना है ठीक है मतलब हम BCD ले रहे हैं तो हमारा कुछ इतना बनेगा जिसमें हमें O और F का भी काम होगा ठीक है तो इसके अकार्टिंग आप चलोगे अगर बच्चा तो इसमें क्या है देखो OF समानतार है CD के है ना इसमें आप लिख सकते हो O F parallel CD ठीक है और यह तो है ही अगर यह ऐसे situation बनती है तो हम जानते हैं भी PT theorem से यह OB upon DO और VF upon CF ऐसा आप कर सकते हो ना तो लिखो BF upon CF जाए इसको पहले लिख लो BF upon CF equal इधर वाला जो है OB और OD ठीक है यह OB upon OD यह आपका equation number second हो जाएगा देखो मैंने ऐसा इसलिए लिखा है यह BF, CF को पहले ही फिले लिखा चुकि इधर से के side equal हो जाएंगे बाकि आप उसको पहले इसको बाद में लिखो तब भी वह मतलब हुआ ठीक है इतना उतार लो यह आपका equation number second हो गया बच्चा अब ही मैं first number equation आपके सामने ला रहा हूँ अब फिर हम compare करेंगे दोनों की ठीक है चलो जल्दी इतना लिख लो बहुत जल्दी करो अब देखें आपको यहां पे कुछ समझने वाली बात है बहुत इमांदारी से समझना तभी समझ में आएगा बच्चा देखो हमारा जो equation number second है इतना आ रहा है वह आपको दिख रहा है equation number first beta यह आया था AE upon ED ठीक है AE upon ED equal AO upon OC यह आया था लेकिन हमें starting question में given है AO upon BO और CO upon DO यह हमें पहले से दिया है और हमने इसमें अभी कुछ changing किया था AO upon CO और BO upon DO इसको हम कर सकते हैं इसलिए किये थे जिससे आगे हमारे लिए help मिल सके तो इसके according जो दिया है नीचे देखो मैंने लिखा न given इसके according अगर हम यहां देखें तो क्या बराबर होगा आपका सोचो AO OC इसमें भी है OC बोलो या CO इसमें भी AO upon CO या OC इसमें भी है तो हम एक काम कर सकते हैं AE upon ED कर सकते हैं इसको BO DO के बराबर कर सकते हैं क्यों करेंगे क्योंकि हमारा equation number first एक नए रूप में आ जाएगा जो कि दूसरे के similar हो जाएगा मतलब कुछ मिलावट इसमें मतलब इसकी जैसे ही हो जाएगा देखो इ AE upon ED और बच्चा इसको बराबर तुम कर दोगे किसके यह जो बराबर है BO upon DO से ठीक है यह आपका समीकरण 1 का नया रूप बन जाएगा ठीक है समीकरण 1 का new version बन जाएगा यह इस तरह से और समीकरण से से कंपेर करो अगर देखो इसका जो RHS है BO upon OD इसमें भी देखो BO upon OD है कि नहीं है ना यह मत सोचना उसमें DO पहले है वो बाद में आप AB या BA लिख सकते हो कोई फेक्ट नहीं पड़ता ठीक है तो आप नीचे लिखोगे समीकरण 1 यहां पर लिखो समीकरण 1 वा 2 से समीकरण 1 एक वा 2 से हम कंपेर अगर करेंगे बच्चा इसमें भी हमारे RHS equal है तो LHS बराबर कर सकते हैं तो हम VF upon CF equal AE upon ED कर सकते हैं तो तुम यहां पर काम कर सकते हो VF upon CF equal AD oh sorry वो AE upon ED आप कर सकते हो ठीक है यह आपने कर लिया इसमें करना क्या था इसमें यह कह रहा था अगर यह स्थिती बनती है तो इसको प्रूब करो एक समलम्ब है समलम्ब का मतलब होता जिसकी यह दोनों साइड जो है वो समांतर होती है और यह समांतर नहीं होती है यह यह हो गया यह कंडिशन कब बनती है देखो BF कहां गया यह BF upon CF और AE upon ED देखो बन रहा है ना BPT theorem का पूरा नियम बन रहा है कि नहीं बन रहा है उस तरह से नीचे जाके प्रूब हो गया ना लाश्ट वाला जो इक वैसन नीचे बन रहा है तो अब नीचे तुम क्या लिख अगि दखेने जाओ ठीक है इतना सब कुछ करने के बाद यह जो मैं साइड में इत्टास को सम्झाने के लिए दिखायाँ गेरां इतना इसको आपको लिखना यारूरीड नहीं कोई ऐस एतना आप लिख लोगे उसको कुछ नही लिखना है केबल समझना है बसुछ उसको ल पाइरलल टू यह सीडी ठीक है और जब दो भूजाएं यही तो समांतर हो रही नहीं है यहां ठीक है जब दो भूजाएं समांतर हो जाएंगी तो यह क्या हो गया समलंब का एक minimum requirement फूरा हो गई यह सिद्ध हो जाएगा नीचे लिख दो अता सिद्ध हुआ ABCD एक समलंब है अता सिद्ध हुआ ABCD एक समलंब इस साइज 6.3 है वो निर्भार एक इस पर पता है समरूपता पर इधर साइड ध्यान से देखो यह समरूपता मतलब होता है similarity यह इसी पर सारा concept है इसमें तो सबसे पहले हम आपको समरूपता कैसे पैचानते हैं similarity कैसे जानते हैं इसके बारे में बता दें उसके बाद फिर हम आगे बाद करेंगे ठीक है तो बहुत ही ध्यान से देखिए समरूपता की जो कुछ सरते हैं वो मैं आपको यहां पर किसाने कुछ minimum requirement है वो चीज़ें मैं यहां पर दिखा रहा हूं पहली सर्थ है कि उनके संगत को बराबर होंगे संगत को बच्चा corresponding बोलते हैं और यह होता क्या है मैं अभी clear कर दूंगा दयान देना उनकी संगत हुजाए यह कही अनुपात में हो मतलग क्यों समानुपाती ह यह दोनों चीज़ें होनी चाहिए पहले तो आप यह वर्ट समझो कि संगत क्या होता है what is corresponding यह corresponding क्या होता है तो कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट करके बताना हम आपको clear करेंगे ठीक है बच्चा चलो आगे चले अब ध्याम दो जैसे अगर मैं बोलूं कि इसका ना इसका मतलब आप समझो पहले अब संगत का गया मतलब है जैसे कह रहा कि उनके संगत कोन बराबर हो उनके संगत कोन बराबर हो अब मैं आप से पहुंचूं कि बच्चा यह बताओ एंगल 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 एका संगत कोन क्या होगा तो भई एंगल एका संगत कोन उसमें होगा दूसरे वाले फिगर में लेकिन कैसे भैचान होगे देखो इसमें देखो ए है ना भई तीनी लेटर इसमें है यह बी सी इसमें भी तीनी लेटर है पी क्यू आर इसमें का मतलब की corresponding है अब आप इन चीजों को समझने की कोशिश करो अच्छे से कैसे होते हैं देखो आगे बात करें तो बच्चा कोण A कोण A का संगत कौन है कोण P है यह बात ध्यान देना ठीक है समझने की कोशिश करो और अगर हम बात करें कोण B अब देखो एंगल B का संगत क्या ह इसमें देखो यह बी क्या है इसमें दूसरे नंबर पर है इसमें सिकन लेटर क्या क्यों है तो इस बी का जो corresponding है वह यह क्यों है ठीक है समझ में आ इने चीजे कोई confusion नहीं होनी चाहिए बच्चा ध्यान से समझ लो और अगर हम बात करें सी की तो सी का यार हो जाएगा यह ह हो गयी संगत कोण इंगल a का corresponding वी को corresponding angle q & angle r को corresponding angle c यह है संगत कोण ठीक है तो पाली कंदिसन संगत कोण बराबर बर होने चाहिए और इसको आप लोग नोट कर लो इसके बाद हम बात करते हैं corresponding side की संगत भुजा है देखो यहाँ पर है न संगत भुजा है एक यह नुपात में होनी चाहिए मतलब समानुपाती होनी चाहिए तो हम इनकी बात करते हैं चलिए इसको हम इठा देते हैं कोण की बात खतम हो गई अब हम चलते हैं corresponding side पर संगत भुजा पर चलो बच्चा देखो आप समाधेने की कोशिस करिए आप लोग जैसे अगर हम बात करें भुजा AB भुजा AB की संगत क्या होगी तो आप इसमें देखो AB AB मतलब 5 second later इसमें क्या है PQ घरा 5 second में यानि AB का जो corresponding है वो PQ होगी अब वो चाहे जहां भी हो चाहे यह इधर AB इधर है वो उधर है कहीं भी रहे वही पर होगी ठीक है तो हम कह सकते हैं AB की जो संगत भुजा बच्चा वो क्या है PQ है ठीक है और आगे आगे अगे अगे इसमें बात करें दूसरी side माल लो चलो BC BC का मतलब यह हुआ यानि 5L छोड़ के तो इसमें भी क्या करोगे आप 5L छोड़ के यह BC BC का क्या हुआ QR यानि आप कहें सकते हो BC का जो corresponding है QR क्या है QR मतलब इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं होने चाहिए यह BC का हो जाएगा QR इसी तरह से आप AC का करोगे तो बच्चा AC मतलब 5L यानि PR बजाएगा PR मतलब यह हो जाएगा तो आप कहें सकते हो AC का क्या बजाएगा PR यह है संगत भुजाएं आप समझ गया ना संगत भुजा क्या होती संगत क्या होते है किसी को कोई डाउट है तो बताओ जल्दी से चलो फटा फट निकलो भई जो भी नए साथी जुड़े है चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन प्रेस करें और जो पुराने साथी है वो भी क्लास को लाइक करें और लाइक तो भाई हर कोई करेगा नहीं पुरा निचाहज हुई जिससे कि आपको और भी वीडियो मिल सके हो भी बिल्कुल फ्री यूटूब पे तो जल्दी करें आपका अपना कर्तब है चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें अगर ट्रेंगल एबी सी है और दूफरा ट्रेंगल पी क्यू आरहें अगर यहां पर एंगल एक वालू फोटी ठीक लिए बीका 90 नप पर तो अगर हम कर्स्पॉंडिंग एंगल की बात करें तो एंगल एंगल यह दोनों सरवाद समरूप तब होंगे सिमलर तब होंगे अगर एंगल टीवाद करें तो बलचा इंगल वी एंगल क्यू के बराबर है करस्पांडिंग अभी मनें बता दिये कैसे जानूगे एंगल वी क्या और यह बराबर नपेटिग्री अगर आप देखो तो दो एंगल बराबर हें तो आप इन दोनों से भी प्रूप कर सकते हो यह दोनों जो ट्रेंगल दिए गया है, यह similar है, अगल लिखोगे region क्या है, region A, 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 बतलब angle, angle similarity, इस लिए आप इसे निचे लिखोगे, triangle A, B, C, similar to triangle P, Q, R, यह भी क्या है, कंडिसन है, समझ गे न, यह तब जब दो पूर्ण दोनों के क्या हो, बराबर हो, इसमें एक और अभी अच्छी बात है आप इसका थार्ड एंगल भी बड़े अराम से निकाल सकते हो अगर दोनों को जोड़ोगे तो 130 होगा मतलब ये 50 आएगा क्योंकि सबी कौनों का योगपल 100 सी होनना चाहिए वाने टिक जादा नहीं होना चाहिए ये 50 आएगा ये भी 50 आएगा आप चाहो तो तिरपले भी कर सकते हो निकाल के उनके मान लेकिन जो भी दिया मैंने उसके कॉटिंग किया ये हो गया फास्टिव कहरा कि उनकी संगत हो जाए कि ये नुपात में हो अब देख लो इसका मतलब भी समझे लो आप लोग उसके बाद फिर हम आगे बात करते हैं ध्यान देना बहुत ही प्यार से समझे कोई भी जाएगा नहीं कलास को पूरा इंडर तक देखना बीच में इसकी पर नहीं करना अगर आपका अच्छा दस में पढ़ रहे हैं तो यह कब होगा मतलब समझे जब एस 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 सिमिलेटी रूल लगेगा जैसे मैंने आप यह आपको कर्रस्पॉंडिंग यानी संगत पढ़ाया तो अगर हम इसको माने अगर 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 की बात करें तो तीन है और पी की बात करें तो क्या बच्चा पी क्यूज यह गोड़ा यह देख च्छे यह यह चे ठीक है अब मतलब अगर और अगला हर एक साइड को आप देखो मतलब इक्वल होंगी इसमनुपाती का मतलब अभी समझना बताऊंगा नियाँ से हान से कि यहां पर समनुपाती का मतलब हो समझना जैसे राख दूसरी स्टिव कैंने देख?, इसमें के दोनों बाद वाल लेटर इसमें कभी दोनों ले लो QR तो बच्चा BC का अगर देखो तो 3.5 है और QR देखो 7 है तो यह 3.5 यह क्या है 7 है अब मतलब समझते जाओ अभी आप आज से ठीक है अब देखो आगे आगे देखते जाओ पूरा पूरा देखते जाओ अगर हम यहाँ पे और आगे बात करें अगर देखो A B हो गया B C हो गया अब A C A C 10 है और अगर इसका corresponding देखोगे तो P R P R कहाँ है यह 5 है न बच्चा तो यह क्या है 10 है यह क्या है 5 ठीक है अब देखो यहाँ पे आप समझते चलो और आपको चीजें समझ में आ जाएंगी कि यह कैसे है देखिए यहाँ पर समानुपादी का यह मतलब है कि यह जो फ्रेक्शन बना दोनों का बुजा मला करके एक तो तीन तो इसमें का था और छे इसमें का था इसमें का था यह आपस में किसी एक ही गिंती से दोनों कटने चाहिए क्विप्लेटली डिवाइड होने चाहिए यह मतलब है तो अगर इनको देखो तीन से दोनों कटेंगे तीन एकम तीन तीन मत्रे अच्छे अगर इदर बात करें यहाँ से नीचे करेंगे तो क्या हो जाएगा संसामनों अटाइए संसा मुझें संसामनों फिआए तो आपान 5 यह भी एक ही नंबर से दोनों कमपलेटली डिवाइड हो रहे थे मतलब 5 से 5 भी कट रहा था इसमें 7 और यह 3.5 यह दोनों एक दूसरे पे डिवाइड हुए जो कि ठीक है आप समझ गये ना इक बात यहां पे और समझ लो अगर आप लोगों के मन में हो गी समानुपाती इसकशन में नहीं होता वह चीजह भी आप यहां से कलियर कर लो जैसे अगर नीचे साइड़ में में बात करूं थोड़ा साब को दिख रहा है अगर यह 3 6 की जगा पर ब हो सकता है यह 9 सकता है 12 सब्सक्राइब इस तिन नमबर धी मिल घ्रकाइब तब ही वह समूरूप हो गाल नहीं होगा ठीक है तो आप यहां कही हो सकते वाता ट्रेंगल ए बीशी यह कैसे बनता यह सिमिलर टू ट्रेंगल पी कुछ निकरा डिपल स्मूरूपता कहा जो नियम हो में कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके नीशन कोछ हमसे पूच सकते हैं जल्दी से कमेंट करें फटा-फट मैं आपको बताऊंगा जल्दी करो कोई भी अकरती वो एक समान रूप की होनी चाहिए जैसे अगर बात करें इंसानों की तो हम सभी इंसान समरूप होते हैं क्योंकि हम सभी इंसानों में अगर हम मेल की बात करें बॉयज की हम आदमियों की तो उनके चोटे चोटे या पंतलब बिक पकर से बाल होते हैं नाक होत नहीं न क्योंकि गाय है या बक्री है उसका दान्त उसका मूं उसका नाख मतलब सींग भाए अभी यह उती है तो हम लूप समरूप नहीं जाना रहुए ठीक है तो इसमें स्वेश्चन पर चलते हैं देर नहीं करते हुए कुश्चन है पूरा कुश्चन मैंने नहीं लिखा है आप मैं बता रहा हूं जो भी पढ़ना है बाकी यह में चीज है ठीक है कि बताइए कि अकृति 6.34 में दिये गए तिर्भुजों के कि अकृति 6.34 का मतलब इसमें बहुत सारे तिर्भुज दिये गए हैं उसमें का फाइस्ट पार्ट मैंने लिखा है कुश्चन पहले सुन लो जो बच्चे नहीं लिखे हैं जिनके पास किताब नहीं हो लिख लें बताइए कि अकृति 6.34 में दिये गए तिर्भुजों के समरूप हैं एक बार फिर सुन लिजिए करा कि बताइए कि आकृति 6.34 में दिये गए तिर्भुजों के युगमों में से कौन-कौन से युगमों समरूप हैं उस समरूप तक कौसार्टी को लिखिए जिसका परियोग आपने उत्तर देरे में किया है ताथा साथ ही समरूप प्रिभुजों को संकेतिक रूप में व्यक्त कीजिए मतलब इसमें जो सारे ट्राइंगल दी गए घर सारे जोड़े दी गए उनमें कौन-कौन से समरूप है वह समरूप क्यूं है इसका रीजन भी लिखिए और उन्हें समरूप क चिंह लगा करके व्यक्त कीजिए चलिए कल मैंने आपको बताया था देखो कोई भी ट्राइंगल या कोई भी फिगर सम्रूप तब होगा सिमेट्री तब होगा जब उनके यहां तो उनके सभी एंगल इक्वल हूं हां मतलब फिगर जो है आकरती चोटी बड़ी हो सकती है आकार चोटा बड़ा हो सकता है लेकिन उनके एंगल बराबर होने चाहिए और यह फिर अकर एंगल बराबर ना हो तो उनकी भुजाय निसाइड इक्वल होनी चाहिए तब ही समरूप होंगे जैसे एक प्रकार सिए अलग है बनावाट एक जैसे होनी चाहिए अगर मैं बात करूंए का और चोटा फ़ेंगल बना दूं तो यह इसके सम रूप है दोनों क्यों कि यह बीगोल नूमा मतलब उनका आकरती जो है यह जैसी ही होनी चाहिए ठीका से पीक जैसा होना चाहिए तो यह क्या सम रूप ह समझ गया अब देखो कि कुश्चन पर जलते हैं बच्चा यहां पर कुश्चन देखो अगर हम बात करें एंगल आप देखो एंगल दूफरे ट्रेंगल में देखें इसका अगर करस्पॉंडिंग तो एंगल पी के बराबर है एंगल बी एंगल क्यों के बराबर है यह चीज लिखने को बोला था एंगल सी एंगल आर के बराबर है इसलिए आप नीचे यह यह लिखोगे क्या लिखोगे ध्यान से देखो एंगल एबी सी क्या एंगल एबी सी यह कांगरेंस टू किसके ओ सुरी कांगरेंस नहीं सिमलर किस ना ठीक है ये पी qr बस हो गया यह दोनों समरूप है क्यों है कौन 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 यह फिर ऐसे नीचे लिख सकते हो हां बरेकड में लिख दो बाई ए-備族 ओ- मैं आपकी सामने शाजनों वे टका रहा हूं जल्दी से आप यंको नोट कर लो यह तो से पहला है और अगर पहले में देखिए ओधाईट में जो साहीड दी गई हे अभी वो 2 सेंटीमीटर है और सब Condition इस तरह से मीन है q4 भी सप्वार्द है को बीदो तिरफुज समरूप हो सकते हैं यह इनकी जो और 사id रहे वह समानूपाती हो समानूपात में हो या फिर एंगल एक्वल हो इसमें है हमें प़ास एंगलgeois है नहीं तो हम साइड की कंपेर करेंगे रहें कि लेखो यह आइसमानुपाती का मतलब यह वाटचा कि जैसे अगर सभी side का compare करें जैसे मैं आपको करके दिखाऊंगा तो समझ में आएगा एवी अपन इसमें का एवी लिया इसमें का corresponding side आप दो ले सकते हो कौन-कौन जो दो से यह तीनों है न फाइब फॉर शिक्स दो से कंप्लेटली डिवाइड हो जाए तो देखो दो से तो छे भी कट जाएगा है अगर हम मनले एक मिनट के लिए सब करो कि हम चलो ए भी और ये पी-Q ले लेते हैं तो बच्चा यह इतना हो जाएगा इस तरह से आप नूप जाएगा नूप जो को देखो पीकी कमांद 6 कटना चाहिए उसी खुलेंगे ठीक है उसका संगत वही होता है मतलब दूफर नहीं लेना ठीक है जैसे इसमें देखो दो से अच्छे भी कट रहा था चार भी कट रहा था मैंने छे ले लिए ठीक है लिकिन अब 2.5 के करस्पांडिंग आप वही साइड लोगे जियों पूरा पूरा कट जाए तो 2.5 से नहीं कटेंगा यह मतलब कोई भी नहीं कटेंगा इसका मतलब कौन कटेंगा यह कटेंगा न 2.5 से देखो यह कटेंगा पहले हैं समझो भी यह सही नहीं हो रावी लिखना मत यह BC upon VR तो यह 2.5 अपान यह 5 हो जाएगा इसको आप 0 हटा होगे बागू तो यह 50 आएगा मतलब एक बटा दो आएगा आप देख रहे हो यह वानपां थी वानपां टू अलग अलग आ रहा है मतलब यह बन नहीं रहा सिस्टम तो क्या करोगे आप समझो ऐसा देखो सिस्टम हम बनाने की कोशिस करेंगे कि जो 2 है पहले जो 2 मैंने लिया था इसके फास आप संथा यह 2 को हम 6 के साथ भी सेट कर सकते हैं 4 के साथ भी कर सकते हैं हमने 6 के साथ देख लिया बराबर नहीं आरा सेटलमेंट नहीं हो रहा है तो हम क्या करेंगे AB इसको हम 4 के साथ सेट करेंगे QR अब दे देना बी-सी का हम किसके साथ सेट करेंगे पी-यार पी-यार तो बी-सी टू-पॉइंट-फाइफ पी-यार है फाइफ फाइनल में गटा दो आएगा भी मैं हल करके दिखा दिया था दोनों जो इनके अनुपात हैं भूजाओं में वह बराबर आए ने दोनों अभी तीसरा दे तτίनों साइड के जो अनुपात हैं वह बराबर हैं हैना बराबर तो आप नीचे कह सकते हो क्या सकते हो वी चलिखको आप इसलिए सो में ट्राइंगल कौन कौन से धेहां देना किस-किस ट्रेंगल की बात हो रहे वच्छा आ देखो इसमें आ बी सीन आप कह सकते इफ लेट रेंगल A B C यह कांगुरेंस टूट को इसमें पी क्यू आर मत लिखना सीधा-फीधा गरबढ हो जाएगा सबसे पहले आपने कौन सा लिया था बाभू के इसमें सबसे पहले कौन साल लिया था आपने क्योन लिया था हां यह निए आपकी स्टार्टिंग कहां से वी थी श्राटिंग यह से हुई थी अब पहले लिया था नहीं लेकिन इसकी स्टार्टिंग कहां से उई थी कि ओर फिना यह देखो क्यों लिए तौ यह कंग्रेश्मिस के क्यों आपी के ठीक है यह बात रखना रहना क्यों इस गड़बहाना नहीं देखो कैसे हमने अगर इसमें अलग हलका करें तो ए भी ए भी का हमन फिस्ट का प्यार के साथ लगाया था प्यार्ण कि देखो हुआ यह बीसिया लाइश्ट से दो इसवेविन न सुर्ट बन रही है कि अज़िकष def 2019 का दिने ना है मतलब पहले वाला और लाइश्ट साइड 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 समरूप था नियम से यह दोनों क्या है सभी लिया समरूप है तो इस तरह से आपने इसको भी कर लिया शिकंड कोई लेके मैं आया हूं बहुत ही प्यार से देखिए यहां पे फिकर बना है यहां पे चीजें लिखी गई हैं पहले हम प्रकाश्चन को कारी होनी चाहिए वो मैं बता रहा हूं उसके बाद फिर मैं सवाल पर चलूँगा जिससे कि आपको कोई परकार की समस्या ना हो हम सभी पढ़े हैं आपको पता भी होगा कि अगर कोई लाइन सीधी सीधी है आप इसको जानते हो ना तो बच्चा इस पर अगर हम एंगल की बा बन जाएं तो आपके क्या विचार होंगे अगर हम अब ध्यान दीजिए मानलो कि मैंने इसका नामकरण कर दिया A B C D ठीक है अब ध्यान देना अगर हम ऐसे बात करें यह इतना पूरा जहां हमारा यह पैन जा रहा है तो यह पूरा 180 का कोण है 180 का है न लेकिन अगर इसमें से इतना निकल जाएगा जो इधरफाइड में जा रहा है तो क्या होगा पर उसमें से कम हो जाएका ना कम हो जाएका ना यानि हमारा जो टोटल अगर यहां उपर वाले में बात करें मानलो पी यहां पे क्यू मानलो चलो यहां पे आर ठीक है अगर हम इस लाइन की बात करें इसकी तो यह क्या है एक परकार से इसको आप मान सकते हो एंगल फी क्यू आर बराबर एक सोसी है क्या है एंगल पी की वार एक सोसी है पी क्यू आर बनलो सीधा फीदा ठीक है अब यहां पर एक बात समझने की कोशिस करो बच्चा अगर बी सीडी लोगी तो एक सोसी है एंगल BCD क्या है यह 180C आप लिख सकते हो लिख सकते हो ना बोलो है कि नहीं सिद्ध फीद लाने 180C है लेकिन यहाँ पर अगर हम 180C की बात करेंगे जैसे कंडिशन है यह एक लाइन खीचने के बाद तो आप क्या करोगी क्या करोगी पता है आपको देखो द्यान समझो पूरा तो 180C ह यह इतना बीच में इसमें आ जा रहा है यानि हम इसको ऐसे कह सकते हैं क्या कह सकते हैं कि यह B और C और A चाहिए ऐसे ले लो A C B और प्लस यह इधर वाला जो बच रहा है इधर वाला हां A C D दोनों को जोड़ेंगे तो 180C होगा बता होगा कि नहीं यह वने वनेटी यहां लिखा तोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है लेकिन यह मैं समझाने के लिए लिखाओं कि यह पूरा वनेटी है ठीक है और लेकिन हां अगर सिर्फ इतने की बात करोगे सिर्फ इतने क सिर्फ इतने की तो वह कितना होगा 180 से इधर वाला गटाने के बाद वाएगा देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट है यह पहले इससे समझे लो फिर कुश्चन करेंगे हम बहुत ही प्यार से समझे लो इसको ठीक है ना बच्चा देखो समझो इधर साइड में समझो यह पू उधर वाला जो एंगल है A C D एंगल A C D बराबर 180 हम लिख सकते हैं कैसे क्योंकि मैंने दोनों जोड़ दिया हां अगर मैं आप से बोलूं कि बच्चा यह स्सी है यह स्सी है तो हमें यह बताओ कितना होगा तो आप कहोगे सिंपल सा है भाईया यह एक्स का स्सी रख दो यह यह उदर जायागा घड जायागा तो आपको होगी सौन्स का है यह अगर यह सौका है एकसी का है तो टोटल एकसा सी हो गया यह चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए ठीक है कैसे इनको बांटा जाता चुकि अभी इधर साइड में कुछ ऐसे ही होने माला है यह बात आप है जो आपको आने बहुत ही इंपॉर्टेंट है अगर नहीं आएंगे तो फिर आपके लिए यह लफड़ा हो सकता है मतलब आपको समझ में नहीं आएंगी चीज़ें देखिए समझ यह जैसे आपने पढ़ा होगा सुना होगा अल्टरनेट अंगल पढ़ा है कि नहीं एक अंतर कौन कि मालो यह लाइन हे है समञंतर है अगर इसे कोई एक गारेखा जाती है तो एक जो आपने यह यह एंगल बनते हैं यह मालो C और यह मालो D यह एक अंतर कोन होते हैं जिसमें अंदर जितने भी लाइन के हैं जैसे देखो यह लाइन है ना बच्चा लाइन के ऊपर और इफ लाइन के नीचे जितने होते हैं वह इंटीरियर एंगल होते हैं अंता है और जितने इसके ऊपर होते हैं जैसे मालो य यह पी है यह क्यों है यह मालोर है और यह दूसरे के जैसे अगर हम बात करें एंगल एउ एंगल बी आपसमें बेर कोगा आप लिख सकते हो एंगल एक वी इसमाल में ठीक है एंगल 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 दी यह बात याद रखना मतलब तिरियग रेखा के दूसरी साइड और उसके सम्मुक भूजा के सामने मतलब A के B और C के D बराबर होगा, ठीक है? अब यही चीज अभी इधर साइड यूज होगा, इसलिए मैं इसको बता दे रहा हूं, थोड़ा सा कंसेप्ट, समझ गे न, इसको लिख लो जल्दी से वीडियोरों के आगे मतलब जो फिगर दिया, इसे 6.35 आपके बुक में लिखा है, कहरा कि तिरभुज O, D, C, सम रूप है O, B, A के, O, D, C, मतलब यह तिरभुज छुटका वाला O, B, A के सम रूप है, O, B, A, यानि यह जो नीचे वाला छोटा ट्रेंगल है, यह दोनों क्या है? सम रूप है, सम मतलब मैंने आपको बताया था, जिनके रूप एक समान हो, यह, यह क्या है? यह तो सरबांग सम है, क्योंकि यह बराबर हर चीज में, लेकिन अगर सम रूप की आपको मैं दिखा हूँ, तो यह सम रूप है, है तो छोटे बड़े, लेकिन इनके रूप एक समान है, इनकी ब हर लिखने के बाद लिखो दिया है, जो दिया है, मैंने उसको लिख लिया, अब ज्यादा टाइम ने लगने माला है, देखो, सिंपल सा है, इसमें बच्चा आपका दो एंगल दिया था, C, D, O, और P, O, C, दिया था, ठीक है? अब देखो, अगर आप प्यार से देखो एक सीधी रेखा है, D, O, B, एक सीधी रेखा है, तो आप यहां पर क्या करोगे, यहां पर लिखोगे, आकरती से, आकरती से, आकरती से मतलब दिये गए चितर से, चाहे तो ऐसे लिख लो दिये गए चितर से या अकरती से, ठीक है, यहां पर लिखो, दी, O, B, एक रेखा है, ठ तो अब यह एक रेखा है तो अभी-अभी मैंने आपको दिखाया था कि जो बच्चा एंगल DOB होगा, सीधा-सीधा वो एक्सोसियंस का होगा, होगा ना, एक्सोसियंस? तो भईये ये DOV एक्सोसियंस है सीधा सीधा अगर आप इस पर देखो तो इस पर कितने एंगल बने है DOV पर सीधा सीधा अगर आप देखो तो इस पर कितने एंगल बने है इधर साइड ले लो तो एक तो इधर ये बन जाएगा अगर मैं इसको यहां से निकाल दूँ तो आपको क्लियर होगा मैं साइड में निकाल के बना के दिखाता हूं एक मिनट रुख जाओ थोड़ा सा कि देखो अगर इनको बाहर निकालोगे तो कुछ इस तरह से बनेंगे इनको ध्यान दो यह मैंने बाहर निकाल दिया हां यहां से मैंने निकाल दिया टी ओ बी और इस पर देखो यह सीधा फिदायक जा रहा न वच्चा तो आप कह सकते हो कि डी ओ बहुफ है और प्लस ओ भी बरावर एक्ससीयंस वह तो यहां पर आप क्यालेक सकते हो यहां पर एक्सकते हो एंगल दी ओ O, C, धन, एंगल, C, O, B, इक्वल, एक्सोसियंस, ठीक है, इतना क्लियर, इतने में किसी को कोई लफडा नहीं ना बच्चा, आप इसको मिटा दे रहा हूं है, इसका काम हो गया, खतम, आप देखो, यहां पे ध्यान दो, आप, D, O, C, अगर हम यहां पर देखें, तो हमें कु तो 125 दिया है कि नहीं, पहले यह बताओ, दिया है ना, इसमें कुछ, एक तो दिया है ना, देखो कौन सा दिया है, अरे भाई, D, O, और C, इसमें तो O नहीं दिया है, लेकिन हमने जो दूफरा लिखा था, C, O, B, इसमें देखो O दिया है, तो यहां पे हम लिख सकते हैं, D, O, C, धन इसका मान 125 रख सकते हैं, एक्वाल 180 अंस, तो बच्चा यहां से जब निकालोगे, यह 180 है, इसको प्यार फी लिखना, सुन्दर सा, यहां से जब निकालोगे, तो एंगल D, O, C, बराबर 180 माइनस 125 बराबर 5 बनाएगा, 55 तो यह कितना है का 55, आगे देखो, अच यह जो मैंने डाल-लाल किया देखो, यह 25 बनाएगा, ठीक है, ध्यान से देखो, यह कितना आएगा 55, यह 55 बनाएगा ध्यान देना मैंने छोटा फ़ लिखाए, ठीक है, आप कोई दिक्कत नहीं ना, अब अगर आप एक बात ध्यान से देखो, तो यह तिरभूज D, O, C, इ अब हमें ज़्यादा देर नहीं लगानी, इसलिए हम बहुत जल्दी करेंगे, देखो आप ध्यान दो बच्चा, यह ट्रेंगल D, O, C, इस तिरभूज में आकर देखो, तो दो कौन दीए, हमें एक निकालना है, हम क्या की, तिरभूज की तिरभूज की तिरभूज की तिर दिया था एंगल, O, कमान, अभी हमने 55 निकाला, 55 निकाला है, एंगल C, कमान, हमें निकालना, यहां से हमने निकाल लिया, ठीक है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, अब बच्चा, अगर यहां पर आप यह लाइन देखो, यह जो आई है सीधा-सीधा, C, O, A वाली, यह तो यह ऐसे बन रही न, अगर हमें एंगल C, कमान, यह पता चल लगया, तो एंगल A क्या होगा, बताओ, यह एक आंतर कोण मैंने भी बताया था, तो एक आंतर कोण आपस में बराबर होते हैं, इसलिए एंगल A भी क्या होगा, बराबर होगा, आप यहां पर लिखो, चलो एंगल C, इकवल एंगल A, यह बराबर हैं, क्यों बराबर हैं, बरेकट में लिखो, एक आंतर कोण, ठीक है, एक आंतर कोण, यह फिर अंतर कोण, ठीक है, दोनों लिख सकते हो, चलो, यह अंतर कोण है, तो आप यहां लिख सकते हो, इसलिए, एंगल C, बराबर एंगल A, ब अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आपनी संकोच कमेंट करके हम से पोच सकते हैं यह आपका फाइफ ध्यान से सुनिए कहरा है कि तिर्भूज PQR की पुचाओं PR और QR पर करमसा बिंदू YS और T इस परकार से इस्थित है कि कोण P कोण RTS है ठीक है और दर्साने को कहरा है दिखाने को कहरा है कि दिखाओं की तिर्भूज RPQ यह सिमलर है समरूप है RTS के ठीक है RPQ RPQ मतलब यह जो पूरा बड़ा वाला तिर्भूज है यह RTS के समरूप है दिखाना है RTS मतलब यह दोनों तिर्भूज को हमें समरूप दिखाना है तो चलो सिम्पल सा है लिख लेते हैं कोई बहुत बड़ी बात नहीं है चलो लिखो जो जो चीजें दी गई हैं उनको लिख लो आगे चलो जल्दी लिखो तिर्भूज देखी मैं चीजें बोल दे रहा हूं उसके बाद लिख के दिखा दूँगा ठीक है जल्दी लिखो तिर्भूज पी क्युवार में भुजाओं पी यार और क्युवार पर क्रमसा बिंदू या सर्टी स्थित है इसलिए एंगल पी बराबर एंगल आर्टी यस यह दिया गया है देख लो देखिए यह चीजी दी गए थी बहुत ही सिंपल था मैंने जो बोला उसको दिखा भी दिया चुकि हाँ आप लेखो तिरहुज आर कि यह तिर्भूज आर सिंपल है बत्चा इसमें इंगल पी इंगल आर्टी यस के बराबर दिया न तो लिखो angle phi equal angle rts bracket में लिखो given ये दिया है ठीक है इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है और इसमें एक चीज़ और दिया है angle r बराबर angle r ये क्यों भीया? ये common है क्या है बाबु ये? common है क्यों? जब हम angle r p q लेते हैं मतलब पूरा बड़ा वाला तिरभूज लेते हैं तब भी हम angle r का यूज करते हैं जब हम angle r st बोलते हैं तब भी हम क्या करते हैं इसका r का यूज करते हैं दोनों में common है ठीक है? और अगर दो कोण ये common इस तरह से हो गए तो भाई simple सी बात है ऐसे मानलो अगर ये common और ये common बराबर है और इसमें भी अगर वही हाल हो जगाई ये common बराबर हो मानलो कि ये common पचास संट का है और ये चालिस संस का है तो पचास चालिस कितना हो गया? दूसरा भी 90 का बचेगा है न? वही हाल इहां भी होगी अगर ये माझन लो 50 का होगे,40 का होगे, दूसरा क्या बचेगा? वह भी, उतने का होगी बचेगा मतलब अगर कोई दो तिर्भूच है, लून के दो नीचे लिख दो प्रूब्ड अतहां सिद्ध हुआ है ना कितना आसान बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था उपर देखिए दिख रहा है आपको या कह रहा है प्रस्न में कह रहा है बच्छों कि आकृति 6.38 में आकृति 6.38 का मतलब इस चित्र में यहां पर तुम्हें दिख कर आए दिख के सीर्सलंब गर्वट करते हैं एक बार फिर से समझ लेजिए ते आकृति में इस आकृति में अं पलाब इस फिकर में C A B C के सीर से लंबर A D यह दोनों रेखा यह दोनों बिंदू है A और D ठीक है यह रेखा सीधा प्रिदा है A D और E C E कौन सी है A C E यह सीधा यह दोनों क्या कर रहीं भाईया बिंदू B पर पर परती छे रित कर रहीं मतलब इन्हें सेट कर रही न कर रही है क्या कर रही है अब भी सेट बता हूँ जी मैं जानों पति शेर कर रही है तो कहरा दर्स आईए मतलब शिद्ध कीजिए कि पहला फिर फूज A E P A E P मतलब यह इतनी जो फिर फूज आ है फिर से देखो A E P और C P C E P यह दोनों समरूप हैं मतलब यह तिर्भूज और यह तिर्भूज क्या है किमिलर है यह प्रूब करना है है ना कितना आसान चलो लिखो सीर से लंब एडी और C परसपर बिंदू P पतिछे लिद करते हैं साब आप लिखिए हल परसपर बिंदू P पतिछे लिखो भई आगे लिखिए ना लिख लिए अप लोग से जल्दी से फटा पर लिखिए हैं टाइम ना लगाओ सिर्थ लंब एडी और C परसपर बिंदू P पर पतिछेद करते हैं तो इसमें पहला इसमें चुकी चार बाते सी देखनी है पहला मैं लिखता हूँ ठीक है सिर्भूज A, E, P A, E, P ध्यान से देखना A, E, P और दूसरे ट्राइंगल C ठीको और सिर्भूज T, P में ये D है, D for dog क्या दखना रखिए T, P में इसमें क्या है बिटा देखो, यहां से द्यान से देखो A, E, P जो है यानि जो कोण E है यह कोण ध्यान से देखो देखरा न A, E, P बराबर P, D, C बराबर एंगल P, D, C ये क्यों बराबर है क्योंकि परतेक 90 अंसका है परतेक क्या है नाइन्टी है अभी बताता हूं देखो इसमें ये एंगल क्या है 90 है ना इप में ध्यान दो ए ये 90 है और पीडीसी पीडीसी इसमें देखो तो आपका ये एंगल डी वाला भी क्या है 90 क्यों है क्योंकि ये सीधा-फीदा इस पर परतिशेद कर रही जा करके तो ये डी क्या ये भी 90 बन क्या बराबर क्योंकि दोनों क्या है 90 है इसलिए क्या बराबर आगे देखो तो दिखिए नीचे लिखिए अंगल एपी जान देना अब ये इस एंगल पी पे जाएंगे ठीक है किसमें कौन से तिरभूज में ध्यान देना एई पी वाले में दिखो ऐसे एपी इस फिल सब्सक्राइब और दो ne और दो यानि इसमें और इसमें अगर आप ध्यान से दो यह देखो तो यह एंगल किस वाले में और दूसरे वाले में यह वाला परकार से आपको क्या लग रहा है अगर यह दोनों क्या बराबर हो गए तो आप लिख सकते हो पौण कौन समरूप था कि अब जगा नहीं तो मैं आगे लिखूंगा कि इसलिए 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 तिरभूज ए इपी कौन सा था वही दो यही तो था ए इप समरूप है सी डी किन्द बना दो कि यह पहला हो गया जो इसमें चार सिद्ध करना था पहला पार्ट हो इतना लिखिये चल दी नोट करिए इस पहले इतना करना है फिर इसको लिखना बहुत से ध्यान से देखो गया तब ही समझना आए इसका नेक्ट पार्ट सिकेंड देखो इसक्रिन पे कि अध्यान दीजिए आगे बहुत देखना भाई का कह रहा है कि तिर्भूज ए बीडी ए पी कि इसमें और दूसरा की भी यही कोईस्चन दोनों कि इनी दोनों तिर्भूजों को समरूप किसे करने को कह रहा है अगर आप इस स्क्रिन पे देखो तो सिकेंड पार्ट में इसनी दोनों को क्या करना है सिमलर हमें प्रूब करना है कौन-कौन सा ए बीडी और सी और ए तो एक तो यह तिर्भूज सीधा-फीधा बन रहे है औ कौन-कौन-सा अगर हम इसमें लेंगे कि यह अंगल डी और इसने अगर लेंगे दैंगल के दोनों क्या 90 यह भी 90ग है और यह भी क्या यह 90ग है बनों क्या पराबर है अप लिख लो प्रतेग नब्ब्य अनजय क्या है है श्रसेख नबबे का है ऐगे लिखो एंगल भी ये तोनों बराबर हैं क्यों बराबर हैं क्योंकि कामन है चुमिन लिखेंगे मतलब होता कामन ये अंगल भी दोनों में कौमन है एक बार फिर से अगर आप दिमागे लगाई लेता हूं कि इसमें दोनों में सब में का यूज हो रहा है मतलब यह कौंड दोनों में है निकी पॉमन है तो हम लिख सकते हैं इसलिए इसलिए क्या लिखोगे भाई तिर्भूज ए पी टी किमलर है किसके तिर्भूज टी टी कौंड कौंड समरूपता अगर आपने समरूपता का पैसिक नहीं पढ़ा भाईया तो आपको समझ में नहीं आएगा बाबू ठीक है कि आपका सिकन पार्ट होगा है नोट करिए मैं सामने से पूरी तरह से हटा हूँ आपको इस्क्रिन दिख रही है बहुत जल्दी करिए अगला कुश्चन आपके सामने आ रहा है इसका थार्ड पार्ट हो गया आगे बढ़ए अपने तिक रहे हैं तीसरे कुश्चन पर नजर गड़ाईए क्या कह रहा है ध्यान से दे देखना कि दोनों को सिमिलर प्रोब करना है ठीक है एक बार फिर से देख लो ए कि और एक बार आपको देखना है कि और बी यह तिर्बूज एक बार देखना एक बार यह देखना दोनों को सिपर प्रूप करना है तो बच्छा में यहां पर लिख सकता हूं एंगल इफल एंगल डी यह जो कॉंड इए वह कॉंड डी के बराबर है अभी हमने जब इसका इसमें इतना ही नहीं एंगल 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 एक के बराबर है तो यह जब यह दो चीज हो गया तो आप लिख सकते हो गया आपका जो भी करना था आप नीचे लिख लो इसलिए इसलिए एंगल एए इसमिलर का आप चिन्हा बना दो भाईया एडी इसलिए क्या हो गया पूरूब हो गया यह करना था यहां पर लिख दीजिए कौन कौन सम्रूपता कौन कौन सम्रूपता क्या आपका तीसरा पार्ट हो गया इसमें सिर्फ एक पार्ट और बचा है कुश्चन आपके स्क्रीन पर दिखरा जल्दी करिए इसको भी देख लीजिए इसमें वही सब है जो अभी आपने तीस पार्ट में किया उसी का सब कुछ इसमें भी करना है ठीक है ठीकिए इसमें भी एंगल ए जो है वह एंगल डी के बराबर है इसलिए क्योंकि परतेक नब्बे का है परतेक क्या है नब्बे यह देख लो एक बार पी डी सी की दी और सी यानि यह जो पी और सी इस पूरे वाले खोण में और चुटके वाले कोण में विटा अगर आप एक चीज जान दो तो एंगल जो है और एंगल डी दोनों पढ़ रहा है कि नहीं पढ़ रहा पहले मुझे यह बताओ कुछ गडबर लग रहे कि नहीं दोनों पढ़ रहा है चोटे वाले अगर आप कोण में देख रहे हो जिए इसमें देख दको डी यह आ रहा है और अगर यह जहां में हात रत रहा है जो तरस नहीं दिख रहा होगा आगर एसे देख रहे हैं ब्यूंश्श की एंगल स्थी की अगर बात करें तो दोनों में आ रहा है कॉमन है एंगल सी इक्वल एंगल सी ठीखिए उभाय निष्ठ क्या है यह उभाय निष्ठ है पदलब कॉमन है आप नीचे लिख लीजिए अगर दो कंडिशन मिल गई हमें इसलिए एंगल पी डी सी यह स्टुलर है ऐ इंगल वी इन टी है किसके चाहां पलिख लो कौन कौन समरूपता कों कौन समरूपता इस तरह से कोश्चन नमबर से बना आपका इंड्ड हो गया हम हिंदी में पढ़ेंगे इंग्लिस मूटीम वाले कोश्चन खुद से पढ़ ले इस कोश्चन में चित्र नहीं दिया यह खुछ से बनाना है पढ़िए खेरा कि समांतर चतर चतुर्भूज A-B-C-D की बढ़ाई गई बुजा A-D पर इस्थित E एक बिंदू है मतलब समांतर चतुर्भूज A-B-C-D एक आपको बनाना है इसका ये मतलब है सब्सक्राइब की बढ़ाई गई बूझा दिया कि यहां से पर इस्थित की एक बिंदू है यहां पर क्या है कि यहां पर एक फिर लिप आगे कहता है तथा सीडी को एफ पर पतिछेद करती है मिंस इंटरसेक्ट करती है क्या है यह सीधा यह सीधा यह सीधी को इप पर किया कर रही है तो कह रहां सिद्ध कीजिए प्रूव कीजिए कि यह वाला ट्राइंगल है आपको यह जो है इसके क्या है सिमलर है सिमलर का मतलब क्या होता है एक जैसे होना चाहिए इनकी बनावाद दूर दसा सब जैसी है बल्कि कलर थोड़ा अलग हो सकती है तो इसको आपको समझाने के लिए इसको मिटा दिया वालग वाद कि आप क्या करेंगे आप हाल करेंगे लेंगे जिन में प्रूब करना है आप लोग इंग्लिस मीडिया माले लिखेंगे इन ट्राइंगल एबीए एड़ी एड़ी अजिए लेखेंगे चिपरेंगे तिर भूज एबीए और हाल मैंने लिखिए दिर्भूज A B E और दिर्भूज C F B A ठीक है यानि इसमें पूरे में और इसमें जो मैंने अभी दिखाया इन दोनों में क्या बेटा एंगल A इक्वल एंगल C ऐसा क्यों है रीजन भी लिखना पड़ेगा आपको कोष्टक में लिख लो समांतर चतुर भूज के सम्मो कोड इंगलिस मेडियम वाले लिखते हैं आपोजिट एंगल आफ पैरलो ग्राम ठीक है इसमें हटा देता हूँ वह अपोजिट एंगल आफ पैरलो ग्राम है तामांतर ट्र चतुर भूज के सं मूख कोड आप लिख लेना हिंदी में कहान पूजरूरी नहीं एक लिख लेना हिंदी तोड़ा गलत हो सकती लिख लेना ठीक है समूख कोड़ ओके आगे देखो एक कीज हो गया कोई भी ट्रेंगल समरूप है या सम है इसके लिए हमें कई रूल करने होते हैं आपने देख ऑगा पीछे इसके दो बूझाये बराबर हो जाए धो कुण बराबर दिखा दे तो हम सब रूफ दिखाए एक एंगल अगर और बराबर हो जाता है चलिये ठीक आगे से लेंगे विवा ऑंने क्था सकता है पिसने में एंगल इसमें एंगल एफ जो है एंगवी के वी बराबर है वो कैसे वो कैसे हैं आपको बता HU reporting यह वाला वी यह वाला वि wra platinum right यह भी बराबर है क्यों आप नीचे लिखो मैं बताता हूं लिखें एंगल एवी इसका जो एफ वी कि आप कि बराबर है क्यों है क्योंकि यह अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है है क्यों अल्टरों इनटीरियर एंगल ए यह अंतर है यह दुनों वी बराबर है यह यह दूने बराबर हो गया आप लिख सकते हो चूकि AVE और तिर्भूज लगा लो आगे ठीक है चूकि तिर्भूज AVE और तिर्भूज CFV के जो संगत कोड संगत कोड मतलब करस्पांडिंग एंगल तो करस्पांडिंग एंगल क्या है इक्वल है यानि बराबर है अता है अता है पोल रहा हूं उसे लिख लेना इस लिए या अता है लिखो अब उसके आगे इसको लिखो जो मैं लिख रहा हूं ठीक है एंगल AVE similar to angle यह similar का चिद्ध है आप ऐसे बना लो आपके बूप को गारा मी बना होगा आप देख ले ना ठीक है यह ऐसे बनता बिटा ऐसे जानते हो आप इस क्रिट का अजर देखो तो मैं आपको इसमें फिकर बना के देखाया हूं आप देख लो यहाँ पे ऐसे बनता है थोड़ यह तो लेकिन ऊपर बताई दिया आप समझ गये ए ए से आई लिखलो ए एंगल एंगल प्रॉपर्टी से दोनों क्या हुए एंगल एंगल बड़ाबर होगा किसी को को डाउट है दो बताओ कोई डाउट नहीं ना अगर कमेंट करो अगर डाउट तो निशंग कोछ कमेंट करीजिया मैं बताओं गाँ लेजिए इंगलिस मीडियम वाले नीचे कुश्टन इंगलिस पर ले परसन कह रहा है कि आकरती 6.39 में ऐसा बुग में दिया था इफिलिया मैं लिख दिया है यह आकरती है वो 6.39 इस question में figure दिया हुआ है आपकी बुक में क्या दिया इसमें कि तिर्भूज ABC और AMP तो सम कौन तिर्भूज है कौन कौन सा ABC यह जो एंगल भी है यह भी क्या है सम कौन है बेटा ठीक है ABC और AMP दोनों क्या है सम कौन तिर्भूज है जिनके कौन भी और बी सम कौन है इसमें जो figure में लिखा गया गलत है बेटा एक जगा बी होगा एक जगा पी होगा वह सरी पी नहीं तो जहां पर एक जगा देखो क्या है जैसे इंगलीज में देखो साही लिखा है जिनके कौन बी और यम सम कौन तिर्भूज है कि बी और यम क्या है सम कौन तिर्भूज कि दिखीजिए कि जो तिर्भूज एबी सी है वो क्या है सिमलर है इसके तिर्भूज एबी और पी में तो एब मैं हटा देता हूँ आगे लिखो इसमें देखो यम जो है वो बी के बराबर होगा यम बी के बराबर क्यों होगा अप लिखो यहां पर लिखो एंगल ए अब भी की अब एंगल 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 यह बराबर है क्यों तो बोथ इसमें लेख दो दोनों क्या है इसमें एंगल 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 है क्यों और यह जो कौन है अगर तुम ABC लेते हो यह तिर्भूज लेते हो या MP लेते हो इसमें दोनों में यह आता है न यह क्या common है लिखो common single अब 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 नीचे लिखो एक लाइन तिर्भूज ABC और तिर्भूज ABC अरे ऐसे लिखा लो ना यार क्या ऐसे नीचे लिखो ना चूकी तिर्भूज ABC और तिर्भूज ए एम पी में तो संगत कोण को corresponding अंगल बोलते हैं कि दो संगत कोण इन से corresponding एंगल आपस में बराबर हैं बराबर है अता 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 क्या होगा आसे लिखो तिर्भूज ABC और तिर्भूज ए एम पी को क्या करना था इनको सिमलर दिखाना यह आपका फास्ट पार्ट था ठीक है क्या था फास्ट पार्ट था तो गया इसमें किसी कोई परकार का डौट नहीं होना चाहिए कि इतना लिख लिए नेक्स्ट इस्टेप तो इसी पर अधारित है पहले बाले हल पर ही दूसरा पार्ट अधारित कैसे चरह देखो करस्पांडिंग पार्ट आप सिमलर ट्रेंगल मतलब समरूप तिर्भूज के क्या है यह सभी संकत हो जाए है इसलिए क्या आप आसमें बराबर है दूसरा पा मतलब जानते करस्पांडिंग पार्ट आप सिमलर ट्रेंगल इसके बारे में पढ़ाया था फिलहाल उसका मतलब कुछ और ज्यादा डिस्क्राइब था यह इसमें आपको क्यों थोड़ी सी जरूरत है आप समझे लो अगर कोई दो तिर्भूज है जैसे ए अवी और सी और पिटा यह दोनों अगर आपस में सिमलर हैं इनकी जो संगत भुजाय है वह आपस में बराबर होंगी आप नीचे लिखो दूसरे वाले के लिए अपर लिए पार्ट में आपको वैसे लिख से जैसे जो पान क्या प्रूब करना था अब यह लिखने तो क्यों पिर मैं दिख करना था इसमें कुछ करना ही नहीं अब लिखने के बाद में लिखो परस्पांडिंग पार्ट आप सिम्लर ट्रेंगल हिंदी मेडिया मों लिख लो समरूप तिरबुज की संगत भुजाएं तो बराबर होती में याद रखना ठीक है यह तिरबुज का रूल होता है पर मिय इंग्लिस दोनों भासाओं में हम हिंदी में पढ़ेंगे के मौले अपनाएंगे लिख लें और समझ लें फिर हम इसका सलूचन करेंगों कुष्टन कह रहा है कि एक तिरबुज ABC की भुजाएं AB और BC दथा मादिका KD एक अन्य तिरबुज PQR की करमसा भुजाओं PQR प्रपोर्शनल है तो दर्साइए मिंस की त्रेंगल ABC सिमलर टू ट्रेंगल समझ यह त्रेंगल है इन दोनों बने अलग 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 इंकी बनावाट एक जैसे है सब कुछ एक जैसे है तो नाम अलग अलग कि जो तिरबुज ABC है यह इसकी जो भुजाएं है कौन कौन सी प्रपोर्शनल है समान उपाती है ऐसा कहरा यह दिया है ना दिखो चलो भई पुजा आप अपर लिखो ए अपान अब ध्यान तो एबी के संगत इसमें क्या है क्यों है क्यों समझना अगला कौन सी बूजा बोल रहे हैं वी सी मतलब नीचे वाली यह पूरी लंब भी वाली कि वह रहा है कि माद्धी का एड़ी कि यह क्या बराबर है आप लिकलो दिया है भी मैं पूजिशन लागेगा उधर साइड यह क्या करेंगे यह की देखो अगध्यान क्या है इनको similar दिखाने के लिए हम इसमें फालो करने पड़ेंगे कर सकते हैं कर सकते हैं क्यों मैं बताता हूं समझो इसमें हम एक काम करेंगे कुछ नहीं करेंगे सीधा सीधा एक बटा दो से पर नीचे गुड़ा करते हैं किया थे का कईसे क्या बनेगा चलिलें वह करना इसमें है पर दी करसे रहें अब देखिये 8 qबटा दो बीसी डोस की के बराबर क्या है अगर ध्यान दो एक लिचे बडी का आधा बीडी है ना तो हम यहां पर काम कर सकते हैं अगली लाइन में लिखते हैं आप लोग लिखो भाईया एक अपान किक्वल बीडी अपान क्या है अब यहां से समझना क्या है क्या समझे देखो समझो तिर्भूज आपका है कौन-कौन सा समझो यहां से क्या क्या दिखाना पहले उससे समझे अब इसमें अगर आप एक चीज़ देखो ध्यान से तो आपको मिल रहा होगा जो दो यह ट्रेंगल है यह दोनों सिमलर सिद्ध हो गए आप अगर ध्यान कि आए अगर आप देखो की बराबर हो गया एवी का एभी सूरिय वी नहीं नीचे लिए इससलिए पर लिए हैं एभी इसलिए अंतरी लिखitel 12 1- बराबर ऑल रही है तरी कि दीखらい में ना ये ट्राइंगल क्या है प्रूफ हो गया गिए गिंडर टू ट्राइंगल कौन सा अब पी ट्राइंगल करना था ये पूरा को पूरा इसके प्रूफ करना था अभी तो हमने इसका किवल थोड़ा सा ये आधा आधा प्रूप कराया ना जो बचा आधा है उसको भी कर लेते हैं चलो इसको लिख लो जल्दी से सामने से हट जाता हूं आप लिख लिख लेता हूं जल्दी करिए फास्ट हो गया अब हम आगे करेंगे इसको ध्यान देना अ है कौनकौन साथ अब जो है कि लोचिए कर रर्याफ देच कि अबिए और यह जाया चैके की यह करता लिकात क की है टभी कि लुल क्यों को लिखे कि रइकर्ट में लिखिये सम्रूप तिर्फुज की संगत भुजा और विखने इसमने ना मजशे, सम्द в्यान ना मझा बोल रहा हूं और समरूप तिर्बुजी संगत बुजा लोगे ना उपर फजादा जा रहा है मैं दिखा देता हूं अब लिखिए दिर्बुज और पूरा पूरा नीचे लिखिए दिर्बुज के बराबर कर सकते हैं जो कि पहले से भी हमने किया है नमबर 5 से हम इसको कर सकते इसके मैंने क्या किया उखिए अब एक ध्यान देना जो आँगल भी है यहां मुझा जा रही है भी और इसको टच करते जारी मतलब क्या है पहले यह बता मुझे, एक काम यहां पर आप यह कर सकते हो कि AB अपान PQ कर सकते हो, क्यों? क्योंकि संगत हो जाए है, लिखो, कि अगर एंगल क्यू में देखो आप इसमें क्या पी क्यू है है कि नहीं और इसमें क्या एक बीसी भी है क्या है बीसी कहा है अब मुझे यह बताओ पहले यहां से थोड़ा सा आपको समझना है कि कुछ लोग जो कंफ्यूजन में हूं कि एक बीसी पर एक बुझा एवी दूसरी भुझा बीसी है इसी तरह से P पर एक भूजा की क्यू है कि क्यू है अगर हम अभी लें आपने इस टार्टिंग में देखा था ये देखा था कि नहीं बताओ यह क्या आपस में आपस में परपोर्शनल सब्सक्राइब के बारें बात कर रहें तो हम इनको ऐसे लिख सकते हैं क्या यह विर सकने आप समझ रहा है इसके बराबर हम इसको लिख सकते हैं अब समझ पर अगे सब को छाप लो चल्दी से भीख लिखेंज को टता कौण की की तंगत पुझाएं इसके डिखन फिर बीर था कॉंड यो की के तंगत कुझाएं ने करस्पांडिंग गारएं अब हम कह सकते हैं अगर आप यहां पर ध्यान से देख रहों सुरू से यहां पर जो सभी साइड थी वह क्या एक दूसरे के परपोर्शनल दी गई है यहां पर सुरू से आपने पढ़ लिया है उसके बाद इसमें आपने और भी पढ़ा अभी नीची अगर हम पढ़ी यहां पर आपने क्या पढ़ा यहां पर पढ़ा जो एबी है वो पी और पीडि अः क्यों और इवार क्या और श्म पहकर ओब है आप लिझे लीजिएद्टल इंगल एबी सी इंगल एबी इंगल पीक्यू एम इसमझ में तो आप कमेंट करिये हम आपको बताएंगे बिल्कुल टेंसर मत तैसे किस रूल से हुआ है स कौन से रूल से समझा देता हूं कि स का मतलब साइड एंगल साइड रूल से पराबर हुआ है कि लोगों को यह नहीं समझ में आया होगा अगर स कैसे लगा क्यूंकि जो आपको संक्रिंघ को यहां से दो साइडे आपस में क्या हो जानी बराबर हो जा रहे हैं तो होता नहीं कुछ दीक है ठीक है फिर भी कोई डाउट है तो बताईए इस क्रीन पर आपको हमारे ऊपर कुष्चन के दिख रहा है सब्सक्राइन है कि दोनों तिर्भूजों की मातिकाए है जबकि तिर्भूज यह समरूप इसको इंगलिजिस में दिखाऊं तो आपको को फिगर भी दिखाई पड़ेगा यह साइड में आप फिगर भी देख लीजिए जादा अच्छा रहेगा देखिए यह दो ट्रेंगल आपको दिए गए जो कि मैं अगर बनाओं आपको तो वैसे कोई मतलब नहीं पर जैसे आपका पिछले कुर्शन में चित्र था वैसे ही सेम टू सेम है आप इसे देख लीजिए इनका हम सलूशन स्टार्ट करते हैं यहां से ठीक है कोई दिक्कत नहीं न दिखिए यहां परहल लिखिए लिखिए ट्रेंगल ए बी सी इंग्लिस वाले सब ऐसे लिखें यह ऐसे आप सम रूप का चि इसके है पी क्यूं कि आरके मैंने ऐसा क्यों लिख दिया क्योंकि यह दिया गया है तो बच्चों अगर कोई भी दो ट्रेंगल इत्र मैंने अभी आपको दिखा आपने देखा अगर वह आपस में समरूप है यह तो उनके जो corresponding side होते और क्या अब सबको पता है तो मैं फिगर एक बार फिर से दिखाना चाहूंगा आप अगर आप चित्र देख रहे हो समझो जो यह वह वह पी की किया है समानू अपाथी चिक है क्या है संगत भूजाएं भी तो हम यहां पर लिख सकते हैं यहाँ पर आप ध्यान देन सकते हैं कि यह बराबर हो जाएगा इसके दूसरी साइड जो है आप अगर ले लो तो बीसी नीचे वाला बीसी जो है वो क्यू आर के हो जाएगा इस तरह से आपकी जो हो जाएगा पी आर के ऐसा क्यूं हो गया कोश्टक में लिख लिजिए क्योंकि दोनों तिर्बुच समरूप हैं और संगत भुजाएं समानुपाती हो ठीक है प्रेकट में लिख लिजिए दोनों तिर्बुच क्या है समरूप है और समरूप सकते हैं क्या लिख सकते हैं यह दोनों ट्राइंगल क्या सेमेट्री है और इनकी जो क्रस्पांडिंग साइड होती होती है इस कारण से ऐसा हो गया कि पीच्छे हमें काम करेंगे कि अगर आप ध्यान दीजिए जो फिकर आपको इसक्रिन पर दिखर आया चितर देखिए ना जल्दी में बनाएं उटेड़ा भाई ठीक है भाई या थोड़ा तिर कोना रहेगा यह समझा यह यह आपका पी क्यू आप ना थोड़ा समझे ना इनकी जो मादिकाय थी इसमें दी थी और इसमें क्या था यह स्मझना हमें काम कर सकते हैं यह यह को आधा आधा कर सकते हैं कि अधिना थोड़ा इसको एक बटा दो क्यूआर इकवल एसी एपान पी आर तो एक बटा दो हो कि और यह बी दिखते हैं कि अधिक यह विद्धर उसका आधा बी बीडि है ओडिक आधा सीह किसी कोई दिक्कत नहीं इक्वल एसी अपान पी आर कि इस्टेप बाई इस्टेप आप लोग करते जाएगे इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए इसे एक वैसा नंबर फ़स्ट बना ली समी करण नंबर एक हो आगे देखिए अगर ये दोनों तिर्भुज आपस में सेमेट्री हैं यह मैं नहीं कह रहा हूं दिया है कोईश्चन में आप द्यान दो अगर तो ये कोईश्चन में दिया है ये दोनों क्या सेमेट्री है अगर ये दोनों सेमेट्री है कि जो एंगल है एंगल भी पल एंगल क्यों संगत कोड इस वाले लिखेंगे के कर्रस्पांडिंग एंगल इसका यह है इतना हो गया इसमें कोई दिक्कत नहीं इसे आप लिख लिजिए नहीं तो मैं मिठा दूंगा जल्दी करिए मैं मिठा रहा हूं मिठा के अगला इस्टप दिखाऊं कि अबस हो कि अखता हम आंसर आ गया एक लाइन और करना है कि इतना आसान था मैंने कुछ नहीं किया सिर्फ और सिर्फ इसको जैसे दिया गया था हाफ किया भी हाफ में कर भी सकता हूं इनको अगर मैं ए पिर वही आ जाएगा अब यहां से आपको इक्वेशन याद रखना है जो आए थे दियान देना जो इक्वेशन मिले है नहीं कि अधा मिटा है अधा लिखा है लेकिन अभी अभी देखे हो आपको क्लियर है इसमें काम कर सकतो बेटा और तिर पुझ एबी अभी अभी अभ इसमें लेना इसमें ठीक है अभी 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 इन में कुछ चीज़ें के हल किया न इन में भी हम इन दोना एंगल को बराबर कर सकते हैं पोस्ट्रक में लिखिए समझ रहे हो कि नहीं आप लोग अभी तक जो मैंने दोनों एंगल बराबर किया था वह किया लेकिन आप जो इन दोनों एंगल को हम बराबर दिखा रहे हैं वो सिर्फ इन दोनों छोटके-छोटके तिरबुझ में ले रहे हैं क्योंकि यहां लिखा क्यों कर पा रहे हैं क्य अगर इसमें कुछ समझ मिनाय तो इस तरह से बच्चा इसकी जो संगत हो जाए अगर यह बराबर होगी तो लिख लो सरी बराबर नहीं मतलब समानुपाथी कि क्यों हो जाएगा इसमें किसी को कोई दिक्कर नहीं कि इसे लिखते चलिए फटाफट लिखते चलिए कोई दिक्कत नहीं मैं देखता हूँ एक मिनिट अच्छा आ रहा है कोई दिक्कत नहीं हो रही ना स्टेटमेंट क्या है इसका इसका बहीं इसको आई सकते हैं अभी मैंने अगर यह इतना है इस तरह से तो हम लिख सकते हैं आता है तिर्भूज ए बी सी करी एबी सी नहीं एबी डी हमें यहीं तो दिखाना था ना एबी डी यह क्या है है कि समरूप है कि सब्सक्राइब करना आप लोग कुश्चन देखिए क्या कह रहा था करने कि समझ लीजी मैं हटा रहा हूं कि कह रहा था लाज्ट में कि प्रूफ की करना है एबी अपान पीफल एडी अपान पीम है यह सिद्ध करना है तो अगर हमें यह सिद्ध करना है यह बहुत आसान है जब यह चीज मिल गया तो फिर जैसे अभी संगत वाला आप लोग सीख्टे हो ना एबी अपान यह बीक्यू इक्वल थारी कहानी वैसे ही हो जाएगी जैसे एबी पीक्ष के बराबर है उस तरह से आप इसे टिक सकते हो के डी जो है वो क्या है पीम के बराबर वह सरी बरा जिद्ध हुआ ठीक है पुरा स्क्रेंट दिख रहना आपको मैं स्क्रेंट भी नहीं रोकता हूं कि आपको नहीं सामने आ जाओंगा तो आपका चुप जाएगा कुछ तो इस तरह से आपका यह सिद्ध हो गया तो बच्चों कैसे लागा आपको यह कुश्चन कमेंट करके जरूर बताना एक्सराइज 6.3 खतम होता है अगर कोई आपका डाउट है तो आप कमेंट बाक्स में हमें बताइए और चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर करेंगे तो आपको अगली कलास भी मिलेगी तो मिलते हैं पर नेक्ट कलास में बहुत बहुत थ कमेंट जरूर करना कुछ भी भी